जय हिंद दोस्तों, आप सबका स्वागत है आपके अपने प्यारे से परिवार RG STATE EXAMS पर। और मैं Dharmender Dagar आप सब प्यारे विद्यार्थियों का स्वागत करता हूं भाई। और सभी बच्चों को वेरी गुड आफ्टरनून, नमस्ते, राधे राधे, सभी को जय श्री राम भाई। सभी बच्चों का दिल से स्वागत है आपकी अपनी प्यारी सी क्लास के अंदर। और सभी बच्चों को एक ही छोटी सी बात बोलूंगा भाई, दिल से लव you आप सबको, क्योंकि जिस उम्मीद पर आप लोगों के, जिस प्यार पर, जिस भरोसे पर मैं आप लोगों के लिए ये सीरीज लेकर आने की सोच रहा था, उससे भी ज्यादा आप लोगों ने प्यार दिखाया। और इसी प्रकार से 20 के 20 दिन मैं पूरी शिद्दत के साथ आप लोगों के साथ मेहनत करूंगा। इसी प्रकार से आप लोगों को करना है। और खाली मैथ मैथ ही नहीं, पूरी RG STATE EXAM की team, GS, reasoning, Hindi, English सभी सब्जेक्ट इसी प्रकार से आने वाले हैं आपके। जिस प्रकार से मैथ की 20 दिन की 20 मैराथन क्लास आई है, सेम टू सेम इसी प्रकार से। और आज ये 20 दिन 20 मैराथन शुरू करने से पहले एक वादा कर देता हूं, आप SSC GD का पेपर देकर बाहर निकलोगे, आप सबसे ज्यादा बच्चों के मुंह से यही बात सुनोगे कि हाँ, अगर मैथ के 20 क्वेश्चन आए, मैथ में 40 में से 40 अंक आए, तो सबसे ज्यादा यूजफुल साबित हुई हमारे लिए 20 दिन 20 मैराथन। सभी बच्चों को राम राम, सभी बच्चों का स्वागत है भाई, सबके सब बच्चों का। अब मैं क्लास की शुरुआत करता हूं भाई, ज्यादा बातें ना करते हुए, और आपके कमेंट बहुत ही कम पढ़ूंगा। वजह क्या है, अगर मैं ज्यादा कमेंट पढ़ूंगा तो आप लोगों का ज्यादा समय जाया जाएगा, समझ गए ना। तो सबसे ज्यादा मेरा टारगेट रहेगा 3 घंटे के अंदर पूरा परसेंटेज सिखाने का। और एक बार देख लीजिए टॉपिक शुरू करने से पहले, आप बोलोगे सर किस प्रकार का कंटेंट है, तो देखो एक बार सभी क्वेश्चन आपके 2023 के और एक लेवल वाइज सेट कर रखे हैं कि हाँ, सबसे पहले पहली टाइप का, फिर दूसरी टाइप का, फिर तीसरी टाइप का, फिर चौथी टाइप का, फिर पांचवी टाइप का, फिर छठी टाइप का, फिर सातवीं टाइप का। समझ गए सभी बच्चे? देखते जाओ, जैसे जैसे आगे बढ़ते जाओगे क्वेश्चंस का लेवल बढ़ता जाएगा। अब सुनिए, सबसे पहले भाई आज की क्लास में मैं आप लोगों को क्या सिखाने वाला हूं, सबसे पहले इस बात पर ध्यान देना आप सब कि आज की क्लास में जो आपका परसेंटेज होगा, टोटल क्लास आपकी 3 घंटे के अंदर कंप्लीट कराकर आपको यह बोल दूंगा कि परसेंटेज वहां तक का सिखा दिया कि इससे बाहर एग्जामिनर आपसे कुछ पूछ ही नहीं सकता। ठीक है भाई, सभी बच्चे सेशन को एक बार शेयर और लाइक कर देंगे ताकि आपके सखी सहेलियां, यार दोस्त, भाई बंधु, रिश्तेदार जो भी बचे हुए हैं वो आपके इस प्यारे से सेशन के अंदर जुड़ सके भाई। तो आज की इस प्यारी सी क्लास की शुरुआत करता हूं। एक बात याद रखना, सब कुछ सिखाने का काम मेरा है, सब कुछ सिखाने का। जहां से कुछ समझ में ना आए, जो दिल करे वो पूछना, जो भी आपका दिल करे वो पूछना। आपको पता नहीं चलने दूंगा कि ये 3 घंटे कब चले गए। आप पढ़ाई में इस प्रकार से लीन हो जाओगे कि अरे यार मजा आ गया परसेंटेज में, ना ज्यादा वक्त जाया करेंगे कि 20% का मतलब होता है 1/5, फिर 25% का, फिर 30% का, ना।
बिल्कुल जीरो से उठा के और आपको 100% कंप्लीट कराऊंगा 60 क्वेश्चंस के अंदर। 60 क्वेश्चन पीवाईक्यू होंगे, 10 क्वेश्चन मेरे द्वारा बनाए गए होंगे जो एक्सपेक्टेड क्वेश्चन होंगे। इन क्वेश्चन में से ही आपको प्रतिशत के क्वेश्चन पेपर के अंदर देखने को मिलेंगे और आपके एक एक टाइप को ये क्लियर करेंगे। पीडीएफ मिलेगा आपको आरजी स्टेट एग्जाम पर, RG state exam ऑफिशियल, ये हमारा चैनल है। बस भाई अब ज्यादा कोई भी डिस्कशन नहीं, सुन लीजिए। 2023 के अंदर SSC GD ने जो पेपर कंडक्ट किया उसके अंदर टोटल 176 क्वेश्चन आए। कितने क्वेश्चन आए परसेंटेज के? 176 क्वेश्चन। टोटल शिफ्टें कितनी हुई थी सर? 76 शिफ्ट हुई थी। जो आपका SSC GD का पेपर कंडक्ट हुआ वो 76 शिफ्ट के अंदर 19 दिन पेपर चला। उन 76 शिफ्टों में परसेंटेज के टोटल 176 क्वेश्चन आए। और आज की क्लास में मैं आपको वो परसेंटेज के सभी कंसेप्ट कराने वाला हूं कि आप इनकी प्रैक्टिस करोगे ना तो सेकंडों में उड़ाओगे। इसके अलावा प्रतिशत का इससे बाहर एक क्वेश्चन नहीं आएगा। सिर्फ और सिर्फ आप लोगों के लिए एक क्लास भी कर ली ना, ये मोर देन इनफ है। और बदले में मुझे फीस चाहिए भाई। फीस आप लोगों से ये चाहिए कि आप वादा करो सबसे पहले मेरे को इस टॉपिक को शुरू करने से पहले कि आप पेपर में 40 में से 40 अंक लाकर और ये बोलोगे लो गुरुदेव हमने जो वादा किया वो हमने पूरा कर दिया। समझ गए सभी बच्चे? ये वादा चाहिए बस मुझे, ये फीस चाहिए आप लोगों से। नहीं कहता कि मैं आप सब्सक्राइब करो, ये करो, वो करो, आपको अच्छा लगे करो आप सब कुछ, आपको सेशन अच्छा लगेगा मुझे 100% पता है, क्योंकि उस प्रकार से कंटेंट तैयार कर रखा है। अब करते हैं भाई क्लास की शुरुआत। देखो सभी बच्चे, इन 176 में से टॉप 60 क्वेश्चन निकाल रखे हैं, ठीक है भाई, और 10 एक्सपेक्टेड क्वेश्चन है। इन 70 क्वेश्चन में से ही पेपर में वही टाइप रिपीट होंगे, इससे ज्यादा करने की कोई आवश्यकता नहीं है। कम समय में ज्यादा क्वालिटी देने का पूरा पूरा प्रयास रहेगा, कोई पेड क्लास नहीं है भाई ये। चलो भाई देखते हैं। अब सबसे पहले एक छोटी सी बात बताऊंगा, फिर क्वेश्चनों पे आएंगे कि जो आपका परसेंटेज होता है, क्या होता है भाई परसेंटेज, समझ लेना ध्यान से। मैथ ही एक ऐसा सब्जेक्ट है जो आपको पूरे पूरे अंक दिलाएगा और आपके गुरुदेव आपके तब तक साथ हैं जब आपके पेपर में 40 में से 40 अंक आ रहे होंगे और आप सिलेक्शन लेकर आ रहे होंगे। भाई सिर्फ 150 बच्चों की कमी है, फटाफट 1000 प्लस लाइव बच्चे चाहिए मुझे, कम से कम 1000 प्लस लाइव, और ये आप करने वाले हो बहुत जल्द, मुझे इस बात का पता है अच्छे से। और देखो ध्यान से, अब जो आपका प्रतिशत होता है ना, ये कहा था बिल्कुल जीरो से शुरू करेंगे और 3 घंटे में पूरा खत्म करेंगे, तो मैं उसी प्रकार से चल रहा हूं भाई।
आवाज की प्रॉब्लम बता रहे थे तो माइक चेंज किया भाई, एक मिनट के लिए क्षमा चाहूंगा, ठीक है। अब देखो ध्यान से, आप क्या देख रहे हो कि यहां पे एक प्रतिशत नाम का वर्ड लिखा हुआ है और आपने इस प्रकार का सिंबल देखा होगा। एकदम सहजता और सरलता के साथ पढ़ाऊंगा, सभी बच्चे ध्यान से देख लेना। कोई जिंदा लाश भी हो वो ये बोलेगी सर प्रतिशत इतने कम समय में आपने सिखाया, यस सर आज मुझे भी समझ में आया। तो ध्यान से देखना सभी बच्चे भाई, क्या होगा क्या नहीं। प्रतिशत का मतलब ही क्या होता है? आप बोलोगे सर पर, प्रति का मतलब तो हमने ये सुना कि किलोमीटर पर आवर, किलोमीटर प्रति घंटे, मीटर पर सेकंड। सर जो ये प्रति होता है ना, पर होता है, इसका मतलब तो ये होता है। फिर देखा हमने सेंट, अरे सेंचुरी, सत, शतक, अरे यही देखा है नहीं? हाँ सर। तो प्रतिशत का मतलब होता है प्रति सौ पर, और जिसके भाग में कुछ नहीं उसके भाग में एक, जिसके गुणा में कुछ नहीं उसके गुणा में एक। तो भाई ऊपर कुछ नहीं है तो क्या आ जाएगा? एक। तो सुनिए ध्यान से, प्रतिशत का मतलब ही होगा एक बटा सौ। देख लीजिए ध्यान से, प्रतिशत का ही मतलब यह होता है कोई भी वैल्यू प्रत्येक सौ पर कितनी होती है। प्रतिशत का मतलब क्या होता है? कोई भी मान सौ पर कितना होता है उसी को हम क्या बोलते हैं? प्रतिशत। जैसे देखो बीस प्रतिशत है, बीस प्रतिशत का मतलब सौ पर। तीस प्रतिशत है, तीस प्रतिशत का मतलब क्या आएगा? तीस प्रति सौ पर। उन्नीस प्रतिशत है, उन्नीस प्रतिशत का मतलब क्या आएगा? उन्नीस प्रति सौ पर। क्लियर हुआ या नहीं हुआ? फटाफट जवाब दे सभी बच्चे। तीन घंटे क्लास होगा भाई, दो बजे से लेके पांच बजे तक, और पूरा प्रतिशत कंप्लीट होगा। हाँ पांच मिनट ज्यादा भी हो सकता है, दस मिनट कम भी हो सकता है, वो आप लोगों की स्पीड पर डिपेंड करेगा। मैं अपनी स्पीड को इतना रखूंगा कि किसी बच्चे को टू एक्स की करनी ना पड़े रिकॉर्डेड वीडियो देखने के लिए। समझ गए भाई? अब सुनिए, एक बच्चा बोल रहा है सर कंपटीशन बढ़ जाएगा तभी तो मजा है भाई। अब सुनिए, जो करीम स्टूडेंट है वही निकल के आएंगे ना फिर। अब सुनो, आप बोलोगे क्या गुरुदेव? देखो बीस प्रतिशत, प्रतिशत का मतलब ही क्या होता है सर? प्रतिशत का मतलब होता है एक बटा सौ। अगर प्रतिशत का मतलब एक बटा सौ, अरे बीस प्रतिशत, बीस प्रति सौ पर, अरे प्रति सौ का मतलब दो बटा तीन ऐसे लिखो या दो बटा तीन ऐसे लिखो, बात तो एक ही है। आप बोलोगे हाँ गुरुदेव, बीस प्रति सौ ऐसे लिखो या बीस बटा सौ ऐसे लिखो, एक ही बात है अलग अलग है? सर एक ही बात है। तो बीस प्रतिशत का मतलब क्या हुआ? एक बटा पांच। अब आगे देखना, अब ध्यान से देखना, दस प्रतिशत का मतलब क्या होगा सर? दस प्रति सौ पर, दस बटा सौ, एक जीरो से एक जीरो क्या आ गया गुरुदेव? एक बटा दस। अगर उन्नीस प्रतिशत लिखा हो तो सर उन्नीस प्रति सौ पर उन्नीस बटा सौ। तो आपको एक बात समझ में आई क्या यहां पे? आप बोलोगे क्या सर, क्या आप इतना समझ पाए क्या कि भाई जो आपका ये प्रतिशत है ये हट गया और बटे आ गया सौ, ये प्रतिशत हट गया बटे आ गया सौ, ये प्रतिशत हट गया बटे आ गया सौ। बस मैं आपको यही कंसेप्ट सिखाना चाहता था कि जो प्रतिशत होता है ना उसे हटाने के लिए करते हैं बटे सौ, प्रतिशत को हटाने के लिए करते हैं बटे सौ। हाँ गुरुदेव यही। अब देखो बीस प्रतिशत है, सिखा चुका हूं, लेकिन आप ये बताओ ये प्रतिशत लगा हुआ है, हटाने के लिए क्या करेंगे गुरुदेव? बटे सौ, बीस एकम बीस पांचे, क्या आ गया सर? एक बटा पांच। अब इसी प्रकार से पचास प्रतिशत है गुरुदेव, प्रतिशत हटेगा तो बटे सौ, पचास एकम पचास दूनी। आया या नहीं आया समझ में? फटाफट जवाब देना मुझे, क्लियर है क्या आप सभी का? अब आगे देखना, इसे मैं साफ कर रहा हूं। अब मेरे को सिर्फ ये बता दो, प्रतिशत होता है जैसे ये पचास प्रतिशत है, प्रतिशत को हटाने के लिए बटे सौ करते हैं, पचास बटा सौ क्या आ जाएगा? एक बटा दो। अब जैसे बीस प्रतिशत है, प्रतिशत हटेगा तो बटे सौ, बीस बटा सौ, अगर काटेंगे बीस एकम बीस पांचे एक बटा पांच। इसी प्रकार से पच्चीस परसेंट हो सर, पच्चीस परसेंट का मतलब पच्चीस बटा सौ एक बटा चार, यही होता है नहीं होता है? आप सब कहोगे गुरुदेव एकदम से होता है। और सभी बच्चे सुन लेना भाई एक बात ध्यान से, बात यह होती है कि कितने बच्चे पढ़ने आए ना, ये बात ही नहीं मानता मैं, कितने बच्चे शुरुआत से और आखिरी तक सीखे वो वास्तविकता में प्रतिशत सीख के जाएंगे, ये बात मेरी याद रखना। मैंने सुपीरियर बच्चे यहीं पर घूमते हुए देखे हैं, लेकिन जिन बच्चों में कंसिस्टेंसी है ना, जो निरंतरता के साथ लगातार पढ़ सकते हैं कंटिन्यूटी के साथ, वही बच्चे कामयाब होते देखे, भले ही वो बच्चे एवरेज से भी लो हों। अगर कोई खत्म स्टूडेंट भी है ना, खत्म का मतलब अरे बिल्कुल जिंदा लाश, जिस बेचारे को जीरो से नौ तक गिनती आती है उससे भी सिखा के भेजूंगा, टेंशन फ्री रहो इस चीज से। अब देखो भाई ध्यान से क्या होगा आगे, ये आ गया इतना समझ में कि प्रतिशत हटाने के लिए बटे सौ। अब जैसे ये एक बटा दो लगा हुआ है सर, एक बटा दो लगा दिया हमने यहां पे बोर्ड पे, एक बटा दो को प्रतिशत में बदलना है। आप बोलोगे सर हमारे एक टीचर ने बताया था कि गुणा सौ किया जाता है, अरे ये तो मान ही बदल गया भाई। नहीं, प्रतिशत हटाने के लिए तो बटे सौ करते हैं, मान लिया, क्योंकि प्रतिशत का मतलब ही एक बटा सौ होता है, लेकिन प्रतिशत हटाने के लिए बटे सौ तो लगाने के लिए क्या करेंगे? एक बात बताओ, ये एक बटे दो था, अब इसे प्रतिशत में बदलना चाहते हो तो एक बटा दो की गुणा की सौ से और सौ से ही भाग कर दिया, फर्क पड़ेगा क्या? आप बोलोगे नहीं सर, सौ से सौ कट जाएगा, वही एक बटा दो रह गया। अब एक बात बताओ, एक बटा दो गुणा सौ, और जो ये एक बटा सौ होता है, एक बटा सौ, इसका मतलब क्या होता है गुरुदेव? प्रतिशत। दो से काटा पचास प्रतिशत एज it is है, तो एक बटा दो का मतलब क्या आया भाई? प्रतिशत। और आप लोगों को एक बात अच्छे से समझ में आई क्या? प्रतिशत को हटाने के लिए क्या करते हैं? बटे सौ, और लगाने के लिए करते हैं गुणा सौ प्रतिशत। हटाने के लिए बटे सौ, लगाने के लिए गुणा सौ प्रतिशत। क्लियर है क्या सभी का? बस एक लास्ट कंसेप्ट और बताता हूं, फिर डायरेक्ट क्वेश्चंस पर आते हैं। और जिन विद्वान बच्चों ने अभी तक सेशन को लाइक नहीं किया, फटाफट सेशन को लाइक करें, ठीक है। जिन विद्वान बच्चों ने नहीं किया है, विद्वान बच्चे ही नहीं कर पा रहे होंगे, बाकी तो हमारे आदेश पे चलने वाले महान विद्यार्थी होते हैं भाई, ठीक है। चलो आगे बढ़ते हैं, क्योंकि समय कम है, कंटेंट ज्यादा है, तो ओनली पढ़ाई पढ़ाई पढ़ाई, समझ गए ना। और आप सब भी पढ़ाई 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 के लिए आए होगे। कोई टाइम पास बच्चा है, मुझे कोई जरूरत नहीं है ऐसे विद्यार्थी की, समझ गए। मुझे चाहिए ओनली क्रीम स्टूडेंट, जो दिल से ये चाहता है कि मुझे पढ़ना है, मुझे मैथ आए या ना आए, गुरुदेव पे भरोसा है, ये सिखा के भेजेंगे, बोल रहे हैं ये, लेकिन मैं आया हूं पढ़ने के लिए, बस ये चीज चाहिए। हाँ, SSC GD के लिए है भाई, प्रतिशत SSC GD के लिए है, या आप यूपी पुलिस का पेपर देना या किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हो, इस ब्रह्मांड में जहां पे प्रतिशत आएगा ना, सबके लिए प्रतिशत क्लियर हो रहा है आप लोगों का, समझ गए। अब देखो, आप बोलोगे क्या गुरुदेव, भाई बीस परसेंट का मतलब होता है एक बटा पांच। कैसे पता चला भाई? बीस प्रतिशत का मतलब प्रतिशत हटा तो बटे सौ, बीस एक कम बीस पांच एक बटा पांच। अब सुनो, ये बोल दिया जाए कि हमारी क्लास में बीस प्रतिशत ज्यादा विद्यार्थी आए, अगर पहले सौ विद्यार्थी आते थे तो अब आए बीस प्रतिशत ज्यादा, मतलब एक सौ बीस। आप बोलोगे हाँ सर, कुछ बच्चे सौ मान के करते हैं ना, तो वो इस प्रकार से करना कि पहले सौ आते थे तो आज आते एक सौ बीस, जीरो से कटा जीरो, दो से काटा पांच और दो से काटा छह। <coughs> सॉरी भाई, माफी चाहूंगा, एक सेकंड के लिए माफी।
अब देखो 100 से 120 का मतलब होगा 5 से 6। अगर मैं डायरेक्ट करना चाहूं तो जो हमारा डिनोमिनेटर होता है ना, वो होती है ओरिजिनल वैल्यू। अगर बढ़ा तो 5 से 6 हो गया, अगर घटा तो 5 में से एक गया 4 आ जाएगा। आप डायरेक्ट भी इस प्रकार से कर सकते थे। क्लियर है भाई ये बात? अब सुनिए, 5 का 20% निकालोगे ना तो 1 आएगा। इस वजह से बटे वाले को ओरिजिनल और ऊपर वाले को रिजल्टेंट बोलते हैं। समझ गए ये बात? और ये अज्यूम किया जाता है, कोई ट्रिक व्रिक नहीं होती। सब पागल बना के जाते हैं आपको कि सर ट्रिक होता है, कोई ट्रिक नहीं, ये सब और सब अपने अजम्पशन मेथड होते हैं। अब सुनना ध्यान से, हमने लिखा 50%, 50% का मतलब 1/2। अगर बढ़ा तो हो गया 2 था, 2 से 1 बढ़ गया 3, अगर घटेगा तो 2 में से 1 गया क्या हो जाएगा सर 1, तो बढ़ा है तो क्या हो जाएगा 3। इसी प्रकार से 16 सही 2/3%। गुरुदेव हमें पता है 16 3 48 और 2 50 बटा 3 होता है। अगर मिश्रित भिन्न से सिंपल भिन्न बनाओगे, साधारण भिन्न, तो 16 3 48 और 2 50 बटा 3 हो जाएगा। ये प्रतिशत हटेगा तो बटे क्या आएगा गुरुदेव 100, 50 एकम 50 दूनी, देखो अब 3 दूनी 6, क्या आ गया 1/6। लेकिन ये इस प्रकार के मान इतने बार रिपीट हो जाते हैं कि हम उन्हें याद कर लेते हैं। और ये सब मेथड आपके क्वेश्चंस में यूज होते हैं, लेकिन पेपर के अंदर आजकल ऐसा डाटा आने लग गया कि ये भी आपके फ्लॉप होने लग गए। सभी टीचर पहले ये सिखाते थे आपको आके, सिर्फ और सिर्फ इंप्रेशन के लिए कि हाँ बच्चे ये समझेंगे अरे शानदार पढ़ा दिया। कोई शानदार में अंदर नहीं होता, एक्चुअल वो कंटेंट पढ़िए जो एक्चुअली पेपर में आया है और जो आने वाला है। समझ गए सभी बच्चे? अब देखो भाई, प्रतिशत का मतलब समझ में आ गया क्या? हटाने के लिए बटे सौ, लगाने के लिए गुणा सौ प्रतिशत। एक छोटी सी बात और सुन लीजिए, ये मार्कर है, ये मार्कर आता है 500 रुपए का। कितने रुपए का आता है? 500 रुपए का ये मार्कर आता है। अगर मेरे से कोई पूछे इस मार्कर की 100% कीमत कितनी है, मैं बोलूंगा सर 500 रुपए, 50% सर 250 रुपए, 25% सर 125 रुपए। हाँ या ना? तो किसी भी वस्तु की वैल्यू अपने आप में 100% होती है। समझ गए ये बात? अब करते हैं फर्स्ट क्वेश्चंस के साथ शुरुआत। बस इससे ज्यादा कुछ नहीं, ज्यादा टाइम लगाने का कोई भी फायदा नहीं है, सब कुछ मैं सिखाऊंगा। 15 मिनट के अंदर मैंने आपको प्रतिशत का कंप्लीट डिटेल बता दिया। बस इतना माइंड में रखो कि प्रतिशत हटाने के लिए बटे सौ, लगाने के लिए गुणा 100%।
भाई आप साथ साथ क्वेश्चंस को करोगे, नोट डाउन करने की कोई आवश्यकता नहीं है आपको। अगर मैं कहीं पर ये डॉट भी लगा रहा हूं ना, एज इट इज पीडीएफ मिलेगा, कोई नोट्स बनाने की आवश्यकता नहीं है। सिर्फ और सिर्फ सीखिए। मैथ कभी भी ग्रंथ बनाने से नहीं आता, रटने से नहीं आता, मैथ आता है सीखने से। मैथ के साथ खेलना सीखो, समझो मैथ को, फील करो। अब देखो फर्स्ट क्वेश्चन आपका SSC GD ने 2 फरवरी 2023 को पूछा। अब देखो जो लेवल रहेगा हमारा क्वेश्चन करने का वो ये रहेगा। सबसे पहला क्वेश्चन पहली टाइप का और इस लेवल का, इसी टाइप का दूसरा क्वेश्चन थोड़ा सा ये लेवल, फिर ये धीरे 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 ये लेवल पार करते करते हम वहां तक पहुंच जाएंगे। समझ गए सभी बच्चे? अब देखो भाई ध्यान से, पहला क्वेश्चन आप लोगों की नजरों के सामने, और पहले क्वेश्चन में क्या पूछा आप लोगों से, देखो फटाफट। भिन्न तीन बटा चार का प्रतिशत तुल्यता है, the percentage equivalence of the fraction three by four. अब ये तीन बटा चार दे रखा है, अब मैं तो डायरेक्ट बता दूंगा पिचहत्तर परसेंट होता है। D for Dharmender Dagar sir होता है भाई, ध्यान रखना। ए फोर अच्छा क्वेश्चन, बी फोर बहुत अच्छा क्वेश्चन, सी फोर छोड़ेंगे नहीं क्वेश्चन, और D for Dharmender Dagar sir. मुझे ये जवाब चाहिए जो भी आपका ऑप्शन आए। समझ गए? हाँ, जिन विद्यार्थियों ने नहीं किया फटाफट लाइक कर दीजिए। अब सुनिए, तीन बटा चार है, प्रतिशत हटाने के लिए बटे सौ बताया था और लगाने के लिए गुणा सौ प्रतिशत। चार से काट दो, चार एकम चार, चार दूनी आठ, चार पांचे बीस, पच्चीस तिया सर पिचहत्तर। लीजिए भाई, क्या आंसर आ गया आप सबका? D is the correct answer, D for Dharmender Dagar sir. Clear है क्या? क्या पूछ रहे हो भाई? हाँ, एक बच्चा बोल रहा है सर जितने भी न्यू क्वेश्चन है ट्रेंडिंग के वो सभी होंगे, ए टू जेड होंगे, क्लास से जज कर लोगे, लेकिन मेरे से आप ज्यादा बातें करने का प्रयास मत करना, मैं आपका रिप्लाई नहीं देने वाला, क्योंकि मुझे पता है इतने बच्चे लाइव पढ़ रहे हैं, आपके कितने कमेंट आएंगे। अगर मैं कमेंटों का जवाब देने लग गया तो आपकी एक एक मिनट की कीमत और कोई समझे या ना समझे, मुझे बेखूबी अच्छे तरीके से पता है कि एक स्टूडेंट के लिए उसका वक्त क्या होता है। समझ गए भाई? Thank you बोलने की कोई जरूरत नहीं है भाई। देखो नेक्स्ट क्वेश्चन, फर्स्ट क्लियर है सभी का। सेकंड क्वेश्चन ध्यान से समझना, 2023 का ही, सभी क्वेश्चन 2023 के लेटेस्ट हैं, आप देखो, और सबकी सब टाइप है, कवर अप है। सैंतीस पचपन का कितना प्रतिशत है? अब देखो किसका पूछा भाई आपसे, आप बोलोगे गुरुदेव सैंतीस का। कितने का पूछा? सैंतीस का पूछा। जिसका पूछा वो ऊपर आता है, जिसका पूछा वो कहां आता है? ऊपर। सैंतीस पूछा, किससे पूछा? सर पचपन से, तो सैंतीस पूछा, जिससे पूछा वो नीचे। सैंतीस पचपन का कितना प्रतिशत है? सैंतीस। अरे पेपर देते थे आप टेंथ क्लास में, सौ में से सत्तर नंबर आए, तो ओरिजिनल जो होता था वो नीचे, कितने में से आए? आपका रिजल्ट क्या है सर? सत्तर। तो भाई पचपन नंबर का पेपर था और सैंतीस आए आपके। तो जो पूछा वो ऊपर, जिससे पूछा वो नीचे, और प्रतिशत में बताना तो प्रतिशत लगाने के लिए गुणा सौ प्रतिशत। काट दो भाई, कटता है तो। आप लोग बोलोगे सर पांच से काटा ग्यारह, पांच से काटा बीस, और कटता है नहीं सर, सैंतीस दूनी सर सैंतीस दूनी चौहत्तर, हाँ या ना भाई, बटे कितना है सर ग्यारह प्रतिशत, ग्यारह एक कम ग्यारह, ग्यारह छिका छियासठ, कितना बच गया भाई आठ जीरो, ग्यारह सात तिहत्तर, सड़सठ पॉइंट समथिंग आएगा। C is the correct answer. बाकी पॉइंट का सोल्व करने की भी जरूरत नहीं थी, आगे के दो अंक आगे, क्वेश्चन खत्म हो गया। पीडीएफ मिलेगा आपको RG state exam ऑफिशियल पर, और जिस बच्चे को मैथ्स के डाउट आते हो, प्रैक्टिस करोगे और मैथ्स में आएंगे डाउट आप लोगों को, तो सुन लीजिए ध्यान से, Maths by Dharmender Dagar sir Telegram पे डाउट ग्रुप मिलेगा, अभी पांच छह दिन पहले बनाया है और काफी बच्चे जुड़ चुके हैं, वो चैनल ज्वाइन करें, वहां पर स्पेशली डेली का एक घंटा मेरे द्वारा दिया जाएगा आपके डाउट क्लियर करने के लिए। समझ गए सभी बच्चे? I love you sir, love you too भाई, हिमांशु तोमर, सभी बच्चों को लव you to भाई। क्लियर है ये क्वेश्चन? अब बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन के पास। सर अभी तीसरा क्वेश्चन है, पहली टाइप चली हुई है, तो देखो नेक्स्ट क्वेश्चन को फटाफट, क्या आएगा क्या नहीं। और जिन विद्वान बच्चों ने अभी तक सेशन को लाइक नहीं किया, फटाफट सेशन को लाइक करें, यह आपका फर्ज है। कंटेंट पे जो मेहनत करने लगा हुआ हूं, आप नहीं समझ पाओगे कि आपकी इस प्रतिशत की क्लास के लिए कितने कितने घंटे काम करना पड़ता है, किस किस प्रकार से, किस किस बुक से, कहां से, गूगल से, कहां कहां से कंटेंट उठाकर और कितने प्यार से कंसेप्ट बनाकर और एक सिस्टमेटिकली तरीके से देने का प्रयास कर रहा हूं। अगर इस यूट्यूब के इतिहास में कहीं पर मिल जाए तो आप मेरे को भी बताना, कमेंट करना कि सर है, अगर इससे बेस्ट मैथ का कंटेंट SSC GD का कहीं मिल जाए तो, समझे। अब देखो भाई, यदि 630 का 17% एक्स के 35% है तो एक्स का मान बताएं। कब पूछा? 6 फरवरी 2023 को। क्या है क्वेश्चन? 630 का, का का मतलब होता है गुणा, कितना प्रतिशत है? 17% बराबर है एक्स के 35% के, एक्स का, का का मतलब गुणा 35%। अब सुनना ध्यान से सभी बच्चे, आप बोलोगे क्या गुरुदेव प्रतिशत हटेगा बटे सौ, हटेगा बटे सौ, तो प्रतिशत से प्रतिशत कट गया। आप बोलोगे जी सर। अब देखो कटता है कुछ? हाँ सर, पांच, सात से काटा पांच, सात से काटा नौ, और भी कटता है? हाँ सर, पांच से काटा अट्ठारह। अब बताओ भाई क्या आ जाएगा सर? अट्ठारह गुना सत्रह बराबर एक्स।
अब ये 18 गुणा 17 की भी गुणा करनी मैं बताऊं क्या आप लोगों को, इतना तो आपको आता होगा। नितेश कुमार बोल रहे हैं दिल लगाना है तो धर्मेंद्र सर से लगाओ। D is the correct answer, D for Dharmender Dagar sir होता है भाई। क्लियर है सभी बच्चों का? ओनली डी मत बोला करो, मुझे अच्छा नहीं लगता। D for Dharmender Dagar sir. एक दिन एक एक बच्चे के मुंह पे कराना है ये कि D for Dharmender Dagar sir होता है, समझ गए? क्या आंसर आएगा भाई आप सबका? डी 306। क्लियर है आप सभी का? अब बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। समझ में आ गया? जिस बच्चे को थोड़ा सा कम कम मैथ आता है या जो बच्चा थोड़ा सा स्लो लर्नर है, धीरे धीरे पढ़ना पसंद करता है, वो अभी पढ़ते रहो। इसके बाद वीडियो को एक बार फिर से कर लेना, और फिर भी आपसे प्रतिशत ना होना, इस धरती पे ऐसी कोई शक्ति नहीं है जो आपको सिखा सके, उस तरीके से सिखाने लगा और 100% आएगा भाई, ऐसा हो ही नहीं सकता कि आपको नहीं आए। कर सकते हैं भाई। उस ग्रुप में दो ग्रुप हैं, एक चैनल है और एक आपका डाउट ग्रुप है, दोनों सेम नाम से है, बस ये बात है। चलो भाई आगे देखो, नेक्स्ट क्वेश्चन आपका 13 फरवरी 2023 को थर्ड शिफ्ट में SSC GD ने ही पूछा कि 1750 के 20% के 10% का मान, 1750 का के ऑफ का मतलब होता है गुणा, हिंदी में के का या इंग्लिश में ऑफ हो तो होता है गुणा 20%, प्रतिशत हटेगा तो बटे सौ गुणा 10% दस बटा सौ। क्या आप इसे सोल्व नहीं कर सकते क्या? आप बोलोगे सर इसे तो हम उड़ा सकते हैं, तो उड़ा दो ना भाई। एक जीरो से एक जीरो, एक जीरो से एक जीरो, पच्चीस सात पच्चीस चौका, दो एक कम दो दूनी, दो से काटा पांच, सात पांजे गुरुदेव पैंतीस। क्या आंसर आ जाएगा फिर से? D for Dharmender Dagar sir, बिल्कुल ठीक है भाई। वीर बोल रहे हैं सर बच्चे ज्यादा हैं और लाइक कम है, तो करो भाई फटाफट लाइक, जिन बच्चों ने अभी तक सेशन को लाइक नहीं किया है। चलो आगे बढ़ते हैं भाई, क्लियर हो गया आप सभी का। और कल का टॉपिक होने वाला आपका प्रॉफिट एंड लॉस, और वो भी तीन घंटे चलेगी क्लास। कल भी करेक्ट दो बजे आपका profit and loss, profit and loss से भी एक सौ छिहत्तर क्वेश्चन आए थे, तो सबसे पहले मैं वही चैप्टर लेकर आया हूं कि जिनके सीखने के बाद आपका बेस बिल्ड होता चला जाए। तो प्रतिशत आ गया तो प्रॉफिट एंड लॉस भी आएगा कल हंड्रेड परसेंट। चलो भाई नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। क्या कहा आपके अगले क्वेश्चन में, देखो फटाफट। अड़तालीस सौ के पच्चीस प्रतिशत के पंद्रह प्रतिशत का दस प्रतिशत कितना होगा? सुनना ध्यान से, अड़तालीस सौ का, का का मतलब होता है गुणा, पच्चीस प्रतिशत, पच्चीस प्रतिशत का मतलब क्या होगा गुरुदेव? पच्चीस प्रतिशत, ये प्रतिशत हटेगा तो बटे सौ, तो डायरेक्ट पच्चीस बटा सौ कर दो। अब देखो अड़तालीस सौ का पच्चीस परसेंट हो गया, इसी का पंद्रह परसेंट, तो इसी का पंद्रह परसेंट, फिर इसी का दस परसेंट। क्लियर है क्या आप सभी का? आप इसे काट करके जवाब दे सकते हो या नहीं? अगर अब आपने ये कहा ना कि सर नहीं दे सकते, तो पेपर के अंदर मैं नहीं आऊंगा वो आंसर देने के लिए, पेपर के अंदर आपको ही देना होगा।
देखो दो जीरो से दो जीरो, पच्चीस एकम पच्चीस, पच्चीस चौका, एक जीरो से एक जीरो, चार से काटा सर बारह, और भी कटता है क्या? हाँ सर, पांच तिया पंद्रह, पांच दूनी दस, दो से काटा तो आएगा आपका छह, छह तिया अठारह। है क्या ऑप्शन? सर वही आ गया फिर से D for Dharmender Dagar sir. आया या नहीं आया? फटाफट जवाब दो। और एक छोटा सा वादा और चाहूंगा, एक वादा तो आप लोगों ने कर दिया कि 40 में से 40 लाकर दोगे आप। दूसरी बात, जिस प्रकार से आज आप सभी बच्चे लाइव पढ़ रहे हो ना भाई, इसी प्रकार से डेली 2 बजे दोपहर में मेरी 20 दिन क्लास आने वाली है। कल की क्लास आप सभी को नहीं पता हो तो अभी बता देता हूं, एक सेकंड के लिए, सिर्फ एक सेकंड का समय देना भाई, और इतना तो दे सकते हो आप, मुझे पता है। देखो फटाफट, इतना समय तो आप दे सकते हो। देखो भाई, ये बहुत अच्छा प्यार दिया आप लोगों ने, सच्ची में दिल खुश कर दिया कि 917 बच्चे अभी पढ़ रहे हैं। आप देखना भाई, देखो कल के लिए बता देता हूं एक बार, यहां पे जाओ आप और आपको मिलेगा प्रॉफिट एंड लॉस, जो कल आने वाली क्लास आपकी 23 घंटे के बाद। यहां पे नोटिफाई मी करो और सेशन को लाइक करके छोड़ दो, ताकि कल जैसे ही ये क्लास आएगी तो सबसे पहले आप लोगों के पास नोटिफिकेशन पहुंच जाएगा। डेली की क्लास में जैसे आप कल प्रॉफिट लॉस कराऊंगा, नेक्स्ट टॉपिक होगा आपका डिस्काउंट, इसी प्रकार से आपको डेली नोटिफिकेशन बता के जाया करूंगा कि वहां पे मिलेगा। लेकिन मुझे आप लोगों से वादा चाहिए भाई, खाली बोलने से बात नहीं बनती, कि सिर्फ एक वादा तो ये मांगा कि जो मैं ये आप लोगों के लिए मेहनत कर रहा हूं, इस मेहनत की फीस मुझे ये चाहिए कि आप SSC GD में 20 के 20 क्वेश्चन ठीक करके आओगे। 20 के 20 क्वेश्चन, 20 के 20 ठीक हुए तो 40 में से 40 का वादा अपने आप पूरा हो गया। दिलाने का काम मेरा है, सिखाने का काम मेरा है। दूसरा वादा, लाइव दोपहर में 2 बजे, ये मत सोचना कि सर रिकॉर्डेड, रिकॉर्डेड में वो चीज नहीं है, रिकॉर्डेड में वो चीज का मतलब वो फील नहीं है जो लाइव में है। समझ गए सभी बच्चे? और लाइव में एक ये रहता है कि यार करना है, रिकॉर्डेड में ये है कि एक बार मैं वॉशरूम जाके आता हूं, एक बार मैं खाना खा लेता हूं, रोक देता हूं इसे। लेकिन लाइव का मतलब ये समझो कि 2 बजे से हमारी प्रैक्टिकली क्लास है, मैं स्क्रीन पर नहीं पढ़ा रहा, मैं आप लोगों को आपके सामने बोर्ड पर पढ़ाने लगा हूं। इस प्रकार का फील करें, क्योंकि आपके कमेंट से ही मैं ये फील कर रहा हूं। वादा करते हो या नहीं करते, फटाफट बताओ।
चलो फिर आगे बढ़ते हैं। और सिर्फ 12 बच्चों की कमी है, फटाफट सेशन को लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए इतना कि ये 12 बच्चे होते ही वन के प्लस आपके बच्चे लाइव पढ़ रहे हैं SSC GD. वन के प्लस का मतलब 1000 प्लस बच्चे लाइव, और रिकॉर्डेड देखने वालों की तो संख्या आप देख लेना फिर कितने होंगे कितने नहीं। लेकिन आपको जो फायदा मिलने वाला है वो फायदे से वो थोड़े से वंचित रहेंगे, क्योंकि उनकी कंसिस्टेंसी नहीं आएगी बनकर। ठीक है भाई, मैं दिन रात इसी प्रकार से शिद्दत से मेहनत करूंगा, लेकिन साथ में मेहनत आपको भी करनी है। समझ गए भाई? चलो नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। देखो SSC GD ने 12 जनवरी 2023 को फर्स्ट शिफ्ट में पूछा। अब ये मत सोचना सर इतना आसान भी आ जाता है, आता है भाई, क्योंकि पेपर ही आपका टेंथ बेस का है, पेपर ही टेंथ बेस का है। समझ गए क्या? अब देखो 200 से घटाकर 150 कर दिया जाए तो कितने प्रतिशत की कमी होगी? कितने से घटाकर सर? 200 से अगर 150 कर दी जाए कोई भी संख्या, भाई पहले मेरी पॉकेट में 200 रुपए होते थे, आज मेरी पॉकेट में 150 रुपए हैं, तो कितने रुपए की कमी आई? आप लोग बोलोगे प्रॉमिस है भाई, दिल से धन्यवाद भाई आप सभी बच्चों का, ठीक है, यही प्रॉमिस चाहता था मैं। अब सुनिए, 200 से 150 हो गया तो कमी आई सर 50 की, 50 की कमी आई कितने से आई सर? 200 से। प्रतिशत के अंदर बताना तो हटाने के लिए बटे सौ और लगाने के लिए गुणा 100 प्रतिशत। अब बताओ 100 एकम 100 दूनी, 2 से काटा क्या आ जाएगा सर? 25%। C is the correct answer.
हजार लाइक्स भाई, बहुत बढ़िया। वैसे तो भाई मैं बीमार हो रखा था, मैं क्लास में नहीं आ रहा था। पूरे एक हज-, पूरे एक हजार बच्चों का भरोसा, एक हजार मतलब बारह सौ, लगभग बारह सौ बच्चों ने धूम मचा दी, मतलब खतरनाक तरीके से। बहुत मतलब उम्मीद से ज्यादा ये हमारी सीरीज जाएगी। 20 दिन 20 Marathon की, और उम्मीद रही तो सब सब्जेक्ट ही लेके आएंगे। और वैसे तो फुल बीमार हो रखा हूँ, 2 दिन से हॉस्पिटल में हूँ, कोई क्लास नहीं ले रहा, पर लेकिन सर का जोश देख के भाई मज़ा आ गया। ठीक है, बाहर हम बैठे क्लास देख रहे पूरे। और RG State Exams ने जैसा कि कहा था कि सबसे fast test growing education platform है, सबसे अपडेटेड कंटेंट, एक भी कंटेंट ऐसा नहीं जो मतलब बिना टैग के पढ़ा दिया सर ने। और मैथ्स की मैं, मैं ये पिछली आधे घंटे से बैठ के बाहर देख रहा हूँ, एक एक प्रश्न अगर छट-, छटेगा ना तो वो धर्मेंद्र सर की मैथ्स की क्लास से छटेगा। और डी फॉर Dharmender Dagar का जो ऑप्शन हम बार बार देख रहे हैं भाई, बहुत मजा आ रहा है। सारे बच्चे एक बार सेशन को शेयर कर दो। अब टारगेट लेके चलो दो हज़ार, 2000 लाइक, 2000 बच्चों तक पहुंचा दो। तो बहुत बहुत धन्यवाद।
बिल्कुल भाई, मैं एक बात कहना चाहूँगा कि सच में डी फोर Dharmender Dagar ही है। और मतलब बहुत देर से देख रहा हूँ, जब से क्लास स्टार्ट हुई है, बता भी रहा था, मतलब सर को बता रहा था कि बस जी जान लगा रहे हैं हम पूरी टीम, मतलब सर तो धर्मेंद्र सर SSC GD का अगर कोई भी पेपर में क्वेश्चन आया ना भाई, मैथ्स का कोई भी सवाल, मैं वादा करता हूं सर की तरफ से, पूरे आरजी परिवार की तरफ से वादा करता हूं कि सिर्फ मैथ पढ़ना है तो Dharmender Dagar Sir से पढ़ना है, बाकी कहीं नहीं। ऐसे ही हर टीचर अपने सब्जेक्ट का ऐसे ही पूरा बादशाह है। सिवान सर जीएस, हिंदी और मैं जितनी भी मेहनत हो सकती है ना, पूरा जी जान लगा देंगे। मतलब कहीं पर भी सिलेक्शन होगा ना SSC GD का, अपने RG STATE EXAMS से ही बच्चा दिखना चाहिए सबसे ज्यादा, ठीक है। तो एक
लगा रहा हूँ।
तो भाई इसी तरीके से सभी प्यारे बच्चे भाई अपना साथ देंगे। और देखो धर्मेंद्र सर बीमार है फिर भी वे आपके लिए 20 दिन 20 Marathon लाए हैं, इसीलिए तो लाए हैं कि ताकि आपका सिलेक्शन हो, आपके घर खुशियां आए। ये अपना दुख दर्द भी नहीं देख रहे। इसी बात पर भाई सभी प्यारे बच्चे एक बार सेशन को ज्यादा से ज्यादा शेयर करेंगे। आज तो सब जगह शेयर कर दो। और भाई ये RG STATE EXAMS परिवार के लिए बहुत बड़ी खुशी है कि ये आज पहली बार वास्तव में धर्मेंद्र सर आपके लिए मेहनत कर रहे हैं। एक बार सभी प्यारे बच्चे कमेंट में लिखेंगे कि डी फॉर धर्मेंद्र सर। सभी प्यारे बच्चे एक बार कमेंट में लिखेंगे कि डी फॉर धर्मेंद्र सर। और बहुत ही अच्छे से भाई मैथ पढ़ना, बहुत वास्तव में हम भी देखते हैं सर एक यूट्यूब से पीछे, ठीक है, यहाँ तो आप क्लास में देखते हो लेकिन हम सर को बाद में भी देखते हैं, बहुत मेहनत करते हैं आपके लिए। एक बार भाई सभी प्यारे बच्चे डी फॉर धर्मेंद्र सर जरूर लिखेंगे और बोल और लिखेंगे कमेंट में कि हम तैयार हैं मैथ में 20 में से 20 क्वेश्चन सही करने के लिए।
आप लोगों का दिल से धन्यवाद भाई। अब कंटिन्यूटी के साथ इसी प्रकार से रखेंगे। हाँ, दो मिनट के लिए सर आए, ठीक है, तो आप लोगों ने उनको भी बेशुमार प्यार दिया। इसी प्रकार से अपनी कंसिस्टेंसी के साथ रखना। और ये आपका SSC GD का हमारा एक दिसंबर से बैच, बैच चला हुआ है। जो बैच आपको एक दिसंबर को एप्लीकेशन पर प्रोवाइड किया गया था कंप्लीट थ्योरी का, ये वाला बैच आपका SSC GD का। तो इन बच्चों के लिए भी इसी प्रकार से शिद्दत से मेहनत करने लगी हुई है पूरी टीम, जिस प्रकार से मैं आप सब के लिए यूट्यूब पर लेकर आया बीस दिन बीस Marathon कि हाँ जो बच्चे फीस पे नहीं कर सकते उन बच्चों के लिए, ठीक है। तो यहाँ पर सभी टॉपिक, सभी कंसेप्ट, सबकी सब चीजें इसी प्रकार से चली हुई है भाई आप सबकी। तो जो भी बच्चा क्रैश कोर्स करना चाहता हो वो आरजी विक्रमजीत एप्लीकेशन डाउनलोड करे और वहां पे वो बैच ले सकता है, ठीक है भाई। अब आगे कंटिन्यू करते हैं। जो ये पांच मिनट का वक्त था जिसमें पूरी टीम आ गई आप लोगों से धन्यवाद करने, आप लोगों के प्यार के बदले प्यार लुटाने के लिए, तो उन पांच मिनटों के लिए मैं दिल से क्षमा चाहूंगा। अब कंटिन्यू उसी स्पीड के साथ करते हैं, ठीक है भाई। कहाँ गया, ये क्वेश्चन हुआ था अभी अभी हमारा, ठीक है भाई। अब नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। अब अगला क्वेश्चन आप लोगों का SSC GD ने 10 जनवरी 2023 को थर्ड शिफ्ट में पूछा। फटाफट देखो, आपकी धीरे धीरे देखो प्रत्येक क्वेश्चन के हिसाब से एक एक टाइप बढ़ती जा रही है और क्वेश्चनों का लेवल धीरे धीरे आप करता जा रहा हूं मैं, समझ गए ना सभी बच्चे। और जिन विद्वान बच्चों ने अभी तक सेशन को लाइक नहीं किया फटाफट लाइक कर दीजिए। अब देखें, पेट्रोल की कीमत बानवे रुपए प्रति लीटर से बढ़कर छियानवे रुपए हो गई। पहले भाई एक बात बताऊं मैं आज की ही आपको, मैं बाइक लेकर गया पेट्रोल पंप पे, लास्ट टाइम मैंने पेट्रोल डलवाया तो बानवे रुपए का एक लीटर डालते थे, लेकिन आज मैं पहुंचा ना तो वो बोले कि छियानवे पॉइंट पांच रुपए का डलेगा एक लीटर। तो एक बात बताओ, पेट्रोल की कीमत में कितने प्रतिशत की वृद्धि हुई? आप सब कहोगे गुरुदेव बानवे से अगर छियानवे पॉइंट पांच हो गया तो रेट बढ़ गया गुरुदेव चार पॉइंट पांच। पहले बानवे रुपए का पेट्रोल आता था, आज छियानवे पॉइंट पांच का आने लग गया तो रेट बढ़ गया सर चार पॉइंट पांच। चार पॉइंट पांच बढ़ा कितने से बढ़ा सर? बानवे से। प्रतिशत हटाने के लिए बटे सौ और लगाने के लिए गुणा सौ प्रतिशत। अब एक बात का जवाब दो, ये पॉइंट लगा हुआ है, ये हटाने के लिए बटे क्या करोगे गुरुदेव? बटे दस। अब बताओ कटता है क्या? हाँ सर, एक जीरो से एक जीरो। और भी कटता है क्या? हाँ सर, दो से काटेंगे चार, अब दो से काटेंगे छह और दो से काटेंगे पांच। और भी कटता है क्या? नहीं सर, बस इतना ही कटता है। और तो पॉइंट में जाएगा पांच पांच पच्चीस, पांचों का बीस और दो बाईस बटा छियालीस परसेंट। अब देखो ये पैंतालीस का कितना गुणा है, आप दिमाग लगाना सर पैंतालीस, छियालीस का पढ़ा नहीं आता तो पैंतालीस का तो आता है ना। तो आप ये सोच के देखो कि पैंतालीस दूनी नब्बे और नब्बे का दो गुना सर एक सौ अस्सी, एक सौ अस्सी में जोड़ेंगे तो सर ये पांच के आसपास जाएगा। कितने के आसपास? पांच के आसपास, लेकिन पूरा पूरा पांच पे भी नहीं जाएगा। तो आप लोगों का आंसर क्या आएगा फटाफट आप कमेंट में बताओ। ये तो भाग करके बता सकते हो, चार पॉइंट नौ आएगा या चार पॉइंट सात आएगा या पांच आएगा? चार पॉइंट नौ आएगा। C is the correct answer जितने भी बच्चों ने दिया भाई। इतना सा तो आपको थोड़ा सा अप्रोक्स वैल्यू लेकर चलना पड़ेगा, समझ गए मेरे प्यारे भाई। तो आप लोग इसे अगर भाग करोगे तो आप लोगों का आंसर आ जाएगा चार पॉइंट नौ प्रतिशत। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन पूछा गया आपके किस एग्जाम में? सर सभी क्वेश्चन ही SSC GD के हैं। अगर ये बीस दिन बीस मैराथन है तो आपकी किस लिए? सर SSC GD के लिए। सभी लेटेस्ट क्वेश्चंस के साथ फटाफट देखें नेक्स्ट क्वेश्चन को फटाफट भाई। और जिन विद्यार्थियों ने अभी तक सेशन को लाइक नहीं किया फटाफट लाइक करें।
देखो भाई, मेहुल छप, अरे रे, छप्पन नहीं है ये, पांच लाख साठ हजार रुपए में एक कार खरीदता है, वह इसे पुनर्निर्मित करता है और अंततः छह लाख चालीस हजार रुपए की बेच देता है। तो कार के मूल्य में प्रतिशत की वृद्धि कितने की खरीदी? पांच लाख साठ हजार की, बेची कितने में? छह लाख चालीस हजार में। अब एक बात का जवाब दो सबके सब बच्चे, आप बोलोगे सर क्या, अगर पांच लाख साठ हजार की गाड़ी छह लाख चालीस हजार में गई, कितने का फायदा हुआ? सर अस्सी हजार का। कितने का फायदा हुआ भाई? अस्सी हजार का। कितने पर हुआ गुरुदेव? पांच लाख साठ हजार पे। प्रतिशत हटाने के लिए बटे सौ और लगाने के लिए गुणा सौ प्रतिशत। अब सुनना ध्यान से सर, चार जीरो से ये चारों जीरो कट गई, आठ एक कम आठ, आठ सात के, तो सौ बटा सात percent. A is the correct answer. अगर ये क्वेश्चन आपके पेपर में आ गया तो उड़ा दोगे या नहीं उड़ा दोगे? और आपके मन में ये मत रखना कि अरे इतना आसान नहीं आएगा। SSC GD की तैयारी कर रहे हो, यूपीएससी की तैयारी नहीं कर रहे आप। डिफेंस में जाना आपको, बॉर्डर पे सुरक्षा करनी है आपको, सोल्जर बनने वाले हो आप, समझ गए ये बात? तो टेंथ बेस जॉब है तो लेवल भी वही रहेगा। इतना भी मत पढ़ो कि उसके चक्कर में बाकी सब्जेक्ट रह जाएं और आप लोगों का कॉन्फिडेंस ही खत्म रहे। वो पढ़ो ना जो एक्चुअली पेपर के अंदर आया है, समझे भाई? परी जाट क्या बोल रहे सर, आप जैसा टीचर नहीं देखा जो ऐसे फ्री में इतना अच्छा कंटेंट देता है यूट्यूब पर, आपके माता पिता धन्य धन्यवाद भाई गुड़िया इतना प्यार दिखाने के लिए। चलो भाई नेक्स्ट क्वेश्चन पर बढ़ता हूं, क्लियर है ना सभी बच्चों का? अब सुनिए, तीन महीने में बच्चे का भार तीन पॉइंट दो किलोग्राम से बढ़कर छह किलोग्राम हो जाता है। देखो बच्चा था दो तीन पॉइंट दो किलोग्राम का, किसी के घर में कोई बच्चा हुआ, उस बच्चे का वजन कराकर देखा, अरे डॉक्टर करते हैं ना पैदा होते ही बच्चे का वजन, तो बच्चा था तीन पॉइंट दो किलोग्राम का, लेकिन तीन महीने बाद बच्चे का भार हो गया छह किलोग्राम। तो अब क्या पूछा, बच्चे के भार में कितने प्रतिशत की वृद्धि हुई? आप सब कहोगे गुरुदेव तीन पॉइंट दो से छह हुआ तो वृद्धि हुई दो पॉइंट आठ की। बच्चा पहले तीन पॉइंट दो किलोग्राम का था, अब छह का हो गया तो वृद्धि कितने की हुई? आप कहोगे सर दो पॉइंट आठ की। अगर दो पॉइंट आठ की वृद्धि हुई कितने से हुई भाई? आप बोलोगे सर 3.2 से। प्रतिशत हटाने के लिए बटे सौ, लगाने के लिए गुणा सौ प्रतिशत। अब एक बात का जवाब दो, ये पॉइंट हटेगा बटे दस, ये वाला हटेगा ऊपर दस, तो पॉइंट से पॉइंट कट गया। आप कहोगे हाँ सर। अब सुनिए, चार साते अट्ठाईस, चार आठे बत्तीस, चार दूनी आठ, चार से काटा तो पच्चीस, पच्चीस साते एक सौ पिचहत्तर बटा दो परसेंट। अरे अब तो बता दो, दो एकम दो, दो आठे सोलह, दो साते चौदह, सतासी पॉइंट पांच। सी फोर छोड़ेंगे नहीं पेपर में। एक बच्चा पूछ रहा है सर आप गुजरात से हो ना? नहीं भाई मैं गुजरात से नहीं हूं। मैं कभी भी क्षेत्रवाद पे कभी भी टिप्पणियां नहीं करता। मैं हमेशा एक बात बोलता हूं, मैं हूं हिंदुस्तान से और हम सब हिंदुस्तानी हैं। ये क्षेत्रवाद, धर्म, भाई धर्म, कास्ट, क्षेत्रवाद, ये सब कुछ राजनीतिक का दिया हुआ है, समझ गए? हम सब एक हैं, बस ये बात रखें। और मेरा सिर्फ एक सपना है कि शिक्षा ज्यादा से ज्यादा बच्चों तक पहुंचाई जाए। अगर आपकी जनरेशन जितनी ज्यादा शिक्षित होगी ना, उतना ही ज्यादा देश के अंदर विकासशील से विकसित की तरफ बढ़ेगा। ठीक है। अब कुछ बच्चे फीस पे कर सकते हैं, वो पेड बैच पढ़ लेते हैं, जो पे नहीं कर सकते उनको वो चीजें दे के जाते हैं टीचर कि बस बच्चे को ये लगे यार बढ़िया पढ़ा दिया, वो गोली देने वाले क्वेश्चन पेपर में आने नहीं। <coughs> या ऐसे क्वेश्चन देंगे टफ टफ कि बच्चा सोचेगा यार मुझे तो मैथ आता ही नहीं, इन्हीं टीचर का बैच लेना पड़ेगा अब तो। क्या तो बिजनेस बना रखा है प्योर, या बच्चों के भविष्य के साथ खिलवाड़। ये बातें मुझे एक परसेंट भी पसंद नहीं है। और आप लोगों के लिए एक प्यारा सा सरप्राइज भी पहली महा मैराथन क्लास के अंदर, मैराथन क्लास में आपको दिख गया होगा 20 दिन 20 मैराथन में, और इसी प्रकार के सरप्राइजेस भी आप लोगों के साथ रहेंगे। और एक बात और भी बोल देता हूं मैं, देखो पहले ये जान लीजिए आप, रीजनिंग की SSC GD की प्रैक्टिस बुक विद कंसेप्ट। देखो साफ स्पष्ट बात बोलता हूं, बुक तो आपको हजारों मिलेंगी मार्केट में पीवाईक्यू क्वेश्चंस की भी, लेकिन बात होती है एक अच्छे सॉल्यूशन की कि हाँ इस प्रकार का अगर हमें सॉल्यूशन मिल जाए कि जिस प्रकार से टीचर पढ़ाता है ना, जैसे मैं पढ़ाने लगा हुआ हूं, इसी प्रकार का अगर हमें फील आ जाए, क्या फील आ जाए कि यार अब ये सॉल्यूशन देख लिया इस क्वेश्चन का, अब तो हमें क्लास की जरूरत ही नहीं पड़ेगी। तो इसी प्रकार से आपको रीजनिंग का जीडी वॉरियर के नाम से 2 से 3 दिन के अंदर बुक मार्केट में दिखने वाली है, ठीक है, जो कि आपके SSC GD के एग्जाम पर सबसे ज्यादा खरी उतरेगी कि हाँ 20 में से 20 के 20 क्वेश्चन अगर रीजनिंग के दिखेंगे तो विक्रमजीत सर की रीजनिंग जीडी वॉरियर से, और दूसरी बुक जिस पर सबसे ज्यादा मेहनत आपके रीजनिंग के साथ साथ में, कोई बात नहीं भाई, दूसरी बुक आप लोगों की मैथ की SSC GD वॉरियर की, जिस पर आदित्य रंजन सर ने और कंप्लीट टीम ने वो शिद्दत के साथ मेहनत की है कि हाँ अगर जो चीजें मैं पढ़ाने लगा हुआ हूं ना आप लोगों को कि भाई 176 में से ये टॉप 70 क्वेश्चन है, उसी प्रकार से कम कंटेंट के अंदर कि पतली से पतली बारीक से बारीक बुक हो, कम कंटेंट के अंदर ज्यादा क्वालिटी देने का प्रयास किया है। और सॉल्यूशन मेरे अकॉर्डिंग बताने की आवश्यकता नहीं है, जब आप लोगों के हाथों में ये बुक होगी आप बोलोगे सर अगर ये बुक हमें पहले वाले जीडी में मिल जाती 2023 वाले में तो हम वो भी क्लियर कर पाते। तो मैथ और रीजनिंग की दो बेहतरीन बुकें आने वाले 2 से 3 दिन में आप सबके बीच में होंगी भाई, मैथ्स की SSC GD वॉरियर के नाम से आदित्य रंजन सर की, और दूसरी बुक मैंने आप लोगों को बता दी रीजनिंग की जीडी वॉरियर की विक्रमजीत सर की। क्लियर है ये बात? अब करते हैं आगे के क्वेश्चंस भाई, ठीक है। इसी प्रकार से आप लोगों को एक बात और भी बोल देता हूं, अब ये 20 दिन 20 मैराथन चली हुई है, इसके बाद कंप्लीट एक एक मैराथन लेकर आऊंगा और यूट्यूब पर पूरी टीम लेकर आएगी आप लोगों के लिए मॉक टेस्ट, और जो बच्चे टॉप 10 रहेंगे उनके लिए ये बुक फ्री भी दी जाएंगे आप लोगों को Rankers gurukul परिवार की तरफ से, ठीक है भाई। अब आगे बढ़ते हैं, फटाफट देखें सभी बच्चे कि एक खिलौने की कार की लागत 1800 रुपए है, इसके मूल्य को सेल में घटाकर 1500 रुपए कर दिया गया, मूल्य में कितने प्रतिशत की कमी की गई? भाई पहले 1800 रुपए था किसी खिलौने का रेट, पहले मैं देखो अभी अभी सिवान सर एक काम करके गए, जिस पर मुझे हंसी आई थी बुक की लॉन्चिंग के टाइम पे, कि जैसे ये चश्मे की डिब्बी थी, ठीक है, इस पर पैर रख दिया, एकदम से आवाज आई। तो भाई इसी प्रकार से ये डब्बी पहले अठारह सौ रुपए की आती थी, अब मैं इसे किसी को देना चाहूंगा फेविक्विक से चिपकाकर, तो ये कम रेट में जाएगी या ज्यादा में? सर कम में जाएगी। कितने में गई? अठारह सौ की बजाय अब सेल में बेची गई और पंद्रह सौ रुपए में। भाई सेल में तो ऐसा ही सामान जाएगा। अब सुनिए, अगर अठारह सौ की वस्तु पंद्रह सौ की हो गई तो छूट कितने की मिली? आप कहोगे गुरुदेव छूट मिली तीन सौ रुपए की, और मिली कितने पर? सर अठारह सौ पर। छूट बोलो या कमी बोलो एक ही बात है। प्रतिशत हटाने के लिए बटे सौ लगाने के लिए गुणा सौ प्रतिशत, दो जीरो से दो जीरो, तीन से काटा छह। अब सौ बटा छह का मतलब होता है सोलह सही दो बटा तीन, या और भाग कर लो पचास बटा तीन प्रतिशत। एग्जामिनर को पता है, यहां पर अगर पूरा सोल्व कराता तो यह आता सोलह सही दो बटा तीन। एग्जामिनर को पता है कि हमारे प्यारे प्यारे सोल्जर हैं जो SSC GD का ही पेपर देंगे, उनसे इतना ही सोल्व करा लो, इतना ही काफी है। बस वो आपकी मानसिकता, आपका इतना लेवल देखना चाहता है कि आप मैथ कर सकते हो, रीजनिंग कर सकते हो, जीएस पढ़ सकते हो, इंग्लिश और हिंदी लैंग्वेज आप लोगों की कैसी है। समझ गए ना मेरे भाई? फटाफट जवाब दो, क्लियर है कितना आप सबका? बड़े आगे समझ में आ गया आप सभी को? सर आप बहुत अच्छा लगता है, thank you so much sir, Dagar sir. ठीक है भाई, स्वादा धन्यवाद आपका। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन देखो भाई, थोड़ी सी स्पीड मैं और भी बढ़ाऊंगा क्योंकि तीन साढ़े तीन घंटे में टॉपिक करना है, तो स्पीड तो थोड़ी सी रखनी पड़ेगी अगर हर एक टाइप कवर करनी है तो। मान रहे हो ना ये बात तो आप? अब देखो, एक तूफान में एक बगीचे के तीन सौ पेड़ में से दो सौ तैंतालीस पेड़ खड़े रह गए, तो पेड़ों की संख्या में कितने प्रतिशत की कमी आई? एक बगीचे में तीन सौ पेड़ थे, बचे दो सौ तैंतालीस, तो कितने गए तूफान की वजह से? सर तूफान की वजह से सत्तावन पेड़ उखड़ गए बेचारे, सत्तावन पेड़ कम हो गए। कितने से हुए भाई? तीन सौ से हुए। प्रतिशत हटाने के लिए बटे सौ और लगाने के लिए आप बोलोगे गुरुदेव गुणा सौ प्रतिशत। अगर दो जीरो से काटोगे दो जीरो, तीन एकम तीन, तीन एकम तीन निम्मा सत्ताईस, क्या आंसर आ जाएगा सर? नाइनटीन परसेंट, उन्नीस परसेंट, बी फोर। बहुत अच्छा क्वेश्चन, क्लियर है सभी बच्चों का? एक फरवरी दो हजार तेईस को फोर्थ शिफ्ट में पूछा गया। क्लियर है आप सभी का? जो वादा किया था वो मिल रहा है या नहीं? Type wise, level wise content है या नहीं है, ये आप कमेंट करके बता देना मुझे बाद में, ठीक है भाई। अब बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ, फटाफट देखें सभी बच्चे।
कि 100 सेंटीमीटर लंबे बोर्ड को 86 सेंटीमीटर तक काटा जाता है। देखो ये टोटल 100 सेंटीमीटर का है, ये 100 का, अब काट काट के यहां तक ले आया, बच गया ये 86 का। तो आप मेरे को एक बात बताओ, 100 सेंटीमीटर का बोर्ड था, अब बच गया ये 86 का, तो कितने सेंटीमीटर का हटा दिया गया? सर ये हटाया गया 14 सेंटीमीटर का। कितने सेंटीमीटर का गुरुदेव? 14 का। अरे 100 से 86 हुआ तो 14 का हट गया, कितने से हटा सर? 100 से। प्रतिशत हटाने के लिए बटे 100, लगाने के लिए गुणा 100 प्रतिशत, 100 से 100 कटा, क्या आया सर? 14%। क्या करने की आवश्यकता थी? नहीं सर, 100 के ऊपर ही तो प्रतिशत होता है, तो 100 से 86 हुआ तो डायरेक्ट 14% की कमी हो गई, खेल खत्म। डी फोर फिर से Dharmender Dagar Sir आ गया। क्लियर है सभी बच्चों का? फटाफट जवाब दे भाई। बढ़ू नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। क्या ये SSC GD के लिए है? बिल्कुल भाई ये SSC GD के लिए है, ठीक है। और 20 दिन में पूरा Maths SSC GD के लिए होने वाला है। नहीं पता हो तो डेली दोपहर में 2 बजे जुड़ना आपको है भाई, समझ गए। और कंप्लीट डिटेल जाननी हो कि कौन सा टॉपिक कब आने वाला है, तो ये बात मैं फिर से बता देता हूं भाई। कहां गया हमारा, देखो अगर कंप्लीट डिटेल जाननी है आपकी तो आप गए यूट्यूब पर, चल जा भाई, और ये आपकी क्लास चली हुई है। और आज आप लोगों का ये बेशुमार प्यार मेरे को डबल मेहनत करने के लिए प्रेरित करता है, सच्चाई बताता हूँ। लेकिन 24 घंटे का दिन है भाई, इससे ज़्यादा तो और क्या निकाल कर लेकर आऊँ आप लोगों के लिए। अब देखो नीचे की तरफ जाओगे ना तो आपको मिलेगा खतरनाक समाधान SSC GD का। इसके अंदर मैंने कंप्लीट डिटेल बता रखी है, 25 मिनट की वीडियो है कि इसके अंदर कौन सा टॉपिक कब होगा और किस टॉपिक को कितने घंटे में कराया जाएगा, किस डेट को, किस डे को, और टाइम हमेशा हर डेट को 2 बजे का रहने वाला है। तो ये वीडियो देख लेना, आपको पता चल जाएगा, ठीक है। एक एक चीज अच्छे से डिस्क्राइब कर रखी है, समझ गए। जिन बच्चों को अधूरा पता है, जो फर्स्ट टाइम मेरी क्लास में आए, उनको पता चल जाएगा कि हाँ किस प्रकार से सर कराने वाले हैं। चलो भाई नेक्स्ट की तरफ, चलो नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं भाई। अगला क्वेश्चन आप लोगों के बीच में, देखो ध्यान से। एक पेंटिंग का मूल्य एक लाख चालीस हजार रुपए से बढ़कर एक लाख बयासी हजार रुपए हो जाता है, तो पेंटिंग के मूल्य में कितने प्रतिशत की वृद्धि? सर एक लाख चालीस हजार था, वो हो गया एक लाख बयासी हजार। अब कितने की वृद्धि हुई सर? बयालीस हजार की वृद्धि हुई। कितने से हुई सर? एक लाख चालीस हजार से हुई। प्रतिशत हटाने के लिए बटे सौ और लगाने के लिए गुणा सौ प्रतिशत। आप बोलोगे जी सर तीन जीरो से काटी तीन जीरो, एक जीरो से काटी एक जीरो, दो, देखो सात दूनी चौदह, सात छिका बयालीस, दो से काटा पांच, छह पांचे तीस, thirty percent is the correct answer आपका SSC GD का ही ये क्वेश्चन। अब नेक्स्ट भाई, अभी शुरुआती टाइप पे चली हुई है, पेशेंस रख, वो क्वेश्चन भी आएंगे कि आप ये बोलोगे सर इतने टफ क्वेश्चन पेपर में नहीं आते, सिलेक्टेड है, दिखा देता हूं। एक दो बच्चों को लग रहा है सर, अभी ये देखो ना क्वेश्चंस देखो आप, ये भरे पड़े, ये सभी करा के जाने वाला हूं। देखो ये क्वेश्चन भी आएंगे, अरे कहां गए इस प्रकार के भी। पेशेंस तो रखो एक बार, सब्र तो रखो। वो क्वेश्चन भी हाँ जिनसे आप बोलोगे अरे सर ये भी आ गए पेपर में, सर इतना टफ लेवल तक भी होता है क्या? मैं ये बोल रहा हूं कि SSC GD में सब आता है। पेपर का एक पैटर्न होता है मेरे भाई कि इजी लेवल भी डाला जाता है, एवरेज भी डाला जाता है, टफ भी डाला जाता है। हंड्रेड परसेंट क्वेश्चन में से जैसे बीस क्वेश्चन आए, पांच क्वेश्चन होंगे एकदम इजी, दस क्वेश्चन होंगे मॉडरेट लेवल के, पांच क्वेश्चन ऐसे होंगे जिन बच्चों ने शिद्दत से मेहनत कर रखी है, जो अच्छे से पढ़ के गए वही कर पाते हैं। तो वही तो लड़ाई चली हुई है ना बीस में से बीस की, कि आसान क्वेश्चन हो और कॉन्फिडेंस में गलत ना हो, और एवरेज क्वेश्चन हम कर पाए, और वो पांच क्वेश्चन जो कोई नहीं कर पाता, जो पढ़ने वाले बच्चे ही कर सकते हैं, हम उनसे भी जल्दी कर पाए, क्योंकि आप तो सब पढ़ने वाले हो, मुझे पता है इस बात का। अब देखो भाई ध्यान से क्या कहा आपके इस क्वेश्चन में, यदि y का x परसेंट नब्बे के दो बटे तीन के समान है, y का, का का मतलब गुणा, x परसेंट किसके बराबर है, नब्बे के, के का मतलब गुणा दो बटे तीन के, तो क्या बताना है, तो x y का मान है x इंटू वाई का। तो एक बात बताओ भाई, ये सौ यहां पे भाग में वहां पे जाएगा तो गुरुदेव गुणा में, ये सौ वहां पे जाएगा तो गुरुदेव गुणा में, तीन से काटा सर तीस, x into Y X Y हो गया सर, तीस दूनी साठ और दो जीरो, क्या आ जाएगा गुरुदेव छह हजार है क्या ऑप्शन? सर बी फोर बहुत अच्छा क्वेश्चन देख लीजिए, हाँ एमटीएस के लिए देख सकते हो भाई, लेकिन SSC GD स्पेशल, बात खत्म, ठीक है मेरे भाई। चलो आगे नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन देखो फटाफट। बी फोर बहुत अच्छा क्वेश्चन था रामू सिंह, चलो भाई बहुत अच्छी बात है। बोर्ड पे देखो भाई फटाफट, यदि x माइनस वाई का पिचासी प्रतिशत x प्लस वाई के पैंतीस प्रतिशत, भाई y x का कितना प्रतिशत होगा बताओ एक बार। X माइनस वाई का पिचासी प्रतिशत अगर बराबर है x प्लस वाई के पैंतीस प्रतिशत के। तो भाई y बताना कि x का कितना प्रतिशत होगा, फटाफट देखना कि प्रतिशत से प्रतिशत कट जाएगा गुरुदेव। पांच से काटो, पांच से काटा सात, पांच एकम पांच, पांच साते पैंतीस, कट गया। आप बोलोगे जी सर सत्रह की गुना x से होगी तो सत्रह एक्स, y से होगी सत्रह वाई बराबर सात की गुना x से होगी सात एक्स और y से होगी तो सात वाई। अब एक बात का जवाब दो, ये सात एक्स वहां पे प्लस में, यहां पे आएगा तो सर माइनस में, तो सत्रह में से सात गया दस एक्स। अब बताओ ये सत्रह यहां माइनस का वहां जाएगा तो प्लस का, तो सत्रह और सात सर चौबीस वाई। अब एक बात और बताओ सर, दो से काटा पांच, दो से काटा बारह, अब क्या करेंगे आगे सर, y यहां पे आया भाग में तो x अपॉन में y, वहां पे क्या है सर बारह, ये पांच यहां पे गुणा में वहां पे जाएगा तो भाग में, तो x की वैल्यू आई बारह तो y की वैल्यू आई पांच, x की वैल्यू भी आ गई और y की वैल्यू भी आ गई। अब बताना क्या है, बताओ, अब बताओ ना क्या आएगा क्या नहीं। आप बोलोगे सर अब बताना है कि y x का कितना प्रतिशत है, y पूछा तो y ऊपर, x से पूछा तो x नीचे, आ चुका है इस टाइप का एक क्वेश्चन, और प्रतिशत लगाने के लिए गुणा सौ कटता है तो सर चार तिया बारह, चार से काटा पच्चीस, पच्चीस पांच एक सौ पच्चीस बटा तीन, तीन से भाग करो, तीन चौका बारह, तीन एकम तीन, इकतालीस सही, ये आ गया भाई इकतालीस सही दो बटा तीन। फटाफट बताओ क्लियर है क्या आप सभी का? फटाफट जवाब दो भाई सबके सब बच्चे। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलता हूं भाई, पानी पी लिया जाए। अरे चाय पीनी है क्या किसी को? चाय आई हुई है भाई, किसी को भी पीनी हो तो बता सकता है कोई भी बच्चा। और मैं एक जवाब देना बहुत ज्यादा आवश्यक है, वो दे देता हूं एक बार, क्योंकि हजारों बच्चे इंतजार कर रहे हैं उस जवाब का। एक बच्चा कमेंट कर रहा है कि सर और फास्ट, कभी वो बच्चा करता है सर और स्लो, वो बच्चा करता है सर टफ, वो करता है सर एवरेज क्वेश्चन दो। भाई यहां से अपने तौर तरीके से पढ़ाता हूं, मुझे पता है बच्चे को किस टाइम पे क्या पढ़ाना है क्या नहीं, समझ गए? जितना आप लोगों के लिए आवश्यक है ना ये SSC GD क्लियर करना, उससे ज्यादा फिक्र मुझे है कि कितने बच्चों का निकाल के देना है इस बार, कितने बच्चों का सिलेक्शन कराना है इस बार, समझ गए? मुझे किसी भी बच्चे के ज्ञान की आवश्यकता नहीं है कि हाँ सर अब ऐसा क्वेश्चन अब ऐसा। मैंने मेरे तरीके से चीजें सेट कर रखी कि पहले ये लेवल आएगा आसान लेवल, फिर थोड़ा सा अप लेवल, फिर थोड़ा सा और अप, थोड़ा सा और अप, थोड़ा सा और अप। आठ साल हो गए पढ़ाते हुए, नाइन्थ ईयर है, आठ साल। मुझे पता है कि बच्चे को कब क्या चीजें सिखानी होती है, समझ गए?
आगे से जिस बच्चे को शिद्दत से पढ़ना है पढ़िए। क्रीम कंटेंट देने लगा हुआ हूं, मिल जाए तो बता देना कहीं पर भी, समझ गए भाई? वीडियो को रिपीट कर लेना भाई अगर थोड़ा बहुत कम समझ में आया तो। माफी देना, एक मिनट चाय पी उसके लिए, ठीक है, क्योंकि बड़े लोग हो ना भाई, आप बड़े भाई हो, मैं छोटा भाई हूं आप लोगों का, तो आपका तो आदेश मानना पड़ेगा। चलो आगे, कोई बात नहीं भाई। अब देखो ध्यान से, नेक्स्ट क्वेश्चन आपका 17 जनवरी 2023 को फोर्थ शिफ्ट में पूछा गया। क्या सिमिलर क्वेश्चन नहीं है उसी टाइप का? ये 23 जनवरी को आया था तो ये 17 जनवरी को। इसीलिए बोला जाता है कि सभी शिफ्टों का एनालिसिस करके जाया करो, पीवाईक्यू क्वेश्चन इसलिए इंपॉर्टेंट होते हैं, समझ गए? अब देखो ध्यान से कि x माइनस वाई का पिचासी प्रतिशत, x माइनस वाई का पिचासी प्रतिशत बराबर होगा x प्लस वाई के 25% के। क्लियर है क्या सभी बच्चों का? आप बोलोगे जी सर, प्रतिशत से प्रतिशत काट देंगे, पांच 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 से काटेंगे, पांच एकम पांच साते पैंतीस। अरे सेम तो नहीं आ गया, देखा जाएगा भाई। Y X, X minus Y का पिचासी, एक्स माइनस वाई का पिचासी, एक्स प्लस वाई का पैंतीस, एक्स प्लस वाई का पैंतीस की जगह पच्चीस। अब एक चीज देखो मूर्खों, यहां पे पैंतीस की जगह पच्चीस किया गया है बस, बाकी सेम क्वेश्चन रिपीट हो रखा है। देखो ध्यान से, अब सत्रह से करोगे तो सत्रह एक्स माइनस सत्रह वाई बराबर पांच से करोगे तो पांच एक्स प्लस पांच वाई आएगा। अब बताओ ये पांच एक्स यहां पे प्लस का, यहां पे आया तो माइनस का, तो सत्रह में से पांच गया सर बारह एक्स बराबर सत्रह वाई, यहां माइनस का वहां गया तो प्लस का, सत्रह और पांच सर बाईस वाई। भाई कटता है क्या सर? दो से काटेंगे छह, दो से काटेंगे ग्यारह, वाई यहां पर आएगा तो भाग में, अगर छह यहां पे गुणा में वहां पे जाएगा तो सर भाग में। तो एक बात का जवाब दो, x की वैल्यू होगी ग्यारह तो y की वैल्यू होगी छह। तो पूछा क्या कि y x का कितना प्रतिशत है? कौन पूछा? Y। तो y कितना है? छह। किससे पूछा? X से। तो x कितना है? ग्यारह। प्रतिशत हटाने के लिए बटे सौ, लगाने के लिए गुणा सौ, सौ गुणा छह, छह सौ बटे ग्यारह है क्या ऑप्शन? अरे सर भाग करना पड़ेगा। ग्यारह पांचे पचपन, साठ में से पचपन गया पांच जीरो, ग्यारह चौका चवालीस, चौवन सही। B is the correct answer. B four बहुत अच्छा क्वेश्चन भाई, बिल्कुल। शिवम, शालिनी, युवराज, तन्वी, अर्चना, अक्षय, धीरज, राज, युवराज, मोहित कुमार, संध्या, संजना, सभी बच्चे भाई, लालिमा, गौरव, रोशन, नगिंदर, सभी बच्चों का दिल से स्वागत है भाई।
चलो भाई नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। क्लियर है सभी का? देख लीजिए अच्छे से। नेक्स्ट क्वेश्चन, यदि किसी संख्या के 40% का 15% 30 है तो वह संख्या क्या? कोई भी संख्या मान ली हमने x, अब ये कोई संख्या है, इस संख्या का 40% और फिर इसी का 15% कितने के बराबर है? सर 30 के बराबर है। कोई संख्या मानी x, x का 40% का 15% बराबर 30 के है। भाई x है कोई भी संख्या, उसी का 40% और उसका 15% अगर 30 के बराबर है तो वो संख्या बताओ। आप सब बोलोगे गुरुदेव 0 से काटा 0, 15 एकम 15, 15 दूनी 30, और भी कटता है क्या सर? 4 से काटा 25। अब बताओ 25 गुणा 100, 250, 250 वहां पे गया तो गुणा में, तो 2 गुणा 250 करोगे तो x की वैल्यू क्या आ जाएगी सर? 500। ए फोर अच्छा क्वेश्चन भाई, ए फोर अच्छा क्वेश्चन और एग्जाम में आएगा क्वेश्चन। क्लियर है सभी बच्चों का? देख लीजिए 25 जनवरी 2023 को फर्स्ट शिफ्ट में, और वीडियो को एक बार फिर से रिकॉर्डेड भी देख लेना। अभी कोई कंसेप्ट कच्चा कच्चा है तो वो कंसेप्ट एकदम से पक्का पक्का हो जाएगा आप सभी का। समझ गए सभी बच्चे? देखो भाई ध्यान से नेक्स्ट क्वेश्चन। 3 घंटे में कहा था ना परसेंटेज का पूरा टॉपिक सिखाने का, सिखाऊंगा 3 ही घंटे में, वादा है आपसे। अब देखो फटाफट, यदि संख्या 40 में 40% की वृद्धि की जाए तो वास्तविक वृद्धि क्या होगी? अरे 40 का 40% सर 16, खेल खत्म। चेक कर लो, अगर 40 है इसमें इसी का 40%, तो 40 का 40% ये प्रतिशत हटेगा तो बटे क्या आएगा गुरुदेव 100, तो दो जीरो से दो जीरो कट गई, चार चौका 16, तो 40 में 40 का 40% कितना होता है 16, तो कितने की वृद्धि होगी भाई 16 की। 27 जनवरी 2023 को पूछ लिया। क्लियर है क्या सभी का? और एक बार सभी बच्चे कमेंट करके बताएंगे क्या जितना मैंने सिखा दिया 101% एकदम क्रिस्टल क्लियर है या नहीं है सभी का? सभी का क्लियर हो रहा है या नहीं? फटाफट जवाब दो। चलो भाई नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। यदि संगीता के मासिक वेतन में तीन सही दो बटा तीन प्रतिशत की वृद्धि की जाती है, अगली टाइप की तरफ बढ़ चुके हैं, तो उसे भाई 132 रुपए अधिक मिलते हैं, तो संगीता का मासिक वेतन कितना है? समझना ध्यान से, तीन सही दो बटा तीन का मतलब होता है तीन तिया नौ, नौ और दो ग्यारह बटे तीन प्रतिशत। भाई ये मिश्रित भिन्न है, ये साधारण भिन्न है, कंपाउंड फ्रैक्शन है और ये सिंपल फ्रैक्शन है। अरे compounded fraction, simple fraction, clear है सभी बच्चों का? डेली का यही टाइम है भाई क्लास का।
एक वीडियो आई थी परसों मेरी, उसमें डिटेल जान लीजिए सभी बच्चे। अब देखो ध्यान से, ग्यारह बटे तीन प्रतिशत का मतलब क्या होगा सर? प्रतिशत हटेगा तो गुरुदेव ये तो खतरनाक हो गया, बटे सौ। भाई फिर क्या दिक्कत हो गई, क्या आ गया ये सर? ग्यारह बटे तीन सौ। भाई दिक्कत हो गई, क्यों घबरा रहे हो भाई? तीन सही दो बटा तीन का मतलब था ग्यारह बटे तीन प्रतिशत। अब प्रतिशत हटा बटे सौ, ग्यारह बटे तीन प्रतिशत बोलो या ग्यारह बटे तीन सौ बोलो, एक ही बात होती है। तो समझो ध्यान से, अगर संगीता की पहले आय थी तीन सौ तो अब बढ़ गई ग्यारह। अरे तीन सौ का ग्यारह बटे तीन प्रतिशत निकालोगे तो आएगा ग्यारह, ग्यारह बढ़ गई तो अब हो गई तीन सौ ग्यारह। तो सभी बच्चे मुझे जवाब दो एक बात का कि संगीता की आय तीन सौ से तीन सौ ग्यारह हुई तो कितनी बढ़ गई सर? ग्यारह बढ़ी। कितनी बढ़ी? ग्यारह हमारे अकॉर्डिंग, लेकिन एग्जामिनर के अकॉर्डिंग कितनी बढ़ी सर? एक सौ बत्तीस रुपए बढ़ी। भाई अगर हमारी ग्यारह यूनिट एक सौ बत्तीस की है, ग्यारह एकम ग्यारह, ग्यारह एकम ग्यारह दूनी, तो हमारी एक यूनिट कितने की हुई सर? बारह रुपए की। अगर ग्यारह यूनिट एक सौ बत्तीस की तो एक यूनिट बारह रुपए की। अब मुझे एक बात बताओ, संगीता की एक्चुअल आय थी कितनी सर? तीन सौ यूनिट। अगर हमारा एक बारह के बराबर है तो हमारा तीन सौ कितने के सर? बारह तिया छत्तीस, दो जीरो, छत्तीस सौ रुपए थी उसकी आय। A is the correct answer. खत्म हो गया क्वेश्चन। राकेश आर्या बोल रहे हैं अब होगा मैथ्स का डर खत्म। आ गए धर्मेंद्र सर, धन्यवाद भाई। मैथ का डर खत्म नहीं करने आया मैं, मैथ से प्यार कराने आया हूं। गुड़िया थोड़ा सा बैक करके देख लो, ठीक है? क्लियर हो गया भाई सभी बच्चों का? दोबारा से रिपीट कर देता हूं क्योंकि थोड़ा सा मुझे पता है किस प्रकार का समझ में आएगा। तीन से दो बटे तीन का मतलब तीन तिया नौ और दो, ग्यारह बटे तीन। ग्यारह बटे तीन प्रतिशत का मतलब प्रतिशत हटेगा बटे सौ, ग्यारह बटे तीन सौ। अब संगीता की पहले आय थी तीन सौ, अब ग्यारह बढ़ गई। अरे बीस परसेंट का मतलब एक बटा पांच, पांच से हुई थी छह। अरे बीस परसेंट होती तो आप बोलते गुरुदेव एक बटा पांच, संगीता की आय पहले पांच थी तो अब हो जाएगी छह। लेकिन इस क्वेश्चन में क्या कह दिया सर? ग्यारह बटे तीन प्रतिशत, तो ग्यारह बटे तीन सौ, तीन सौ से ग्यारह बढ़ेगी तो तीन सौ ग्यारह होगी, तो संगीता की आय कितनी हो जाएगी सर? ग्यारह की वृद्धि हो जाएगी। हमारे अकॉर्डिंग ग्यारह की, एग्जामिनर के अकॉर्डिंग वृद्धि दी कितने की? एक सौ बत्तीस की। अगर हमारा ग्यारह एक सौ बत्तीस के बराबर तो हमारा एक बारह के बराबर, तो संगीता की एक्चुअल आय थी कितनी सर? तीन सौ। अगर एक यूनिट बारह की तो तीन सौ यूनिट कितने की सर? छत्तीस सौ की। तो A is the correct answer. देख लीजिए भाई अच्छे से। अब बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। ये रहा भाई एक और प्यारा सा क्वेश्चन, फटाफट देखे सभी बच्चे। देखो इसी प्रकार का एक क्वेश्चन थोड़ी देर पहले आया था, ये रहा वर्दी का।
अब आ गया कमी का, करो क्या आएगा क्या नहीं, थोड़ा सा तो प्रयास आप भी करो। आपको टेलीग्राम लिंक बता देता हूं भाई, बार बार मत पूछो मेरे से, मुझे सिर्फ पढ़ाने दो प्लीज, हाथ जोड़ के रिक्वेस्ट है, पढ़ाने दो मुझे सिर्फ, मैं पढ़ाना चाहता हूं और पढ़ाने के लिए आया हूं, बार बार मत पूछें। हमारी टेली टीम है ना जो टेलीकॉम की, जो फोन उठाती है उनके पास कॉल कर लीजिए। ये तो हमारा ऑफिशियल चैनल है RG state exam ऑफिशियल, और इसके अलावा आपको चाहिए मैथ का तो मैथ का मिलेगा आपको, कुछ भी चेक नहीं करना आपको, मैं बता देता हूं फटाफट। अरे आजा भाई, कहां रह गए क्वेश्चन, ये रहा। अब देख लीजिए, अगर आपको मैथ का डाउट ग्रुप जुड़ना है तो मैथ्स लिखना है खाली, Maths by Dharmender Dagar Sir, ये भर दीजिए, मेरी फोटो दिख जाएगी जो थंबनेल में लगी हुई है। फिर अगर आप ऐसे ग्रुप में जुड़ गए, दो हैं, अगर उसमें जुड़ गए जिसमें आप मैसेज नहीं कर सकते, ये क्लास खत्म होने के बाद आपको वहां पे लिंक दे दिया जाएगा डाउट ग्रुप से जुड़ने का। समझ गए मेरे प्यारे भाइयों बहनों, मेरे प्यारे विद्यार्थियों, ठीक है, प्यारो भाइयों नहीं बोलेंगे क्योंकि फिर वो बहनें भी तो रह जाती है, बहन जिया, तो समझ गए ना प्यारे विद्यार्थियों, इसमें पूरी प्रजाति आ गई आपकी, मेल भी फीमेल भी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए सभी बच्चे, जब किसी संख्या के 40% में से 40 घटाने पर शेषफल 40 आता है, कोई भी संख्या x है, अब इस संख्या का 40% हो गया, आप बोलोगे जी सर, जब किसी संख्या के 40% से <coughs> अब देखो, अब इस संख्या के 40% में से 40 घटाया, घटा दिया 40, तो शेषफल रिजल्ट क्या आया सर 40। अब देखना ये 40 यहां पे माइनस का वहां पे जाएगा तो प्लस का, तो कितना हो जाएगा सर 80। अब बचा x का 40%, 40% है, प्रतिशत हटेगा तो बटे 100, 40 एकम 40 दूनी 100 वहां पे गया तो गुणा में, तो x की वैल्यू आ गई भाई आप लोगों की 200। तो वो संख्या क्या थी sir 200। C is the correct answer. C का मतलब होगा छोड़ेंगे नहीं पेपर में। प्रियंका को मत बोले सर आप तो गर्ल्स को गुड़िया बोलते हो। हाँ भाई गुड़िया बोलता हूं, चाहे कोई गर्ल्स 35 वर्ष की हो या 55 वर्ष की हो। अब प्रोफेशन ऐसा हो गया ना, जो आंटियां हैं उनको भी मैं गुड़िया ही बोलना पड़ता है। अब जैसे ये टीचिंग के बैच आ जाते हैं ऑफलाइन में, तो वहां पर भी जो आदिमानव काल की भी है ना, जो कोचिंग लेने के लिए आती है, उनको भी ये बोलता हूं हाँ गुड़िया क्लियर हुआ या नहीं हुआ, सच सच बताना, नहीं तो माँ की कसम भी खाने के लिए कहूंगा मैं आपको, समझ गए ना। चलो भाई नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन प्यारा क्वेश्चन है, थोड़ा सा प्रयास करना, भले ही पॉइंट के अंदर कैलकुलेशन हो। देखो 20%, 10%, 30% टीचर बताते रहते हैं, प्रतिशत को 25-25 घंटे में पढ़ाते हैं, 10-10 घंटे में, 15-15 घंटे में, और प्रतिशत आते हैं ऐसे हैं।
तो क्यों बच्चों के भविष्य के साथ वो टीचर खिलवाड़ करते यार, क्या कहूं मैं बस उनको, सच्ची में दिल कुछ नहीं। एक संख्या के 110% और उसी संख्या के 94.5% के बीच कोई संख्या है 110% और उसी संख्या का 94.5% है, और उन दोनों के बीच में जो अंतर है वो अंतर कितना होगा? सर 110 में से अगर 95 जाता तो 15, लेकिन ये 94.5 है तो 15.5 का डिफरेंस होगा। और डिफरेंस है कितने का सर? प्रतिशत में तो 15.5 का, और वैसे संख्या में अंतर है 34.1 का। अब वो मूल संख्या बतानी तो मूल संख्या अपने आप में होती है 100%। मूल संख्या अपने आप में क्या होती है भाई? 100%। तो देखना एक बात सर, 15.5% होगा 34.1 के, तो 1% होगा 34.1 बटा 15.5 के। अब पॉइंट हटेगा बटे 10, पॉइंट हटेगा ऊपर 10। तो भाई एक बात बताओ, पॉइंट से पॉइंट कट गया, आप लोग बोलोगे हाँ सर। तो अब ये बताओ 100% वो मूल वैल्यू, मूल संख्या वो क्या होगी सर? 1% इतने के बराबर, 100% निकालने के लिए गुणा 100 कर दो। अगर कटता है तो काट दे क्या? हाँ सर, पांच तिया पंद्रह, पांच एक कम पांच से काटेंगे तो 20। देख लीजिए भाई ध्यान से, सही तो कटा होगा? हाँ सर, इकतीस एकम इकतीस, इकतीस एकम इकतीस एकम, ग्यारह दूनी बाईस, दो सौ बीस। क्या आंसर आ जाएगा भाई आपका? C is the correct answer. देख लीजिए भाई एक बार सभी बच्चे और मुझे जवाब दीजिए, क्लियर है क्या? सुरभि बोल रही है सर गुस्सा क्यों हो रहे हो, बेस्ट हो आप। अरे ये बात नहीं है, वो मजाक करने की आदत है मेरी, आप फील मत करना, ठीक है कोई भी बच्चा। और जिन विद्वान बच्चों ने अभी तक सेशन को लाइक नहीं किया, फटाफट सेशन को लाइक कर दीजिए। फिर बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ भाई। लीजिए एक और प्यारा सा क्वेश्चन देखना। ए का 18% बी के 40% के बराबर है। ए का, का का मतलब गुणा, 18% बराबर है बी के 40% के। आगे तो ए बी का अनुपात क्या है? तो एक बात बताओ मुझे, अब प्रतिशत लगा हुआ है तो प्रतिशत को हटाने के लिए बटे सौ बटे सौ, तो सौ से सौ कटेगा, तो डायरेक्ट प्रतिशत से प्रतिशत उड़ा दिया। अब दो से काटोगे नौ, दो से काटोगे बीस। अब एक बात बताओ, बी यहां पे आएगा भाग में, तो यहां पे ए है बटे हो गया बी, नौ यहां पे गुणा में वहां पे जाएगा तो भाग में, तो ए की वैल्यू तो आई बीस और बी की वैल्यू आई नौ। तो भाई ए अनुपात बी क्या होगा सर? ए अनुपात बी पूछा तो वो होगा ए की वैल्यू बीस और बी की value now. Sir D is the correct answer, D for Dharmender Dagar sir. बिल्कुल भाई रोशन कुमार बिल्कुल ठीक है आपका, वेरी गुड। उसी बच्चे का नाम ले रहा हूं मैं, शिवम भाई बिल्कुल ठीक है आपका। जो बच्चा डी फॉर Dharmender Dagar जवाब दे रहा है मैं उसी का नाम पढ़ रहा हूं। रामू सिंह बिल्कुल ठीक है। चलो भाई अंजलि शर्मा बड़े नेक्स्ट।
चलो भाई नेक्स्ट क्वेश्चन पे। एक बल्लेबाज ने छियानवे रन बनाए जिसमें दो चौके छह छक्के शामिल हैं। एक बात बताओ, विकेटों के बीच दौड़कर उसने कुल कितना स्कोर प्रतिशत बनाया? आप सब कहोगे गुरुदेव दो चौके, भाई दो चौके से कितने रन हो गए सर? आठ रन। आठ रन तो चौके से, छह छक्के, एक छक्के से छह रन आते तो छह छह छत्तीस, तो भाई छत्तीस और आठ चवालीस, छियानवे में से कितने में से? छियानवे में से चवालीस रन उसने बना दिए चौके और छक्के से। तो भाई विकेटों के बीच में दौड़कर कितने लिए सर? बावन रन। विकेटों के बीच में दौड़कर लिए बावन रन, कितने में से लिए सर? छियानवे में से। प्रतिशत हटाने के लिए बटे सौ और लगाने के लिए गुणा सौ प्रतिशत, कटता तो काट दो भाई। आप बोलोगे सर काट तो देंगे हम, काटो। दो दूनी चार, दो छिका बारह, दो चौका आठ, दो आठे सोलह। अब सर दो से काटा तेरह, दो से काटा चौबीस, चार छिका चौबीस, चार से काटा पच्चीस। अब बताओ पच्चीस गुणा तेरह बटे छह, पच्चीस तिया पिचहत्तर, पच्चीस तिया पिचहत्तर सात, पच्चीस एकम पच्चीस और सात बत्तीस, बटा कितना है छह प्रतिशत, छह पांचे तीस, कितना बचा दो पांच छह चौका चौबीस, तो चौवन point something B is the correct answer. खत्म हो गया भाई क्वेश्चन यहीं पर। बी फोर बहुत अच्छा क्वेश्चन, बिल्कुल ठीक है भाई। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं, ज्यादा समय ना लगाते हुए, क्योंकि तीन घंटे में कंप्लीट कराने का वादा किया तो कराकर ही तो जाना पड़ेगा ना भाई। देखो नेक्स्ट क्वेश्चन सभी बच्चे, क्या कहा आपके क्वेश्चन में? SSC GD ने 10 जनवरी 2023 को सेकंड शिफ्ट में पूछ लिया था। अब देख लीजिए ध्यान से, अब की बार पूछ लिया जाए तो छोड़कर मत आना बस, ठीक है। आग लगा दिया मैंने। चलो भाई भारतीय सेना पावर। संख्या 350 में 20% की वृद्धि की जाती है और फिर 25% की कमी की जाती है। इस प्रकार बनने वाली नई संख्या ज्ञात कीजिए। सुनना ध्यान से, साढ़े तीन सौ रुपए, भाई रुपए लिख लिए मैंने आपको कुछ समझाने के लिए, क्या कि जो मैं ये शर्ट पहने हुआ हूं ना, ये जैकेट, ये स्वेट्स, कुछ भी बोल लो आप, इसका रेट था साढ़े तीन सौ रुपए। क्या प्राइस था? साढ़े तीन सौ। बीस प्रतिशत की वृद्धि हो जाए तो भाई जो रेट था वो कितना हो जाएगा सर? जो भी कीमत थी अपने आप में हंड्रेड परसेंट जो कीमत थी वो एक सौ बीस परसेंट हो जाएगी। एक सौ बीस परसेंट का मतलब गुरुदेव एक सौ बीस बटा सौ। अगर बीस परसेंट बढ़ेगा तो ओरिजिनल जो भी मान था उसका एक सौ बीस परसेंट हो जाएगा। अब ये बढ़ा हुआ मान है, अब फिर से पच्चीस परसेंट की कमी आ जाएगी, तो जो टोटल कीमत है उसका कितना परसेंट हो जाएगा सर? पिचहत्तर परसेंट हो जाएगा। बस भाई ये सोल्व करना, अगर बढ़ा तो क्या आएगा?
कन्हैया लाल बेनीवाल बेस्ट कंटेंट, बस पढ़ के वादा पूरा कर दीजिए जो वादा मैंने आपसे मांगा। साढ़े तीन सौ में बीस परसेंट, बीस परसेंट बटा एक सौ बीस बटा सौ हो गया, फिर पच्चीस परसेंट कम होने का मतलब पिचहत्तर बटा सौ हो गया। अब देखो बढ़े तो जोड़ दो, घटे तो घटा दो, बात खत्म। एक जीरो से एक जीरो, एक जीरो से एक जीरो, पच्चीस तिया पिचहत्तर, पच्चीस चौका सौ, चार एकम चार, चार तिया बारह, भाई तीन तिया नौ, नौ गुणा पैंतीस, पांच नीमा पैंतालीस, पांच है क्या किसी के पीछे? बस भाई यही आ गया answer. D for Dharmendra Dagar sir पूरा करने की जरूरत नहीं, लेकिन आप फिर भी करोगे मुझे पता है। नौ पांच पैंतालीस हासिल चार, नौ तिया सत्ताईस और चार सर इकतीस। लीजिए भाई आपका आंसर आएगा D for Dharmender Dagar sir, बिल्कुल ठीक है। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। चलो भाई सभी बच्चों को राम राम। चलो भाई नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं, ठीक है। अब अगले क्वेश्चन में क्या कहा कि एक वस्तु के मूल्य में पांच प्रतिशत और पांच प्रतिशत की लगातार दो वृद्धि एक एकल मूल्य वृद्धि के बराबर होगी। आप बोलोगे सर ये कैसे करना होगा? कोई भी वस्तु था उसका मूल्य पांच परसेंट और फिर से पांच परसेंट बढ़ गया, तो भाई पांच प्रतिशत का मतलब बताओ क्या होता है? सर पांच प्रतिशत का मतलब होता है प्रतिशत हटेगा बटे सौ, पांच प्रतिशत का मतलब एक बटा बीस, तो पहली बार होगा सर बीस से इक्कीस, फिर से बढ़ेगा तो सर बीस से इक्कीस। कुछ भी नहीं करना, बस इतना सा दिमाग था। घटे तो बीस से उन्नीस और बढ़े तो बीस से इक्कीस। अब दो बार था पांच पांच परसेंट तो दोनों बार कर दिया हमने। अब इनकी गुणा करनी, बीस गुना बीस चार सौ, इक्कीस गुना इक्कीस सर चार सौ इकतालीस। अरे पच्चीस तक तो अपने स्क्वायर क्यूब घन वर्ग वगैरह याद कर लेना। मैथ की अगर कैलकुलेशन बनानी है तो कितने की वृद्धि हो गई भाई? चार सौ से चार सौ इकतालीस हुआ तो गुरुदेव इकतालीस की कितने से हुई सर? चार सौ से। प्रतिशत हटाने के लिए बटे सौ और लगाने के लिए गुणा सौ प्रतिशत कटता हो तो काटो सर, दो जीरो से दो जीरो, चार एकम चार, अब चार एकम ना जाने की जीरो दो पांच, यही आएगा या नहीं आएगा? आप बोलोगे जी सर। तो आंसर क्या आ जाएगा भाई? A is the correct answer. देखो फटाफट, चलो भाई चले आगे, क्लियर आप सबका? और मैंने SSC GD के लिए दो बुक बता दिया आप लोगों को, विक्रमजीत सर की रीजनिंग SSC GD वॉरियर के नाम से और आदित्य रंजन सर की SSC GD की वॉरियर के नाम से। दोनों SSC GD वॉरियर है, एक मैथ दूसरी रीजनिंग। ठीक है भाई, हाँ सक्सेसिव से भी कर सकते हो भाई। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ देखो। अब नेक्स्ट क्वेश्चन भी सेम टू सेम इसी कंसेप्ट का और इसी टाइप का है, तो आप लोग कर सकते हो या कराने की आवश्यकता है। चलो मैं करा देता हूं। पांच परसेंट का मतलब क्या होगा सर? एक बटा बीस, तो पहले होगी वो बीस से इक्कीस, क्योंकि बड़ी है। एक कार की कीमत क्रमशः पांच प्रतिशत, दस प्रतिशत, बीस प्रतिशत बढ़ जाती है। और मैं आपको वही कंसेप्ट सिखा रहा हूं जो पेपर में आप फटाफट कर पाओगे। सच्चाई है, क्वेश्चन को देखो कि किससे जल्दी कर सकते हैं, वही अपना लो आप। अब देखो आगे सर फिर कितने की हुई? सर फिर हुई दस परसेंट की वृद्धि, तो दस से हो गया ग्यारह, फिर बीस परसेंट की तो पांच से हो गया गुरुदेव छह। लीजिए भाई, बस कटता हो तो काट दो, नहीं तो कर दो। सर तीन और काटा तो सर दस, ये आ जाएगा पांच सौ। ये सर ग्यारह तिया या इक्कीस तिया तिरसठ कर लो, तो तिरसठ तिरसठ करोगे तो छह नौ तीन। कितना बढ़ा भाई? सर एक सौ तिरानवे। कितने से बढ़ा? सक्सेसिव भी बताऊंगा, पेशेंस रख लेना। पांच सौ से प्रतिशत हटाने के लिए बटे सौ, लगाने के लिए गुणा सौ प्रतिशत। अब देखो दो जीरो से दो जीरो, पांच एकम पांच, पांच तिया पंद्रह, चार तीन पांच आठ, अड़तीस पॉइंट समथिंग। अरे सही बटे में तो बी is the correct answer. अब देखो कुछ बच्चे चाहते होंगे सर सक्सेसिव भी तो बता दिया जाए, तो सक्सेसिव भी देख लीजिए भाई, फटाफट देख लीजिए कि पांच परसेंट बढ़ा पहले, ठीक है। अब जो कीमत बढ़ गई इस मार्कर की पांच परसेंट बढ़ गई कीमत, कितनी बढ़ गई? पांच परसेंट। अब पहले सौ का था तो एक सौ पांच हो चुका है ना, अब फिर से पांच परसेंट बढ़ेगी तो सौ की तो बढ़ेगी, लेकिन जो पांच बढ़ चुका उसकी भी बढ़ेगी ना। बस यही बात समझाना चाहता था कि पांच प्लस पांच, पहली बार पांच बढ़ गई, फिर पांच, लेकिन दूसरा ये पांच बढ़ा, ये पांच का भी पांच परसेंट होगा तो पांच का पांच परसेंट आएगा सर, पांच गुणा पांच बटे सौ, पांच पांच पच्चीस, तो क्या हो जाएगा ये पांच और पांच दस, और ये पच्चीस बटा सौ का मतलब दो पांच। क्लियर है क्या सभी बच्चों को? अरे ये वाला concept x plus y plus X Y by hundred, ये वाला सक्सेसिव, ये बच्चे पूछना चाहते थे, कमेंट आ रहे थे तो मैंने बता दिया आप सबको। ठीक है भाई, चलो नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। इसमें भी लगा सकते हो, पहले दो पर लगेगा, फिर दो का एक इकट्ठा आ जाएगा, फिर तीसरे के साथ लगेगा। चलो भाई आगे देखो, एक संख्या में आठ प्रतिशत की वृद्धि की जाती है, फिर से बढ़ी हुई संख्या में आठ प्रतिशत की कमी की जाती है, तो आप लोग कर सकते हो या कराने की आवश्यकता है? फटाफट जवाब दे दो बस। तो भाई क्या आ जाएगा? आठ बढ़ी आठ घटी, सर आठ आठ चौसठ, जीरो पॉइंट छह चार अगर सक्सेसिव से कर रहे हो तो ये वाला आ जाएगा भाई। लेकिन देखो कैसे हुआ, आठ परसेंट बढ़ गई, प्लस का आठ, फिर माइनस का आठ, फिर प्लस माइनस माइनस आठ का आठ परसेंट निकालोगे, क्या आएगा सर? ये तो कट गया, माइनस का आएगा तो आठ आठ चौसठ बटे तो जीरो पॉइंट छह चार, माइनस का मतलब डिक्रीज होता है। अब आप पूरा सोल्व करोगे तो आठ परसेंट का मतलब होता है आठ बटा सौ, चार दो टी आठ, चार से करा तो पच्चीस। क्लियर है सभी बच्चों का? अगर वृद्धि हुई तो हो जाएगा ये सर पच्चीस से सत्ताईस, कमी होगी तो सर पच्चीस से तेईस। अब इनकी गुणा कर लेना, आप सोल्व कर लेना, सेम आंसर आ जाएगा आप सबका। क्लियर है क्या भाई? सोहिब मलिक बोल रहे हैं जीएस में दस से ज्यादा स्कोर करना मुश्किल है, लेकिन मैथ में बीस के बीस हो सकते हैं, ध्यान रखो। सच्चाई है भाई, इसीलिए ये मेहनत करके कंटेंट देने लगा हूं आप लोगों को, मेहनत आप लोगों को करके दिखानी है। चलो भाई नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ, आप सब कर सकते हो या नहीं फटाफट बताओ। बीस की वृद्धि बीस की कमी, सर चार परसेंट की कमी आ जाएगा। C is the correct answer. अरे सक्सेसिव लगाओगे तो बीस परसेंट की वृद्धि हुई, बीस परसेंट की कमी, तो बीस से बीस गया तो बीस का बीस परसेंट क्या आएगा सर चार। एक बार बढ़ा एक बार घटा तो घटा आता है हमेशा, तो क्या आ गया चार परसेंट की। लेकिन आपको फुल कंसेप्ट सीखना है तो सीख लीजिए। बीस परसेंट का मतलब होता है एक बटा पांच, अगर एक बार होगा पांच से छह तो दोबारा होगा पांच से चार। तो मुझे ये बताओ पहले पच्चीस था तो बाद में हो गया चौबीस, कितने की कमी हुई सर एक की, कितने से हुई सर पच्चीस से। प्रतिशत हटाने के लिए बटे सौ लगाने के लिए गुरुदेव गुणा सौ प्रतिशत, पच्चीस एकम पच्चीस, पच्चीस चौका चार परसेंट, सर पच्चीस से चौबीस हुआ तो कमी। और मैंने डायरेक्ट भी बता दिया था बिना सोल्व करे, जो आपको बेस्ट लगे वो अपनाओ। सच्चाई बताना, क्या टू एक्स की स्पीड करने की आवश्यकता पड़ेगी आप सबको? देख लीजिए फटाफट, फिर नेक्स्ट क्वेश्चन देता हूं और उस क्वेश्चन के लिए मैं आपको तीस सेकंड का समय देना चाहता हूं, क्योंकि इतना समय हो गया तो एक क्वेश्चन की तो उम्मीद लगा सकता हूं ना कि आप सब कर सकते हो। देखो भाई ये क्वेश्चन करके दिखाओ सभी बच्चे, दस सेकंड ज्यादा दे दी गई भाई, अब हटा देना चाहिए समय आप लोगों का, है ना। फटाफट बताओ क्लियर है क्या इतना? और जिन विद्यार्थियों ने अभी तक लाइक नहीं किया फटाफट लाइक करो और दो हजार पे ये टारगेट कंप्लीट करो। भी आएगा बिल्कुल ठीक है भाई आप सबका। तो इस टाइप के क्वेश्चन मेरे अकॉर्डिंग आप कर सकते हो सभी बच्चे, मेरे अकॉर्डिंग ये टाइप आप सब कर सकते हो, मैं सिखा चुका हूं बड़े बेहतरीन तरीके से दोनों मेथड, रेशियो मेथड भी और सक्सेसिव भी। अब एक बार तीस प्रतिशत की वृद्धि हुई, फिर तीस प्रतिशत की कमी हुई, तो ये आप लोगों के लिए रहेगा होमवर्क। बाद में कमेंट सेक्शन के अंदर आप मुझे कमेंट कर देना इसका, समझ गए सभी बच्चे। अब नेक्स्ट क्वेश्चन, किसी धनराशि में पंद्रह प्रतिशत घटाने के बाद शेष से पुनः पच्चीस प्रतिशत घटाने पर भाई तैंतालीस सौ पैंतीस रुपए बचते तो वास्तविक मूल्य ज्ञात कीजिए। समझना ध्यान से, प्यार से समझाऊंगा, ध्यान से देख लेना, समझ गए? किसी धनराशि से कितना घटा दिया भाई? पंद्रह प्रतिशत। कोई धनराशि एक्स थी, अगर पंद्रह प्रतिशत घटा दिया जाएगा, भाई मेरे पास ये पानी का भरा हुआ गिलास है, हंड्रेड परसेंट पानी है, अगर पंद्रह प्रतिशत घटा दिया जाएगा, निकाल दिया जाएगा, तो टोटल का कितना परसेंट बचेगा सर? पिचासी परसेंट। तो टोटल का कितना बचेगा भाई? आप सब कहोगे गुरुदेव पिचासी परसेंट बचेगा। आगे देखो, शेषफल से पुनः पच्चीस प्रतिशत घटाने पर, अब ये बचा हुआ था बेचारा, कितना बचा हुआ था? ये पिचासी परसेंट। अब जो ये पानी बचा हुआ है ना, ये कह दिया अब इसका भी पच्चीस प्रतिशत और घटा दो, तो अब जो बचा हुआ है उसका पच्चीस परसेंट घटाया जाएगा तो कितना हो जाएगा भाई? आप सब कहोगे सर पिचहत्तर परसेंट। कितना हो जाएगा? आप सब कहोगे सर पिचहत्तर परसेंट। तो ये दो बार घटाने के बाद आपका एक्चुअल बचा कितना रुपए सर? चार तीन तीन पांच। तो बताओ वास्तविक मूल्य क्या था? एक्स की वैल्यू बतानी है। तो आप सब कहोगे सर काटेंगे, पच्चीस या पिचहत्तर, पच्चीस सौ का सौ, और भी कटता है क्या सर? काट दो।
आ गई भाई आवाज परफेक्टली? कहाँ गया मार्कर भाई? देखो काट देते हैं इसे, सत्रह से काटोगे तो सत्रह आठे सत्रह पांच पिचासी, बीस गुणा चार अस्सी, तो पिचासी गुणा अस्सी। माफी चाहूंगा भाई आवाज चली गई थी, बैटरी डेड हो गई थी। अब इनकी गुणा करनी sir zero as it is, आठ पांच चालीस कितना सर चार, आठ आठ चौसठ और चार सर अड़सठ, एक्स की वैल्यू आ जाएगी सर अड़सठ सौ। B is the correct answer. बताएं भाई सभी बच्चे क्लियर है क्या सबके सब विद्यार्थियों का? फिर नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। खुशी जागना धर्मेंद्र सर आप महान हो, धन्यवाद गुड़िया, आपके माता पिता महान है जिन्होंने आपको जन्म दिया भाई, मैं कोई महान नहीं हूँ, समझ गए सभी बच्चे। अब देखो भाई, एक ट्रक का मूल्य से सत्रह प्रतिशत कम किया गया, एक ट्रक का मूल्य जो मूल्य था ना उससे सत्रह प्रतिशत कम कर दिया गया, और अब इसका मूल्य तैतीस लाख बत्तीस हजार नौ सौ अड़तालीस रुपए रह गया, तो इसका मूल मूल्य क्या था? कर सकते हो या नहीं कर सकते? ये तो अब आसान सा लगना शुरू हो गया होगा आप सबको, क्योंकि इतना समय हो गया समझाते हुए। तो ये क्वेश्चन आप लोगों के लिए होमवर्क कुछ नहीं है, सत्रह परसेंट कम हुआ तो तिरासी परसेंट बराबर तैतीस लाख बत्तीस हजार नौ सौ अड़तालीस के रख देना। अरे तिरासी परसेंट रख देना किसके बराबर सर? तैतीस लाख बत्तीस हजार नौ सौ अड़तालीस के। काटना एक प्रतिशत आएगा, फिर उसकी सौ से गुणा कर देना, सौ प्रतिशत आ जाएगा। क्लियर है आप सभी का? बच्चे जवाब दे रहे हैं बी, लेकिन आप सब अपने आप करके देखना, कुछ सी दे रहे हैं कुछ बी दे रहे हैं, या आप अपने आप सोल्व करोगे सबसे बेस्ट। आप बोलोगे सर यूनिट डिजिट से हो सकता है क्या? हाँ भाई हो सकता है। तीन से कितने पे जा रहा है सर? छह पे, तो लास्ट का आएगा छह। देखो तीन से अठारह होता है ना, तीन सी का अठारह, तो यूनिट डिजिट से कर रहा हूं तो लास्ट का आएगा छह। एक परसेंट लास्ट का इकाई का अंक छह, तो सौ परसेंट के लिए लास्ट में आ जाएगा छह सौ, तो छह सौ किसके लास्ट में सर? सी के, तो आंसर होगा C is the correct answer. पूरा पेपर में काटने की आवश्यकता नहीं है, लेकिन मैं आप लोगों को कुछ क्वेश्चन होमवर्क के लिए लेकर आया हूं, वो देना चाहता हूं ताकि आपकी कैलकुलेशन स्पीड बढ़े, तो आप करने का प्रयास जरूर किया करें मेरे भाई, समझ गए सभी बच्चे? चलो भाई नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। आप सब कहोगे सर ये तो आसान सा लग रहा है हमें, फिर क्या दिक्कत है? यदि ए की आय बी की आय से चालीस प्रतिशत अधिक है, ए है ना जो ए, एक तो है आपका बी और दूसरा है आपका ए। अब एक बात बताओ, जो ए की आय है वो बी की आय से कितनी अधिक है? सर ए की आय बी की आय से 40% अधिक है। बी की अगर 100 है तो ए की है गुरुदेव 140। कितनी है? 140। आ गई ना दोनों की? आप बोलोगे हाँ सर। बी ए से कितना प्रतिशत कम है? बी कितना कम है भाई? आप बोलोगे सर बी तो कम है 40। कितने से? सर 140 से। अरे 140 से 40 कम हुआ तभी तो 100 हुआ, 100 से 40 कम होता तो 60 नहीं हो जाता। तो ए की 140 बी की 100, तो बी ए से कितना प्रतिशत कम है? बी कितना कम है? 40। कितने से? सर 140 से। प्रतिशत हटाने के लिए बटे 100 और लगाने के लिए गुणा 100 प्रतिशत, 0 से 0, 2 से काटा 7, तो 200 बटा सात परसेंट आंसर आएगा। भाग करोगे तो सात दूनी चौदह, छह जीरो सात आठ के छप्पन, क्या बचा 28 सही चार बटा सात है क्या option? Sir D four Dharmender Dagar sir फिर से आ गया। क्लियर है क्या भाई? जिन विद्वान बच्चों ने अभी तक सेशन को लाइक नहीं किया फटाफट सेशन को लाइक कर दीजिए, या मुझे भी वैसे ही करना पड़ेगा कि महाकाल की कसम जब तक आप 10,000 बच्चे लाइक नहीं करेंगे तब तक नेक्स्ट क्वेश्चन नहीं होगा। वो ड्रामे नहीं आते भाई। मैं हमेशा ये बोलता हूं क्लास के अंत में कि आपको अच्छा लगे तो सेशन लाइक करना, लेकिन मुझे पता है कि 101% अच्छा लगेगा और लग रहा है, क्योंकि ये करीम कंटेंट आपको कहीं नहीं दिख सकता जो मेहनत आप लोगों के लिए कर कर लेकर आया हूं। गर्दन में आज तक आराम नहीं हुआ है, लेकिन आपने जो प्यार दिखाया उससे इतना डबल पॉजिटिव एनर्जी के साथ वर्क करने को, मेहनत करने को मन करता है कि यार जब बच्चे इतनी मेहनत कर रहे हैं तो मैं भी तो कर सकता हूं इनके साथ, मैं भी तो इनसे डबल कर सकता हूं। जब इनके लिए जीवन न्योछावर कर दिया, अरे आप लोगों के लिए ही तो कर रखा है। सुबह 8 से लेकर रात को साढ़े साढ़े ग्यारह बजे तक क्लासें होती है, फैमिली के साथ बातें नहीं होती 2 मिनट से ज्यादा, 5 मिनट से ज्यादा आप लोगों के साथ होती है। दर्द आप लोगों को बताया जाता है कि आज गर्दन में दर्द है, आज इस प्रकार से, हंसी मजाक आप लोगों के साथ, प्यार आप लोगों के साथ, पूरे दिन पढ़ाना, बचे हुए टाइम में कंटेंट पे काम करना, मानते हो ना? तो आप ही परिवार हो मेरे लिए तो भाई, और सब टीचर्स के लिए आप परिवार हो, समझ गए? I like you sir जी भाई। चलो भाई धन्यवाद। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। देवराज यादव, ऐसी मस्ती का क्या करोगे, ऐसे सर का क्या करोगे? पढ़ाते कम में मस्ती ज्यादा करते, क्या फायदा? वो जीवन के साथ खिलवाड़ करते, बच्चे को चाहिए एंटरटेनमेंट। अरे बेवकूफ भाइयों समझो एक बात को, एंटरटेनमेंट नहीं चाहिए हमें लाइफ में, हमें चाहिए कामयाबी। कामयाबी मिल गई तो लाइफ में एंटरटेनमेंट, एंटरटेनमेंट एंड एंटरटेनमेंट ही होगा, समझ गए? चलो नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं भाई। अब देखना ध्यान से, अगले टाइप का क्वेश्चन आ चुका है आप लोगों के सामने। SSC GD ने 24 जनवरी 2023 को पूछा था फर्स्ट शिफ्ट में, ठीक है भाई। किसी वस्तु के मूल्य में 10% की कमी हुई, प्राइस, अब जो आपका ये मार्कर है ना, इस मार्कर के मूल्य में 10% की कमी हुई। 10% का मतलब होगा 1/10। 10% का मतलब क्या होगा भाई? 1/10। मूल्य हो गया सर 10 से 9। तो आप मुझे इस बात का जवाब दो, लेकिन वस्तु की दैनिक बिक्री में 20% की वृद्धि, जो सेलिंग है ना, कि पहले ये मार्कर 10 का आता था, आज आने लग गया 9 का, कीमत डाउन हो गई, बिक्री 20% बढ़ी। 20% का मतलब होता है 1/5। अगर पहले 5 मार्कर बिकते थे तो आज बिकने लग गए 6। अब क्वेश्चन में पूछा क्या, दैनिक बिक्री प्राप्तियों पर शुद्ध प्रभाव क्या है? भाई एक बात बताओ, टोटल हमारे पास जो बिक्री होती थी, इनकम पहले कितनी आती थी सर? 10 का बिकता था और 5 बिकते थे, तो 10 5 50 रुपए हमारी पॉकेट में आते थे। आज 9 का बिकता और 6 बिक जाते हैं, तो सर आज 54 रुपए आते हैं पॉकेट में। तो भाई 50 से 54 हुई सेलिंग, 50 से 54, पहले 50 रुपए आते थे, आज 54 आने लग गए। कितने ज्यादा आने लगे भाई? 4। कितने से सर? 50 से। प्रतिशत हटाने के लिए बटे सौ लगाने के लिए गुणा 100%, 50 से काटा 2, 4 दूनी 8। प्रतिशत वृद्धि या कमी? सर 50 से 54 हुआ तो वृद्धि, increase 8%। A is the correct answer. Very good भाई। चलो भाई आगे नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। चलो भाई सिर्फ 8 लाइक की कमी है, फटाफट कर दीजिए और फिर 2000 का आंकड़ा पूरा हो जाएगा। फिर नेक्स्ट टारगेट, जैसे देखो सबके अंदर एक भूख होनी चाहिए सीखने की। आप प्रतिशत कर रहे हो, भूख होनी चाहिए, बस अगली टाइप और सीखनी है। अब प्रतिशत सीख लिया, प्रॉफिट लॉस और सीखना है, अब मैथ और सीखना है, फिर रीजनिंग और करना है, फिर जीएस और करना है। तो इसी प्रकार से भूख बढ़ाते जाओ। जैसे पहले कहा मैंने 1000 लाइक का, फिर कहा मैंने 2000 लाइक का, अब मैं 3000 लाइक के लिए बोल दूंगा, समझे ना। बहुत अच्छी बात है भाई प्रिंस, एक अच्छे गुरु के अच्छे ही बच्चे होते हैं। नीता के वेतन में पहले 13% की वृद्धि की जाती है और पुनः 13% की कमी कर दी जाती, तो उसके वेतन में कितने प्रतिशत का परिवर्तन होगा? तो 13 13 सर 1.69 की कमी होगी। लो भाई सक्सेसिव लगा दिया, क्वेश्चन खत्म हो गया। ठीक है, सक्सेसिव लगा दिया और क्वेश्चन खत्म हो गया यहीं पे। अब देखिए एक तरीका तो ये भी होता है कि पहले 100 था, फिर 13% की वृद्धि हुई तो 113 हो गया, अब उसका फिर से 13% बढ़ा या घटा, पहले बढ़ा फिर कम हुआ, तो 113 का 13% निकाल लो, सर तेरह तिया उनतालीस, तेरह एकम तेरह और तीन, सर सोलह, तेरह एकम तेरह और एक चौदह बटे सर चौदह पॉइंट ये तो कम में जाएगा ना, देखो सौ से कम नहीं हो जाएगा। हाँ सर सौ से कम, क्योंकि एक सौ तेरह है, चौदह ही कम होगा तो निन्यानवे, निन्यानवे में से और भी तो अठानवे पॉइंट समथिंग तो आपका आंसर आएगा ये। एक आप कर सकते हो रेशियो से कि सौ से एक सौ तेरह हुआ, सौ से हुआ फिर सतासी, लेकिन ये भी लॉन्ग मेथड, ये भी लॉन्ग मेथड। अब सक्सेसिव लगाओ तो एक बार तेरह बढ़ा, एक बार तेरह घटा तो कोई फर्क नहीं, लेकिन एक बार बढ़ा एक बार घटा तो घटा लेस होगा। कितना सर? तेरह का तेरह परसेंट निकाल दो, खेल खत्म। तेरह गुना तेरह करोगे तो वन सिक्सटी नाइन अपॉन में हंड्रेड आएगा, तो दो के बाद पॉइंट और इतना ही प्रतिशत है, तो B is the correct answer. Clear है क्या भाई आप सभी बच्चों का? चलो आगे बढ़ते हैं। कहाँ गया भाई टेलीग्राम था, एक सेकंड रुकना भाई, एक सेकंड का समय देना भाई, टेलीग्राम वेब था। अरे खुल जा फटाफट भाई, ये क्या हो गया? फोटो। हम्म भाई देख लीजिए, फिर से ध्यान दिला रहा हूं आप लोगों के लिए, ठीक है। रीजनिंग की सबसे best book reasoning GD warrior के नाम से विक्रमजीत सर के आने वाले तीन से चार दिन के बाद आपकी मार्केट में होगी, ठीक है। हाँ सीट भी मिलेगी भाई रीजनिंग की SSC GD warrior Vikramjit sir की। दूसरी बुक और सुन लीजिए मैथ की आप लोगों की, खुल जा भाई, मैथ SSC GD वॉरियर के नाम से देख लीजिए। दूसरी मैथ की SSC GD वॉरियर के नाम से, देखो एक है आपकी मैथ SSC GD वॉरियर, दूसरी है रीजनिंग SSC GD वॉरियर। एक आपके मैथ्स के विजार्ड साहब बोले और दूसरे रीजनिंग के गुरु बोले जाए, ठीक है। तो इनसे बेहतरीन बुक आपको SSC GD की इस मार्केट में तो मिलेगी नहीं, ये पर्सनली सजेशन है मेरा आप लोगों के लिए, ठीक है। हाँ भाई, maths SSC GD warrior Aditya sir, और दूसरी रीजनिंग की वो किन की सर? रीजनिंग गुरु की, और क्या नाम है उनका सर? विक्रमजीत सर। नाम ही काफी है कि रीजनिंग गुरु के नाम से ही इतना पहचान है कि हाँ बुक के बारे में आप लोगों को इतना बताने की आवश्यकता नहीं, लेकिन बस एक ये सूचना देनी थी कि आने वाले तीन से चार दिन में ये बुक आप लोगों के बीच हो जाएगी। रीजनिंग प्लस मैथ अलग अलग कम से कम पेजों की बुक होगी और ज्यादा से ज्यादा क्वालिटी दी जाएगी, समझ गए? चलो भाई नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं। अब क्लियर है सभी बच्चों का? अब ऐसे क्वेश्चन सभी बच्चे उड़ा सकते हैं मेरे अकॉर्डिंग, उड़ा सकते हो या नहीं उड़ा सकते? फटाफट देखो नेक्स्ट क्वेश्चन को। ग्रेट हंड्रेड स्माइली भाई टीचर पे डिपेंड करता है, पढ़ाने वाला टीचर अच्छा यूट्यूब पे भी अच्छा कंटेंट दे सकता है, ठीक है। हाँ भाई बिल्कुल प्रिंस। चलो आगे, एक स्कूटर की कीमत बीस प्रतिशत की कमी की गई और अब इसकी कीमत बहत्तर हजार रुपए है, तो इसकी मूल कीमत क्या थी? अब सुनना सर, बीस प्रतिशत की कमी कर दी स्कूटर की कीमत में, तो स्कूटर की कीमत रही कितनी सर? अस्सी परसेंट। और स्कूटर की कीमत रही कितनी भाई? आप सब कहोगे सर बहत्तर हजार। अगर स्कूटर की अस्सी प्रतिशत कीमत बहत्तर हजार के बराबर है तो मूल कीमत तो हंड्रेड परसेंट होती है ना। आप बोलोगे जी सर, एक जीरो से एक जीरो, आठ एक कम आठ, आठ नीमा बहत्तर, और कितनी जीरो सर? दो जीरो। अगर अस्सी परसेंट बहत्तर हजार के तो एक परसेंट नौ सौ के और सौ परसेंट गुरुदेव नब्बे हजार के बराबर। A is the correct answer. और किस पेपर में आया सर? आपके SSC GD पर ही आया। बृजमोहन राठौर एप्लीकेशन पर रात को नौ बजे भाई, समझ गए भाई? क्लियर है आप सभी का? बढ़ू नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ, लीजिए अगला एक और प्यारा सा क्वेश्चन भाई कि आलू का प्रति किलोग्राम मूल्य अठारह रुपए से बढ़कर पच्चीस रुपए हो जाता है, तो आलू के उपयोग में कितने प्रतिशत की कमी की जाए ताकि व्यय में वृद्धि ना हो? भाई प्राइस हो गया, पहले था अठारह, अब हो गया पच्चीस, तो क्वांटिटी सर क्वांटिटी प्राइस की अपोजिट होती है, क्यों होती है बताता हूं रीजन। अब सुनना एक बात बताओ मुझे, आलू आते थे सस्ते तो हम ज्यादा खरीद पाते थे, आलू हो गए महंगे तो हम कम खरीद पाएंगे, हाँ या ना? सच सच बताओ। आलू आते थे सस्ते तो हम ज्यादा खरीद पाते थे, महंगे हो गए तो हम कम खरीदने लग गए। अब देखो आगे सर, अगर प्राइस हुआ अठारह से पच्चीस तो क्वांटिटी इसी का उलट कर लिख देते हैं, सस्ते थे ज्यादा लाते थे, महंगे हो गए कम लाने लग गए। ये मूल्य था, ये खपत थी। अठारह रुपए के आलू आते थे एक किलोग्राम, तब हम पच्चीस किलोग्राम ले आते थे एक बार में ही। आज आलू हो गए पच्चीस रुपए किलोग्राम, तो आज हम कम लाने लग गए भाई। अब बताओ खपत में कितने की कमी करनी पड़ी? सर 25 से 18 हो गई, खपत कमी करनी पड़ी गुरुदेव 7 की। कितने से? 25 से। प्रतिशत हटाने के लिए बटे सौ और लगाने के लिए सर गुणा 100 प्रतिशत, पच्चीस एकम पच्चीस चौका सात चौका अट्ठाईस परसेंट। देख लीजिए भाई ध्यान से, 28% इज द करेक्ट आंसर। फटाफट देखें और मुझे जवाब दो, क्लियर है क्या आप सभी का? फिर बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। हाँ भाई D for Dharmender Dagar sir, बिल्कुल ठीक है आप सबका। चलो अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। एक संख्या के मान में 5% की वृद्धि और उसी संख्या के मान में 15% की कमी होने के बीच का अंतर मूल संख्या क्या है? अब ये क्वेश्चन उड़ा सकते हो आप चुटकियों में, चुटकियों में, इतना समय हो गया सिखाते हुए। जिस बच्चे ने निरंतरता के साथ क्लास पढ़ी, कंसिस्टेंसी के साथ, कंटिन्यूटी के साथ, जो शुरुआत से लेकर और अभी तक लगा हुआ है, अब वो इन क्वेश्चनों को उड़ा सकता है, जो भी पीवाईक्यू क्वेश्चन है, क्योंकि प्रतिशत का वो बेस मजबूत मैंने कर दिया आप लोगों का। अब देखो भाई ध्यान से, एक संख्या के मान में 5% की वृद्धि तो वो संख्या क्या हो जाएगी सर? 105%। अगर कोई संख्या अपने आप में 100% होती है, 5% की वृद्धि होगी तो 105% होगी, और उसी संख्या के मान में 25% की कमी तो वो संख्या 100% की बजाय फिर 75% की हो जाएगी। अब एक बात बताओ छोटी सी, आप बोलोगे क्या गुरुदेव, टोटल कितने का डिफरेंस? सर 30% का डिफरेंस। कितने प्रतिशत का? 105 में से 75 जाएगा तो सर 30% का, लेकिन डिफरेंस है कितने का? सर 9 का। अगर हमारा 30% 9 के बराबर है तो हमारा 1% कितने के बराबर होगा गुरुदेव? 9/30 के बराबर होगा। गुरुदेव ये तो आ गया, अब ये बताओ मूल संख्या बतानी, तो मूल संख्या तो अपने आप में 100% होती है, तो 100% क्या होगा सर? 1% नौ बटे तीस के, तो 100% निकालने के लिए गुणा 100, एक जीरो से एक जीरो, तीन से काटा तीन, तीन गुणा दस क्या आ जाएगा सर? 30। A is the correct answer. देख लीजिए भाई एक बार सभी बच्चे और मुझे जवाब दीजिए, क्लियर है क्या आप सबका? फटाफट जवाब दीजिए। और कल आपका दोपहर में 2 बजे नेक्स्ट टॉपिक है आपका 20 दिन 20 मैराथन की सीरीज का प्रॉफिट एंड लॉस, जिससे 176 क्वेश्चन आपके एग्जाम में आए थे। और कल की क्लास में टोटल क्वेश्चन होंगे 80, 80 से 90 हो सकते हैं, ठीक है। अगर 80 से 90 है तो 80 मैं सिखा के जाऊंगा, 10 के आसपास आप लोगों के लिए होमवर्क दे के जाऊंगा जो आपको कमेंट में करने हैं। क्लियर है भाई सभी बच्चों का? ये क्वेश्चन देख लीजिए अच्छे से, 8 फरवरी 2023 को थर्ड शिफ्ट में पूछा गया। अब बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। एक मोबाइल की कीमत में पहले 5% 2% की कमी आती है, फिर उसके बाद 10 और 20% की वृद्धि आती है, तो पहले उनका कर लो, इनका कर लो और उसके बाद सोल्व कर दो। कर दोगे या नहीं? ये कमी वृद्धि के मैं सिखा चुका हूं। तो एक क्वेश्चन की मैं उम्मीद लगाता हूं कि सभी बच्चे इसे कमेंट बॉक्स में मुझे जरूर जवाब देंगे कि गुरुदेव हमारा ये आंसर आएगा, ये मैंने आप लोगों के लिए छोड़ दिया, ठीक है भाई।
नेक्स्ट क्वेश्चन भाई, सर ये भी हमारे लिए छोड़ोगे, पिचानवे हजार, पिचहत्तर हजार, चलो ये करो पहले। अब अगली टाइप आ चुकी है आप लोगों के सामने, अगली टाइप, ठीक है। देखो इस टाइप का एक बार मैं आपको एक क्वेश्चन सिखा देता हूं, ठीक है, एक सेकंड रुकना भाई बस। देखो ये क्वेश्चन पढ़ना, सेम टू सेम इसी टाइप के 20 के आसपास क्वेश्चन रिपीट कर दिए थे SSC GD ने 2023 के अंदर। पढ़ो एक बार क्या आएगा क्या नहीं। अब जिन बच्चों ने सेशन को लाइक नहीं किया फटाफट वो सेशन को लाइक कर दीजिए भाई। कि कोई व्यक्ति अपनी आय का 80% खर्च कर देता। आप एक बात बताओ, कल आप सब बच्चे जॉब लगोगे, हाँ सर इनकम आएगी, उस इनकम में से क्या तो करेंगे सर खर्चा, या करेंगे हम सेविंग। इनकम क्या होती है हिंदी में सर? हिंदी में इनकम को ही आय बोलते हैं, एक्सपेंडिचर को गुरुदेव खर्च बोलते हैं, और सेविंग को बोलते हैं सर बचत। क्लियर है सभी बच्चों का? आप बोलोगे हाँ सर क्लियर है। तो अब मुझे जवाब दीजिए सभी बच्चे भाई, आपके क्वेश्चन में कहा क्या? ये क्वेश्चन आपका बेस बना के देगा, ध्यान से देख लेना। देखो मैं 100 रुपए कमाता हूं, 80 खर्च देता हूं, बचेंगे कितने सर? 20। मैं 1000 रुपए कमाता हूं, 700 रुपए खर्च देता हूं, तो बचेंगे कितने सर? 300। मैं 5000 कमाता हूं, 4500 खर्च देता हूं, बचेंगे कितने सर? 500। बस अब यहां पे आ जाइए, इतने ही कमाता हूं भाई, एक वर्ष की कमाई है मेरी 5000 रुपए बस। समझ गए? देखो अब ध्यान से, अरे मैथ के टीचर है कुछ भी मान सकते हैं भाई, आप समझो ध्यान से कि कोई व्यक्ति अपनी आय का 80% खर्च कर देता है। किसी व्यक्ति की आय मान ली 100, 100 में से अगर 80% का खर्चा कर देगा, 100 में से 80 खर्च देगा तो बचेंगे कितने? गुरुदेव 20 बचेंगे। 100 में से अगर 80 खर्च देगा तो बचेंगे कितने सर? 20 बचेंगे। अब आगे देखना, अगर उसकी आय में 30% की वृद्धि हो जाए, अगर उसकी आय 100 की बजाय 30% बढ़ेगी तो 130 हो गई। अब आगे बढ़ना, और उसके खर्चे में भी 20% की वृद्धि हो जाए, खर्चा पहले 80 का था आज 20% बढ़ जाए, 80 का 20% सर प्रतिशत हटेगा तो बटे 100, एक जीरो से एक जीरो, एक से एक, आठ दो नहीं सोलह, सोलह बढ़ गया, कितना हो गया 96। अरे समझो क्या मतलब है, आपकी माताजी आपको 100 रुपए देती थी, आपकी आय हो गई 100, 80 रुपए की कोल्ड ड्रिंक लेकर आए, 20 रुपए बचा लिए ना बीच में। आज आपने कहा मां कोल्ड ड्रिंक महंगी आने लग गई, तो सुनो आपकी माँ बोली कितने ज्यादा दो, आप बोले तीस परसेंट ज्यादा दे दो, तो सौ की बजाय एक सौ तीस देना शुरू कर दिया। आप दुकान पर गए, आपने देखा कि सच्ची में कोल्ड ड्रिंक तो बीस परसेंट महँगी हो गई, तो अस्सी का बीस परसेंट निकाला आया सोलह, तो अस्सी से सोलह ज्यादा कितने की सर? छियानवे की। तो आज आपके पास एक सौ तीस है, छियानवे खर्च दिए तो बचेंगे कितने गुरुदेव? चौंतीस बचेंगे। तो सभी बच्चे मुझे एक छोटे से डाटा का जवाब दे दो कि पहले आपकी बचत थी बीस, आज आपकी बचत है चौंतीस, आपकी बचत में कितने प्रतिशत की वृद्धि या कमी निकालने के लिए पहले ये बताओ आपकी बचत में वृद्धि हुई या कमी हुई? सर बचत पहले बीस थी, आज हुई चौंतीस, तो वृद्धि हो गई सर चौदह की, चौदह ज्यादा बचाने लग गया कितने से सर? बीस से। प्रतिशत हटाने के लिए बटे सौ, लगाने के लिए गुणा सौ प्रतिशत, बीस एकम बीस पांचे चौदह पांचे सर सत्तर परसेंट की वृद्धि। कितने परसेंट की सर? Seventy percent. क्लियर है क्या आप सभी का? देख लीजिए फटाफट, समझ में आया है नहीं आया? ये तो सवाल ही पैदा नहीं हो सकता ना कि समझ में ना आए। समझ गए मेरे भाई? चलो आगे चलते हैं। मेरे भाई नहीं, मेरे प्यारे विद्यार्थियों, चलो भाई अब इसी टाइप का SSC GD ने किस प्रकार से क्वेश्चन पूछा, देखो SSC GD ने क्या कहा समझ लीजिए। सर ये तो हमें पता है कि जो हमारी इनकम होगी वो एक्सपेंडिचर प्लस सेविंग होगी। आप कहोगे हाँ गुरुदेव इस बात का तो हमें पता है अच्छे से। टेक्निकल टीम की तरफ से कहा गया और पावर ऑफ नॉलेज भी बोल रहे हैं, सर एक बार बैक वाला क्वेश्चन देख लो प्लीज। देख लिया भाई, ठीक है, नहीं गलत नहीं हुआ, मैं देखता हूं एक बार। एक संख्या के मान में पांच प्रतिशत की वृद्धि तो एक सौ पांच, फिर उसी संख्या के मान में पंद्रह प्रतिशत की कमी। सही कह रहे हो भाई, पाप हो गया सच्ची में बहुत बड़ा। माफी मांगू क्या आपसे? नहीं भाई बिल्कुल भी नहीं, सच्ची में यहाँ पे पंद्रह था और हमने सोल्व कर दिया ये पच्चीस के अकॉर्डिंग। माफी चाहूंगा भाई, आप लोगों के ना कमेंट देखने का रिजल्ट मुझे पता चल गया, कमेंट देखूंगा आप बीच बीच में कुछ कुछ। देखो पांच प्रतिशत की वृद्धि हुई तो एक सौ पांच और कमी हुई पंद्रह प्रतिशत की तो पिचासी प्रतिशत होगा। सच्ची में बहुत बड़ा पाप हो गया, क्राइम हो गया कि पचासी की जगह पिचहत्तर लिखा गया। अब देखो भाई, अब एक अंतर कितने का सर? अंतर एक सौ पांच में से पिचासी जाएगा तो बीस प्रतिशत का, और अंतर दिया कितने का?
सर 9 का। ये टाइपिंग एरर लग रहा है भाई मुझे, क्योंकि मेरे अकॉर्डिंग पूरा पूरा नहीं आएगा। 105 में से पिचासी गया 20, 20% बराबर 9 के, तो 1% होगा सर 9 बटा 20 के। तो मूल संख्या बतानी तो 100% कितने के बराबर होगा गुरुदेव? गुणा 100 कर दो, 20 एकम 20, पांच नौ पांच पैंतालीस है क्या ऑप्शन? अरे सही है भाई, D for Dharmender Dagar sir. एक बात का आपको पता चल गया होगा, SSC GD ने जितने भी क्वेश्चन पूछे हैं मैक्सिमम क्वेश्चन में आपका जवाब आया है D for Dharmender Dagar sir. तो आप रट लेना इसे कि जब आप क्वेश्चन ना कर पाओ, थोड़ा बहुत तुक्का लगाना पड़ जाए तो हमेशा Dharmender Dagar सर करेक्ट मिलेगा मैथ के अंदर। समझ गए भाई? चलो इसके लिए मैं दिल से क्षमा प्रार्थी हूं, ये पाप हो गया था बहुत बड़ा है ना, कि यहाँ पे 15 की बजाय 25 सोच लिया था। चलो भाई अब उसी क्वेश्चन पे आओ। देखो आपकी जो इनकम होती है वो एक्सपेंडिचर प्लस सेविंग होती है। आप बोलोगे हाँ सर, आपके क्वेश्चन में क्या कहा, ध्यान से देखो कि एक व्यक्ति की मासिक आय 15,400 थी। कोई भी एक व्यक्ति है 15,400 रुपए कमाता है, आगे बढ़ो, और उसका मासिक व्यय and his monthly expenditure was 7200, तो उसका खर्चा था 7200 रुपए। कितना था भाई? 7200 रुपए। सोचना बस, 15,400 रुपए सैलरी आई, उसमें से आपने कितने खर्च दिए? 7200 रुपए खर्च दिए, तो बचेंगे कितने? अरे 15,400 में से 200 गए सर 15,200। अब 15,000 में से 7 गए तो सर 8,200। कितनी सेविंग हो जाएगी सर? 8,200 की बचत होगी। क्लियर है क्या आप सबका? अच्छे से फटाफट जवाब दो मुझे। अब आगे पढ़ो, क्वेश्चन में क्या कहा, उसकी आय में 20% की वृद्धि हो जाए। उसकी आय थी 15,400, अब आय बढ़ जाए कितनी सर? 20%। तो देखना 15,400 का 20% निकालो पहले, गुरुदेव प्रतिशत हटा तो बटे 100, और सर एक जीरो से एक जीरो, एक जीरो से एक जीरो, दो से गुणा करेंगे तो सर पंद्रह दूनी तीस, तो 3080 आ जाएगा सर। भाई 3080 बढ़ गई, पहले कितनी थी सर? 15,400, तो 15 और 3 सर 18,480 हो गई। अब कितनी हो गई? 3080 बढ़ी, तो 15,400 में 3080 जोड़ोगे तो क्या आएगा सर? 18,480। क्लियर है क्या सभी बच्चों का? फटाफट बताओ। अब नेक्स्ट लाइन को पढ़ो अच्छे से। उसकी आय में 20% की वृद्धि कर दिया भाई, आगे पढ़ना। उसके व्यय में 5% की वृद्धि। भाई जिस इंसान की सैलरी बढ़ जाती है ना, वो अपने खर्चे भी बढ़ा देता है, मूर्ख होता है इंसान।
कि हाँ अब तो ज्यादा कमाते ज्यादा खर्चेंगे, यही तो गलतियां करते हैं। तो बहत्तर सौ की बजाय बहत्तर सौ का पांच परसेंट और खर्चने लगा, प्रतिशत हटेगा तो गुरुदेव बटे सौ, दो जीरो से दो जीरो, पांच दूनी दस, पांच सात पैंतीस और एक छत्तीस, सर तीन सौ साठ रुपए और ज्यादा खर्चने लगा नालायक। बहत्तर सौ से तीन सौ, सर पिचहत्तर सौ साठ खर्चता है अब। अब एक बात बताओ, कोई जिंदा लाश भी ये बता सकती है कि अठारह हजार चार सौ अस्सी में से अठारह हजार चार सौ अस्सी में से पिचहत्तर सौ साठ खर्च दिए तो बचे कितने? सर जीरो दो, चौदह में से पांच गया सर नौ, सर जीरो, सर एक, कितने बच गए सर? दस हजार नौ सौ बीस। कितने बच गए भाई? दस हजार नौ सौ बीस। ये घटाए तो पता चला या नहीं चला? आप बोलोगे हाँ सर थोड़ा सा तो कैलकुलेटिव है भाई। अब आगे देखो, उसकी बचत में कितने प्रतिशत की वृद्धि होगी ज्ञात कीजिए। अब एक बात का जवाब दीजिए, बचत कितनी हो गई भाई? सर बयासी सौ से दस हजार नौ सौ बीस हुई, बयासी सौ से दस हजार हुई तो अठारह सौ, अठारह सौ और नौ सौ, सर अठारह सौ और नौ सौ सत्ताईस सौ बीस की वृद्धि हो गई। कितने की वृद्धि हुई? सत्ताईस सौ बीस की। कितने से हुई सर? बयासी सौ से। प्रतिशत हटाने के लिए बटे सौ, लगाने के लिए गुणा सौ प्रतिशत। अब सभी बच्चे जवाब दे मुझे, सर एक जीरो से एक जीरो क्यों काट रहे हो, छोड़ो ना इसे, वो दो जीरो उड़ा दो, उड़ा दी। आप बोलोगे हाँ सर, और भी कटता है क्या सर? इकतालीस, चार छिका चौबीस, तीन दो चार आठ बत्तीस और जीरो, क्या आ जाएगा भाई? इकतालीस एक कम इकतालीस। क्या बताना था भाई? उसकी बचत में प्रतिशत वृद्धि ज्ञात कीजिए। कहीं पे मिस्टेक कर दी क्या? पंद्रह हजार चार सौ था, बहत्तर सौ खर्च दिया, बयासी सौ बचा। फिर बीस प्रतिशत की वृद्धि हुई, अठारह हजार चार सौ बीस हो गई, पिचहत्तर सौ साठ खर्च दिया, दस हजार नौ सौ बीस बचा, अठारह और तो सत्ताईस सौ बीस। ठीक है, अब चार से काटा, चार से का आठ है, सही होगा भाई। चलो आगे करते हैं, लेकिन इकतालीस एकम इकतालीस, कहीं ना कहीं तो गलती की है भाई हमने, है ना? तेरह सौ साठ होगा, कहाँ होगा तेरह सौ साठ? एक सौ इकतीस, तेरह सौ दस करो सर, कहाँ पे बोल रहे हो भाई? छह सौ अस्सी की जगह तेरह सौ साठ, छह सौ अस्सी की जगह छह सौ अस्सी, छह सौ अस्सी कहाँ है?
अरे रे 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 रे, पाप हो गया बहुत बड़ा, सही बोल रहे हो। देखो जल्दबाजी के चक्कर में देखो दो जीरो से दो जीरो कट गई थी, ये दो से काटा था और गलती से वो चार से कट गया। दो से काटा तो दो चौका आठ, दो एक कम दो, दो एक कम दो, दो तिया छह, दो छिका बारह और जीरो। ठीक है भाई, अब चालीस का पहाड़ा पढ़ लीजिए, इकतालीस का नहीं पढ़ सकते तो आप बोलोगे सर चालीस का चार तिया बारह, तीन पॉइंट समथिंग आएगा तो आंसर आ जाएगा sir C is the correct answer. Clear है भाई सभी बच्चों का? पता है वजह क्या है? कितना स्पीडली चीजें सिखाने के लिए फटाफट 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 इतनी स्पीड कर दी कि हाँ हाँ बोलो सर जबरदस्त मजा आ रहा है पढ़ने में। ठीक है, तो इस प्रकार से करने में थोड़ा बहुत माइंड, यार आप एक बात देखो, सुबह आठ बजे से लगा हुआ हूं, क्या बज चुके हैं सर? सवा चार हो चुके हैं, तो कुछ तो आएगा ना फिर बदल। चलो भाई आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। अब सुनिए एक बार, ये सिखा दिया मैंने, अब सेम टू सेम वैसा का वैसा क्वेश्चन कि एक व्यक्ति की पिचानवे हजार आए, उसमें से पिचहत्तर हजार खर्च देता है तो बीस हजार बचा लेता है, तो अठारह प्रतिशत की आय बढ़ी, बारह प्रतिशत का खर्चा बढ़ा, तो बचत बता दी है। तो आप लोगों के लिए ये क्वेश्चन रहेगा होमवर्क, और सभी बच्चे कमेंट बॉक्स के अंदर इन सभी क्वेश्चंस का आंसर देंगे। मैं पर्सनली एक एक बच्चे का कमेंट दूंगा। ठीक है भाई। देवेंद्र सैनी बोल रहे हैं सर टाइम का पता नहीं चला, दो बजे दो बजे दो बजे दो बजे, बीस के बीस क्लास दो बजे आएंगी ये, समझ गए भाई। अब देखो सेम क्वेश्चन है कि एक वर्ष पहले राम की आय बीस हजार प्रति माह थी और व्यय ये था, अब उसकी आय भी बढ़ गई और खर्चा भी बढ़ गया, तो उसकी बचत। तो मेरे अकॉर्डिंग ये टाइप आप कर सकते हो। दो क्वेश्चन मैंने करा दिए, ट्राई your self, और सभी का ठीक आना चाहिए, नहीं आया ना बहुत बड़ा पाप करोगे आप, इतने प्यार से सिखाने के बाद भी। अब देखो, अब नेक्स्ट क्वेश्चन भाई, एक सरकारी कर्मचारी अपनी आय का छिहत्तर प्रतिशत खर्च कर देता है और उसकी आय में चौदह प्रतिशत की वृद्धि होती है और उसके व्यय में दस प्रतिशत की वृद्धि होती है, तो उसकी बचत में कितने प्रतिशत का प्रभाव पड़ेगा? अरे ये तो कर सकते हो, सिखा चुका हूं, वही टाइप है, लेकिन फिर भी आपको सीखना हो तो देख लीजिए। आप सोचोगे सर एक दो तो करवा भी दीजिए, देख लीजिए, इसमें डाटा नहीं दे रखा, उसमें तो डाटा दे ही रखा था। तो देखो ध्यान से फटाफट कि कोई व्यक्ति अपनी आय का छिहत्तर प्रतिशत खर्च कर देता है, सौ में से छिहत्तर खर्च दिया तो बचेंगे कितने सर? चौबीस। अब आगे उसकी आय में वृद्धि हुई सर चौदह की, कितने की वृद्धि हुई? चौदह प्रतिशत की, तो आय हो गई सर एक सौ चौदह, और उसके व्यय में दस प्रतिशत की वृद्धि, सर छिहत्तर का दस प्रतिशत निकालोगे तो सात पॉइंट छह आएगा, तो ये तिरासी पॉइंट छह हो जाएगा सर। ठीक है, आप बोलोगे हाँ सर। अब एक सौ चौदह में से ये घटा दो तो सर ये आएगा सोलह, सोलह और चौदह सर तीस, तीस पॉइंट चार। ठीक है भाई, अगर 114 में से इतने खर्च दिए तो भाई समझ में आ रहे हैं या नहीं आ रहे? सच सच जवाब देना सभी बच्चे कमेंट करके। अब ये क्वेश्चन कराते ही आपके कमेंट देख रहा हूं कि कितना समझ में आ रहा है कितना नहीं आ रहा आप लोगों को। अब देखो 24 से हुआ 30.4, तो कितना बढ़ा सर? 6.4 बढ़ गया। बचत कितने से बढ़ा सर? 24 से। प्रतिशत हटाने के लिए बटे सौ, लगाने के लिए गुणा सौ। अब देखो अगर ये पॉइंट हटेगा तो बटे क्या आ जाएगा सर? बटे आ जाएगा 10, आठ तिया चौबीस, आठ आठ चौसठ। आप बोलोगे हाँ सर, एक जीरो से एक जीरो, अस्सी बटा तीन प्रतिशत की वृद्धि हो गई। भाई 24 से 30.4 हुआ तो वृद्धि हुई ना, आप बोलोगे हाँ सर। तो भाग करो, तीन दूनी छह, कितना बचा? दो जीरो, तीन छह का अठारह, छब्बीस point something. Sir C is the correct answer. खत्म हो गया क्वेश्चन। ये टाइप पेपर में दिखेगी तो उड़ा दोगे या नहीं? बस मुझे इस बात का जवाब दे दीजिए। सबसे ज्यादा कैलकुलेटिव क्वेश्चन इस टाइप के आए थे 2023 में, समझ गए? अब बढ़ते नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नहीं भाई फनी ट्यूब, ये जरूरी नहीं है कि जो पहले से ही पढ़े उनको समझ में आएगा। अब मैंने उस प्रकार से क्वेश्चन सिस्टमेटिकली लगा रखे हैं कि कोई फ्रेशर बच्चा है ना, उसका भी एकदम से क्लियर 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 होता चल रहा है। अगर फिर भी आपको चाहिए और बेसिक से और ज्यादा कि 10 घंटे के अंदर परसेंटेज और slow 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 सिखाई जाए, तो आप सर्च कर लेना math Maths by Dharmender Dagar sir या percentage by Dharmender Dagar sir, सबसे ऊपर आएगी आपकी RG STATE EXAMS, और वहां से आप देख लेना RG STATE EXAMS पे परसेंटेज प्लेलिस्ट के अंदर दिख जाएगा। वहां से जिन बच्चों को अभी भी ये है कि सर और जीरो की चीजें जाननी है हमें, तो वहां से कर लीजिए भाई। नहीं भाई एसएससी एस्पिरेंट कंपटीशन कम नहीं है। पता है क्या बात होती है, सब बच्चों के अंदर वो कंसिस्टेंसी नहीं होती कि वो शुरुआत से लेकर और आखिरी तक उसी शिद्दत के साथ पढ़ सके। समझ गए ना सभी बच्चे, सबके अंदर वो स्टेमिना ही नहीं है। अब मैं लगातार पढ़ा सकता हूं आपको 12-12 घंटे, 12 घंटे की महामैराथन क्लास है, सर्च करो, पूरे मैथ का निचोड़ है, Maha marathon by Dharmender Dagar sir, search करो, पूरे मैथ का निचोड़ करा रखा है। अब सब बच्चों में नहीं है ना कैपेसिटी कि वो 12 घंटे लगातार पढ़ सके। और मैंने वो 12 घंटे की महामैराथन क्लास आपके यूट्यूब के इतिहास में बिना खाना खाए पिए ओनली पानी पानी के साथ में ली थी और पूरा मैथ का निचोड़ कराया था वहां पर। अब देखिए भाई नेक्स्ट क्वेश्चन, टीना अपने वेतन का 30% भोजन पर, शेष का 30% ईंधन पर खर्च करती है। अगली टाइप है, समझ लेना ध्यान से, दो तरीके बताऊंगा, एक बेसिक एक रेशियो।
देखो टीना की आय मान ली हमने टोटल कितनी सर? 100 यूनिट। कितनी मान ली? 100। अब टीना क्या करती है कि अपने वेतन का 30% भोजन पर, कि 100 कमाए तो 100 में से 30% फूड पर खर्च दिया, तो 100 का 30% क्या होगा गुरुदेव? 30। अगर 100 में से 30 खर्च दिया तो बचेगा कितना सर? 70 बचेगा। अब बची हुई कीमत कितनी है? टोटल 100 कमाए, 30 का खर्चा कर दिया, किस पर? खाने पर। अरे 100 का 30% का मतलब होता है 30 खर्च दिए, तो अब बचे कितने सर? 70 बचे। अब क्वेश्चन को पढ़ना क्या कहा क्वेश्चन में कि शेष का 30%, 30% of the rest on fuel, कि बचे हुए का 30% ईंधन पर, तो बचा हुआ कितना है? 70। तो 70 का, का का मतलब गुणा, 30% निकालोगे, प्रतिशत हटेगा तो क्या आएगा गुरुदेव? बटे 100, एक जीरो से एक जीरो, एक से एक, सात तिया इक्कीस, मतलब 21 यूनिट और खर्च डाली। कितनी और खर्च डाली सर? 21 यूनिट और खर्च दी, किस चीज पे? फ्यूल पे। अब एक बात बताओ, 70 में से 21 और खर्च दिया, 70 में से 20 जाता तो बचता हमारे पास 50, लेकिन 21 गया तो अभी भी उनचास और बच गया। कैसे सर? 100 में से 30 खर्चा खाने पे, फिर 70 का 30% खर्चा फ्यूल पे, मतलब 21, 70 बचा हुआ था उसमें से 21 और खर्च दिया, तो अभी भी रिमेनिंग उनचास बचा हुआ है उसके पास, लेकिन उसके पास बचे कितने सर? उनचास सौ रुपए। तो टीना का वेतन क्या था? सभी बच्चे जवाब देना। हमारे अकॉर्डिंग बचत है उनचास, एग्जामिनर के अकॉर्डिंग बचत है उनचास सौ रुपए, तो हमारा उनचास उनचास सौ के बराबर है, तो उनचास एकम उनचास, उनचास एकम और दो जीरो, एक यूनिट 100 की, तो आय मानी कितनी थी गुरुदेव? 100 यूनिट। तो एक यूनिट 100 की, तो 100 यूनिट कितने की होगी? यहाँ पे 100 से गुणा हुई तो यहाँ पे 100 से गुणा करोगे तो गुरुदेव 10,000 रुपए। D for Dharmender Dagar sir, clear है क्या आप सभी का? फटाफट जवाब दो मुझे, फटाफट देखो। अब दूसरा तरीका भी बताता हूं इसी क्वेश्चन का, क्लियर है? अब सुनना, देखो टीना अपने वेतन का 30% भोजन पे, 30% का मतलब होता है भाई 3/10। अगर 10 कमाती है टीना, इनकम है 10, तो उसमें से 3 खर्च दिया खाने पे, किस चीज पे? खाने पे, तो सेविंग कितने की होगी सर? 7 की। अब आगे बढ़ो, अब बचे हुए का कहा ना, तो नेक्स्ट लाइन आएगी, अगर बचा हुआ नहीं कहता तो उसी लाइन में खत्म होना था। अब देखो फ्यूल पे, फ्यूल पे फिर से तीस परसेंट, तो तीस परसेंट का मतलब फिर तीन बटा दस कि दस में से तीन खर्च दिया फ्यूल पे, तो फिर बचा कितना सर? सात। अब इनकी गुणा करनी और कुछ नहीं, दस गुणा दस सौ, सात गुणा सात उनचास। अगर वो सौ रुपए कमाती थी तो उनचास रुपए की बचत है, और बचत दी कितनी सर? उनचास सौ की। तो आपकी उनचास यूनिट उनचास सौ रुपए के इक्वल है, तो आप लोगों की सौ यूनिट होगी। सर देखो उनचास उनचास सौ के बराबर, मतलब उनचास की गुणा सौ से हुई, तो सौ की गुणा भी कितने से होगी सर? सौ से, तो सौ गुणा सौ आ जाएगा गुरुदेव दस हजार रुपए। बताए भाई क्लियर है क्या आप सभी का? राहुल कुमार क्या बोल रहे हैं सर? अगर दुनिया में आपके हजारों फैन हैं तो उनमें से एक मैं हूं, अगर दुनिया में आपका एक फैन है तो वही मैं ही हूं, और अगर दुनिया में आपका एक भी फैन नहीं है तो समझिए मैं मर चुका हूं। अरे भाई राहुल कुमार ऐसी बात ना बोलिए, आर्मी लवर आप हो और हमेशा रहोगे भाई, मेरे छोटे भाई हो आप, समझ गए ना? ये आपका प्यार दिल से लव you भाई आपको, ठीक है? आगे से आज मैं बोल रहा हूं, नहीं तो मैं हमेशा रिप्लाई रिप्लाई देता हूं, लेकिन आप हमेशा थे, हो और हमेशा रहोगे, समझ गए? टेंशन फ्री रहे इस चीज से। चलो भाई नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। क्लियर है? प्रैक्टिस शीट आपको मिलेगी टेलीग्राम पर। करो भाई एक बार सभी बच्चे, बताओ भाई फटाफट। पानी के लिए बोलने गया था, अरे गला भी सूख गया यार। आपको एक बात बताऊं, सच सच बताना, सवा दो घंटे हो गए आपको पढ़ते हुए, समय का पता चला कि कितना जल्दी समय चला गया। आने वाले चालीस मिनट में सभी टाइप कंप्लीट कर दूंगा। देखो अब ध्यान से, SSC GD ने चौबीस जनवरी दो हज़ार तेईस को फर्स्ट शिफ्ट में पूछ लिया। जिस बच्चे के एग्जाम में ये आ गया उसकी तो हवा गायब हो गई कि यार ऐसा क्वेश्चन भी आएगा मेरे पेपर में। अब देखो ध्यान से देखना, एक व्यक्ति अपनी मासिक आय का पच्चीस प्रतिशत बचत करता है, उसकी आय में बीस प्रतिशत की वृद्धि होने के कारण उसका व्यय भी 20% बढ़ जाता है तो उसके हर महीने 1500 रुपए की बचत कर पाता है, तो उसकी मूल मासिक आय क्या थी? समझना ध्यान से। एक आपकी इनकम का आता ना सबसे ज्यादा ये टाइप पूछी गई आपके एग्जाम में। अब तो आपने मान लिया होगा सभी 2023 के आपके लेटेस्ट क्वेश्चन है, दिख भी रहे होंगे आप लोगों को। अब सुनना ध्यान से, आप बोलोगे क्या गुरुदेव, एक व्यक्ति अपनी मासिक आय का 25% बचाता है, अगर 100 कमाता है 25 की बचत करता है तो खर्चा कितना? सर खर्चा 75 का है। खर्चा कितने का है गुरुदेव? 75 का है। क्लियर है ये बात? अब आगे देखना, उसकी आय में 20% की वृद्धि, अगर इसकी आय 100 थी तो आज हो गई भाई 120। आगे पढ़ो, और उसके व्यय में 20% की वृद्धि हो जाती है, 75 का, का का मतलब गुणा, 20% का मतलब आएगा 1/5, 5 से काटा 15, 15 बढ़ जाएगा तो कितना हो जाएगा सर 90। तो एक बात बताओ सबके सब बच्चे, 120 में से 90 खर्च दिए, बचेंगे कितने गुरुदेव? 30। अब एक बात बताओ ना, हमारे पास सब कुछ आ गया, पहले क्या है आज क्या है, पहले का खर्चा आज का खर्चा, पहले की बचत आज की बचत। अब क्वेश्चन में कहा क्या, वह अब वह हर महीने 1500 रुपए की बचत करता है। हमारे अकॉर्डिंग आज वो बचत कितने की करता है सर? 30 की। हमारे अकॉर्डिंग वो बचत करता है आज 30 यूनिट की, लेकिन एग्जामिनर के अकॉर्डिंग वो बचत कितने की करता है? 1500 रुपए की। अगर हमारी 30 यूनिट 1500 की है तो हमारी एक यूनिट कितने की होगी गुरुदेव? 50 रुपए की। अगर हमारी 30 यूनिट 1500 के बराबर है तो हमारी एक यूनिट होगी 50 की। अगर वास्तविक आय पूछी तो वास्तविक आय थी कितनी सर? 100। एक यूनिट 50 की तो 100 यूनिट होगी, 100 गुणा 50 करोगे तो भाई आप लोगों का आंसर आ जाएगा गुरुदेव 5000 रुपए। क्या आंसर आ जाएगा भाई? 5000। D is the correct answer. देख लीजिए भाई एक बार सभी बच्चे, डी फोर फिर से Dharmender Dagar sir, SSC GD का फेवरेट ऑप्शन है, आपको दिख रहा है भाई। बताए भाई क्लियर है क्या आप सभी बच्चों का? और जिन विद्वान बच्चों ने अभी तक सेशन को लाइक नहीं किया फटाफट लाइक कर दीजिए, और ये सेशन खत्म होने तक 3000 लाइक चाहिए मुझे। तुक्का नहीं लगाना, हाँ इस बार डी तुक्का लगाना नहीं भाई। एसएससी एस्पिरेंट पढ़ो और क्वेश्चनों को सोल्व करो। जब मैं ये 20 दिन 20 Marathon लेकर आया हूं तो आपको ये बताने नहीं लेकर आया कि डी का मतलब ये है, ये सिखाने के लिए आया हूं कि मैथ 20 दिन में भी इस तरीके से सिखाया जा सकता है, समझे, कम समय में। चलो भाई नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। क्लियर है ना आप सभी का? अब ये टाइप जहां पर भी दिखेगी हमें क्वेश्चन नहीं छोड़ना, उड़ा कर आने हैं, समझ गए सभी बच्चे?
नंदनी कुमारी, अभी कट ऑफ का कैसे अंदाजा बता दूं? बाकी जो यूट्यूबर बने फिरते हैं या यूट्यूब पर जो अपनी कट ऑफ बताते, कुछ कुछ बताते हैं, उनके जैसे झूठी चीजें बताऊं क्या मैं भी? नहीं भाई, मैं झूठी चीजें नहीं बताना चाहता। कट ऑफ डिपेंड करती है आपके पेपर पर। अगर पेपर का लेवल क्या रहेगा वो चीजें बताएंगी कि कट ऑफ ये रहेगी। अभी कट ऑफ का कोई झूठा अनुमान नहीं बताऊंगा एक परसेंट भी। पेपर होगा, शिफ्ट का एनालिसिस होगा, उसके बाद ये कहूंगा कि हाँ मैं खुद जाता हूं सेंटर के बाहर। जैसे दिल्ली पुलिस का पेपर हुआ, जिस दिन SSC GD का पहली शिफ्ट का पेपर होगा उसी दिन आपके सेंटर के बाहर आपको Dharmender Dagar Sir दिखेंगे। अब ये पता नहीं किस सेंटर के बाहर जाऊंगा, नोएडा जाऊंगा या मुखर्जी नगर के आसपास जो भी सेंटर आया होगा वहां पे जाऊंगा। चलो भाई नेक्स्ट क्वेश्चन लो भाई, एक क्वेश्चन और आ गया। देखो इसी प्रकार का क्वेश्चन अभी अभी हमने सीखा था या नहीं कि टीना अपने वेतन का तीस प्रतिशत भोजन पे, शेष का तीस प्रतिशत ईंधन पे और लास्ट में ये बचाती है। क्या वो की वो टाइप है या नहीं है? ये भी आप बोलोगे बिल्कुल है सर। तो देखना कि ए अपने वेतन का पैंतालीस प्रतिशत भोजन पर और अपने वेतन का पांच प्रतिशत, देखो इस बार शेष का नहीं कहा, अब मैं पांच प्रतिशत देता हूं वृद्धाश्रम में दान और पैंतालीस प्रतिशत भोजन पे खर्च कर देता हूं, तो टोटल मैंने कितना खर्च दिया सर? पैंतालीस और पांच, पचास परसेंट का खर्चा कर दिया ए ने। पचास परसेंट का मतलब होगा एक बटा दो। अब एक बात सुनना, वह अपने भोजन और वृद्धाश्रम पर अट्ठाईस हजार पांच सौ रुपए खर्चता है तो उसका वेतन कितना है? आप एक बात बताओ मुझे कि दो में से अगर उसने एक हिस्सा खर्च दिया किस चीज पर, अरे पैंतालीस और पांच पचास परसेंट होगा, दो में से एक हिस्सा खर्च दिया भोजन और वृद्धाश्रम पर, एक हिस्से का मतलब होगा अट्ठाईस हजार पांच सौ, मतलब दो कमाए तो आधे खर्च दिए, आधे कितने खर्चे अट्ठाईस हजार पांच सौ, तो अट्ठाईस हजार पांच सौ खर्च दिए तो अट्ठाईस हजार पांच सौ ही तो बचा लिए ना भाई, जितना खर्चा उससे डबल आए हैं, तो अट्ठाईस हजार पांच सौ का दो गुना कितना होगा सर? अट्ठाईस का छप्पन, पांच सौ का हजार, तो सत्तावन हजार। C is the correct answer. Solve करने की भी जरूरत नहीं थी, हटाओ इसे, क्या जरूरत है जब डायरेक्ट ही कर दिया। वेरी गुड इवनिंग गुड़िया, अंजलि राजवंशी, क्लियर है क्या सभी बच्चों का? चलो भाई नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। समझ में आ गया? जिन बच्चों ने अभी तक सेशन को लाइक नहीं किया, जिन विद्वान विद्यार्थियों ने, वो सेशन को फटाफट लाइक करें और आगे बढ़ते हैं। चलो देखो भाई, एक दशक में एक कस्बे की जनसंख्या चौदह सॉरी एक लाख पैंतालीस हजार से बढ़कर दो लाख हो गई तो प्रति वर्ष जनसंख्या की साधारण वृद्धि दर प्रतिशत क्या होगी? सुनना, एक लाख पैंतालीस हजार से बढ़ के एक दशक का मतलब होता है दस वर्ष में। देखो, the population of a town increased from one lakh forty five thousand to two lakh in decade. दशक का मतलब होता है दस वर्ष। कितनी हुई भाई? दो लाख। कितनी हुई गुरुदेव? दो लाख हुई। देख लीजिए ध्यान से। तो टोटल बढ़ी कितनी सर? पचपन हजार बढ़ी। कितनी बढ़ी भाई? पचपन हजार बढ़ी। कितने वर्ष में सर? एक दशक। एक दशक का मतलब दस वर्ष में। तो भाई टोटल कितनी बढ़ी एक वर्ष में सर? पचपन सौ। एक वर्ष में बढ़ती है पचपन सौ। अब एक बात का जवाब दे दीजिए, एक वर्ष में बढ़ी पचपन सौ, कितने से बढ़ी सर? एक लाख पैंतालीस हजार से। प्रतिशत हटाने के लिए बटे सौ, लगाने के लिए गुणा सौ प्रतिशत। दो जीरो से दो जीरो, एक जीरो से एक जीरो। और भी कटता है क्या? काटो। पांच से काटा ग्यारह, पांच से काटा पांच दूनी दस, पांच नीमा पैंतालीस। हाँ भाई, एक सौ दस बटा उनतीस परसेंट। लीजिए भाई, देखिए फटाफट क्लियर है क्या आप सभी का? फटाफट सभी बच्चे जवाब देंगे मुझे। आप बोलोगे सर हमारा आया एक सौ दस बटा उनतीस। अब सर उनतीस का पाड़ा नहीं आता, तीस का तो आता है। तो देखो तीन चौका बारह, सर एक सौ बीस चाहिए, एक सौ बीस तक तो नहीं है, तो ये आएगा सर तीन पॉइंट समथिंग। तीन पॉइंट समथिंग का मतलब C is the correct answer. खत्म हो गया। पूरा एक एक पॉइंट सोल्व करने जरूरी थोड़ी ना, पेपर में क्वेश्चन को टिक करना है, समझा के नहीं आना एग्जामिनर को कि भाई हमारे गुरुदेव ने ऐसे सिखाया था, इस इस प्रकार से होता है क्वेश्चन। समझ गए? करमवीर सिंह, जो आपकी 20 दिन 20 मैराथन क्लास के अंदर जो पूरा मैथ सिखाने वाला हूं, 20 के 20 question similar same to same ऐसे के ऐसे आएंगे। बस ये हो सकता है जहां एक लाख पैंतालीस हजार है यहां पर चौवन हजार आ जाए, यहां पर एक लाख आ जाए, ये ये डाटा बदल सकता है, अदरवाइज लाइन भी एज it is देखने को मिलेंगे आपको। ये बनाए हुए हैं या आपके पेपर के आए हुए हैं, पेपर में इसी प्रकार के आए और आएंगे। और मैं हर क्लास के अंदर पूरा का पूरा टॉपिक कवर करने लगा हुआ हूं भाई, नहीं पता हो तो आप सबको। धन्यवाद सर। किसी बच्चे को चाय पीनी हो बता दीजिए सर, चाय आ चुकी है, आप लोगों के लिए ही आई है। अगर आप में से कोई पीने वाला विद्यार्थी है तो मुझे बता सकता है भाई, ताकि मैं आप लोगों के पास ये भिजवा सकूं, है ना। Thank you गुरुजी। वैसे आप मांगते ना, बोल भी दिया एक बच्चे ने सर मुझे पीनी है, तो आप अपने घर पे हो, क्लास को देखते देखते किचन तक जाए और वहां पर चाय बननी रखे, पांच मिनट में बन जाएगी, फिर ऐसे पीना, बड़ा मजा आएगा, गले को रिलैक्स सा मिलेगा। पूरे दिन ऐसे पढ़ा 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 के चाय ही चाय पीनी होती है। अगर आप लाइब्रेरी में हो, अब तो क्लास बस आधे घंटे के अंदर इस टॉपिक को खत्म कर दूंगा, उसके बाद फिर आपके पास जो भी दुकान हो उस दुकान पे जाओ और दस या बीस रुपए की बढ़िया सी चाय मिलेगी, बनवाओ और पियो अच्छे से, ठीक है। कोई बात नहीं भाई अगर लेट आए तो। क्लियर है भाई ये क्वेश्चन? चलो नेक्स्ट क्वेश्चन देखें। एक शहर की वर्तमान जनसंख्या एक लाख पच्चीस हजार है, यदि जनसंख्या दो प्रतिशत प्रति वर्ष की दर से बढ़ती है, अब दो प्रतिशत प्रति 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 वर्ष बढ़ती है, मतलब पहले वर्ष में दो प्रतिशत बढ़ गई, उसके बाद उस टोटल बढ़ी हुई का दो प्रतिशत बढ़ेगी, उसके बाद उस बढ़ी हुई का दो प्रतिशत बढ़ेगी। समझ गए ये मतलब एक तरीके से ये कंपाउंडेड चक्रवृद्धि ब्याज की तरीके से हो जाती है। तो तीन वर्ष के बाद शहर की जनसंख्या, साधारण सा तरीका बताता हूं, एक लाख पच्चीस हजार है जनसंख्या, आप लोग बोलोगे हाँ सर, तो मुझे एक बात का जवाब दो, यदि जनसंख्या दो प्रतिशत बढ़ी तो टोटल सौ से कितनी हो गई सर? एक सौ दो। अरे आपने यही तो किया होगा, जो टोटल थी उसका एक सौ दो परसेंट प्रतिशत हटेगा तो क्या आएगा सर? बटे सौ। अब सुनिए, एक वर्ष होता तो एक बार गुणा करते, दो वर्ष होता तो दो बार गुणा करते, तीन वर्ष होता तो गुणा तीन बार कर दिया, सेम डाटा। बस भाई ये सोल्व करो और आपका आंसर आ जाएगा। आप कहोगे सर थोड़ा सा तो सिखा दो, लो थोड़ा बहुत सोल्व कर देता हूं, बाकी आप ही करना, ठीक है। पांच से काटो, पांच से नहीं दो से, दो पांच से दो एक कम, दो से काटा सर पचास, दो से काटा इक्यावन सर पचास, दो से काटा इक्यावन पचास। देखो थोड़ा बहुत तो कैलकुलेशन करना पड़ेगा पेपर में, ये बात मेरी लिख के ले लीजिए भाई आप। अब इतनी आसान पोस्ट थोड़ी ना है, इतना कम कंपटीशन थोड़ी ना है कि एग्जामिनर लो भाई ले जाओ ये पेपर और मैथ में चालीस में से चालीस ले आओ। तो मैथ है, चालीस में से चालीस मैं दिलाऊंगा आपको, जिस तरीके से बोलूं उस तरीके से चलते जाइए बस, समझ गए भाई। अब देखो सर, जीरो से जीरो, जीरो से जीरो, जीरो से जीरो, पांच से काटा पच्चीस, पांच से काटा पांच, पांच से पांच, इक्यावन का सर क्यूब करना है। तो देख लीजिए ध्यान से। वेरी गुड भाई, बहुत अच्छा योगेश रॉय, बिल्कुल ठीक है, बिल्कुल भाई। एक लाख बत्तीस हजार छह सौ इक्यावन, एक लाख बत्तीस हजार छह सौ इक्यावन, C is the correct answer. अब यूनिट डिजिट था, कुछ लगाने की जरूरत नहीं थी, ठीक है। देखो एक एक एक, एक की गुणा एक से एक एक, लास्ट का इकाई का अंक एक आएगा कौन से ऑप्शन में? सर सी में लो। अदरवाइज एक तरीका और भी बता देता हूँ, इक्यावन गुणा इक्यावन गुणा इक्यावन करने के बाद जाए इक्यावन का स्क्वायर कर लेना, क्या आ जाएगा सर? एक का एक, पांच का पच्चीस, पांच एक पांच, पांच दूनी दस, दस जोड़ दो सर, छब्बीस सौ एक की गुणा इक्यावन से कर लेना भाई, आपका यही आएगा, ठीक है। छोटी कैलकुलेशन करने के लिए ये रील के अंदर शॉर्ट ट्रिक में मैंने आपके square, square root, cube, cube root सब कुछ सिखा रखे हैं और नए नए कंसेप्ट की वीडियो भी लेकर आता रहता हूँ भाई। विक्की पवार, आप ये देखो ना, जो करीम स्टूडेंट है वो पढ़ रहे हैं अब, समझे? सब बच्चों के अंदर इतनी कैपेसिटी नहीं है कि वो लगातार तीन तीन घंटे बैठकर पढ़ सके, इसीलिए मैंने टाइम मेंशन किया था पहले ही, समझ गए भाई? सब में कैपेसिटी है क्या? कुछ बच्चे होते हैं पंद्रह मिनट के, कुछ बीस मिनट के, कुछ एक घंटे के, कुछ दो घंटे के, कुछ होते हैं सिलेक्शन के, वो सिर्फ ये कहते हैं सर आप पढ़ाओ और हम करेंगे। राहुल कुमार क्या बोल रहे हैं, एसएससी को गुरूर है क्योंकि उसके पास टीसीएस का नूर है, मगर उसको क्या पता हमारे पास Dharmender Dagar Sir कोई नूर है। Love you Gurudev, love you too भाई राहुल कुमार, बहुत अच्छा लगा भाई आपका रिप्लाई देखकर। अब सुनिए भाई, किसी शहर की जनसंख्या पांच प्रतिशत वार्षिक दर से बढ़ रही है, दो वर्ष बाद शहर की जनसंख्या कितनी होगी यदि वर्तमान जनसंख्या सोलह हजार है? वर्तमान है सोलह हजार। क्लियर है भाई? क्या कहा क्वेश्चन में कि पांच प्रतिशत की दर से बढ़ी, पांच प्रतिशत का मतलब होगा गुरुदेव एक बटा बीस, तो पहले वर्ष में हो गई बीस से इक्कीस, इक्कीस बटा बीस। अरे आप करोगे एक सौ पांच बटा सौ, सोलह हजार का एक सौ पांच बटा सौ करोगे, पांच से काटोगे तो इक्कीस बटा बीस ही तो आएगा। आप बोलोगे हाँ सर, तो पहले वर्ष में इक्कीस बटा बीस, दूसरे वर्ष में भी इक्कीस बटा बीस। अब कटता हो तो काट दो फटाफट। आप कहोगे सर जीरो से जीरो, जीरो से जीरो, दो से काटा अस्सी, दो से काटा चालीस, इक्कीस का सर चार सौ इकतालीस गुना चालीस करेंगे गुरुदेव जीरो, चार एकम चार, चार चौक सोलह, चार चौक सोलह और एक सत्रह, क्या आंसर आ जाएगा सत्रह हजार छह सौ चालीस। सत्रह हजार छह सौ चालीस C is the correct answer. C four छोड़ेंगे नहीं भाई, समझ गए सर? क्लास का टाइमिंग बता दीजिए। मैं यूट्यूब पर दो क्लासें लेता हूं, एक दोपहर में जो आपकी महामैराथन चलेगी, ये मैराथन बीस दिन बीस मैराथन चली हुई है, ये चलेगी दोपहर में दो बजे स्टार्ट, सभी टॉपिक वाइज होंगी, कोई दो घंटे की, कोई तीन घंटे की, कोई चार घंटे की। और एक क्लास लेता हूं शाम को दस बजे से लेकर साढ़े ग्यारह बजे तक, वहां पर आज टॉपिक शुरू होगा नंबर ऑफ जीरोज। जिस बच्चे को नंबर सिस्टम का शून्यांकों की संख्या निकालने वाला कंसेप्ट टॉपिक सीखना है वो उस क्लास में जुड़े भाई, समझ गए भाई? चलो नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ।
चलो भाई नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। अब देखो सेम जनसंख्या बेस का है, एक शहर की वर्तमान जनसंख्या दे रखी है, यदि यह पांच प्रतिशत वार्षिक दर से बढ़ रही है तो तीन वर्ष पहले क्या थी? अब सुनो, तीन वर्ष पहले थी एक्स, पांच परसेंट का मतलब होगा सर एक बटा बीस, तो एक वर्ष में होती है बीस से इक्कीस, तो दूसरे वर्ष में भी यही हुई होगी, तीसरे वर्ष में भी यही हुई होगी। आप बोलोगे हाँ सर। अब जो जनसंख्या थी तीन वर्ष में इतना हो गई, और दे कितनी रखी है भाई, बानवे लाख इकसठ हजार। अब इसे काट लेना, एक्स की वैल्यू आ जाएगी आप लोगों की। क्लियर है भाई? ट्राई योर सेल्फ, आसान सा है। मैं ट्राई योर सेल्फ लिखूंगा तब तक आंसर आ जाएगा आपका, क्योंकि किसका ही मल्टीपल है ये, ठीक है। या बता देता हूं, इक्कीस गुणा इक्कीस गुणा इक्कीस, इक्कीस का क्यूब आएगा नौ हजार दो सौ इकसठ, नौ हजार दो सौ इकसठ से काटोगे तो एक और तीन जीरो बचेंगी। अब बीस गुणा बीस गुणा बीस आएगा सर यहाँ से आठ हजार, ये आठ हजार यहाँ पे भाग में वहां पे जाएगा तो गुणा में, तो आठ हजार के कितने जीरो और लगेंगे सर, तीन जीरो और, तो भाई ये क्या आ जाएगा सर, अस्सी लाख। पहले कितनी थी भाई, अस्सी लाख। बीस द करेक्ट आंसर कहा था ना, मैं पलट कर देखूंगा तब तक आंसर आया मिलेगा। आया हुआ है या नहीं आया हुआ है? नहीं आएगा भाई इससे बाहर परसेंटेज से, वादा है आप लोगों से, ठीक है, क्योंकि सब टाइप पे कवर अप करने लगा हुआ हूं मैं। शिवानी बोल रही सर आप बहुत अच्छा पढ़ाते हैं, मुझे मैथ से प्यार करने के लिए। ठीक है भाई, प्यार कराने के लिए, अच्छा मैथ से प्यार कराने के लिए, ठीक है भाई। देखो भाई, देखो भाई समझो, जनसंख्या, चुनाव और एक्सपेंडिचर, इनकम और सेविंग, सबसे ज्यादा क्वेश्चन ये रिपीट होते हैं आपके, ठीक है। बस दस सेकंड का समय देना। आप देखते हैं भाई, एक गांव की जनसंख्या में पहले साढ़े बारह प्रतिशत, साढ़े बारह प्रतिशत का मतलब होता है एक बटा आठ। कैसे होता है बता देता हूं, प्रतिशत हटाने के लिए बटे सौ बताया था, आप बोलोगे जी सर साढ़े बारह परसेंट का मतलब क्या होगा, बारह दूनी चौबीस और एक सर पच्चीस बटा दो प्रतिशत, ये प्रतिशत हटेगा तो गुरुदेव बटे सौ, पच्चीस एक पच्चीस सौ का एक बटे चार दूनी आठ। हाँ सर साढ़े बारह परसेंट का मतलब एक बटे आठ होता है।
और दूसरे वर्ष आठ प्रतिशत का मतलब क्या होगा सर? प्रतिशत हटेगा तो बटे सौ, चार दो ने आठ, चार से पच्चीस, तो सर आठ प्रतिशत का मतलब होगा दो बटा पच्चीस। ठीक है भाई, अब पढ़ो क्वेश्चन में क्या है क्या नहीं है। आप बोलोगे सर इससे क्या हो गया, क्वेश्चन आसान बना दिया। बिल्कुल, एक गांव की जनसंख्या में पहले साढ़े बारह प्रतिशत की वृद्धि हुई, पहले वर्ष में साढ़े बारह प्रतिशत की वृद्धि हुई, दूसरे वर्ष में आठ प्रतिशत की कमी हुई, दूसरे वर्ष में घट गई। यदि गांव की वर्तमान जनसंख्या बत्तीस सौ है, आज गांव की जनसंख्या है बत्तीस सौ, पहले वर्ष में साढ़े बारह परसेंट बढ़ने का मतलब पहले वर्ष में हो गई आठ से नौ, पहला वर्ष हो गया। दूसरे वर्ष में सर पच्चीस से दो घटी, अरे दो बटा पच्चीस की कमी हुई तो पच्चीस से दो घटी तो कितनी हुई तेईस। बस भाई कर दो सोल, आपका आंसर आ जाएगा कि दो वर्ष बाद जनसंख्या कितनी होगी। या आप ये भी मेरे से उम्मीद लगाए बैठे हो कि सर आप ही करो, पच्चीस एकम पच्चीस, पच्चीस सॉरी आठ एकम आठ, आठ चौका बत्तीस, पच्चीस एकम पच्चीस, पच्चीस एकम पच्चीस, पच्चीस का डेढ़ सौ। क्लियर है भाई? आप बोलोगे जी सर। गुना करो, सोलह निम्मा एक सौ चौवालीस, फिर तेईस से गुणा करने में आपको दिक्कत आएगी तो सोलह की गुणा पहले मैं तेईस से कर देता हूँ, सोलह तिया अड़तालीस, या यूनिट डिजिट से कर दूं, दो दो देखा जाएगा, यूनिट डिजिट से चेक कर लेते हैं भाई एक बार। छह निमा चौवन, चार तिया बारह, सर दो तो दो के पीछे आया तो हटाओ, पूरा ही गुणा कर दूंगा इतनी तो, तो भाई सोलह तिया अड़तालीस, अरे इनकी इनकी कर रहा हूँ, सोलह दूनी बत्तीस और चार सर छत्तीस, गुना कितना है सर नौ है। अब देखना भाई ध्यान से, सर नौ आठ बहत्तर, नौ छिका चौवन और सात सर बारह, अरे दोनों के हैं, इकसठ छह, नौ तिया सत्ताईस और छह सर तैतीस, तैतीस सौ बारह। C is the correct answer. देख लीजिए भाई एक बार सभी बच्चे क्लियर है कि आप सबका? और जो बच्चे शुरुआत से और अभी तक रेगुलरिटी से पढ़ रहे हैं ना, हाँ डिजिटल सम से भी हो जाएगा भाई, लेकिन आप लोगों को जो आदत है वो आदत सिखाइए। कैलकुलेशन इस प्रकार से फास्ट होती है। कभी कभी हमें पहाड़े, स्क्वायर, क्यूब ये भी याद करने चाहिए, थोड़ी बहुत गुणा भाग भी करके देखना चाहिए ताकि पेपर के अंदर स्पीड अच्छी हो सके हमारी। समझ गए नालायक विद्यार्थियों? चलो भाई आगे चलो नेक्स्ट क्वेश्चन। देखो भाई अब ये प्योर जनसंख्या के हैं, तो ये क्वेश्चन के साथ आप खेलना सीख चुके हो, ट्राई योरसेल्फ, ठीक है, ट्राई योरसेल्फ, होमवर्क रहेगा आपका, क्योंकि ये चीजें सिखा चुका हूं भाई। 2011 से 14 तक एक नगर की जनसंख्या दो प्रतिशत वार्षिक दर से बढ़ रही थी।
ग्यारह से चौदह, ग्यारह से बारह एक, बारह से तेरह, तेरह से चौदह, कितनी सर? तीन वर्ष। तो तीन वर्ष में चौदह में इसकी जनसंख्या ये है, तो दो हज़ार ग्यारह में क्या थी? तो एक्स मानना, एक्स गुणा दो परसेंट का मतलब एक बटा पचास, इक्यावन बटा पचास, इक्यावन बटा पचास, इक्यावन बटा पचास और बराबर इसको रख देना, आ जाएगा आपका डाटा। तो ये चीजें सिखा चुका हूं भाई। अब तीन वर्ष की बजाय ग्यारह से चौदह दे दिया, कर सकते हैं या नहीं कर सकते? Vishal one in fitness, how the जोश, बताओ भाई जोश कैसा है कैसा नहीं आप लोगों का? होंगी भाई गोलू, पेशेंस रख, ठीक है। सभी टाइप बोल दी तो सबकी सब ही टाइपें होंगी। अब एक बार इस क्वेश्चन को रोक लीजिए, यहां तक का तो मैंने दे दिया आप लोगों को। आप करते हैं भाई, जो बोला वो करके दिखाएंगे, ठीक है मेरे भाई। ये वाला क्वेश्चन करना एक बार सभी बच्चे, क्या आएगा क्या नहीं आएगा, फटाफट जवाब दो एक बार सबके सब। देखो भाई बोर्ड पे, हाँ इलेक्शन आएगा शिवानी, पेशेंस रखो। दिया गया है कि ए की आय का दस प्रतिशत, बी की आय का पंद्रह प्रतिशत, सी की आय का बीस प्रतिशत है। ए की आय का दस प्रतिशत बराबर है बी की आय का पंद्रह प्रतिशत और ये बराबर है सी की आय का बीस प्रतिशत। अगर ये डाटा दे रखा है हमसे, पहली लाइन में यही बोला, आप बोलोगे जी सर, तो आप मुझे बताओ कि पूछा क्या कि यदि उनकी आय का कुल योग अठहत्तर सौ रुपए है तो बी की आय बताओ। भाई सबसे पहले इन तीनों की आय का अनुपात निकालो, कैसे निकालेंगे? आप बोलोगे सर ये तो दे रखा है कि ए की आय का दस परसेंट, बी की आय का पंद्रह परसेंट, सी की आय का बीस परसेंट। तरीका देख लेना, प्रतिशत हटाओगे बटे सौ बटे सौ बटे सौ, तो वो सौ से सौ कटेंगे तो प्रतिशत से प्रतिशत उड़ा दो ना। पांच दूनी दस, पांच से काटा तीन, पांच से काटा चार, ये क्या हो गया सर दो ए, ये क्या हुआ सर तीन बी, ये क्या हुआ गुरुदेव चार सी। अब ए की वैल्यू निकालनी है तो क्या तरीका लगाओगे सर? ए को कवर कर लो, जो बच गया उनकी गुणा चार तिया सर बारह, ए की आ गई, आप बोलोगे हाँ सर। बी की निकालनी, बी को कवर करो, चार दूनी सर आठ, सी की निकालनी, सी को कवर करो, तीन दूनी सर छह, कटता हो तो सर दो से काटा छह, दो से काटा चार, दो से काटा तीन। अब एक बात बताओ, क्या क्लियर है क्या आप सबका? फटाफट जवाब दे दीजिए मुझे। 101% समझ में आया या नहीं आया? ए की आय 6, बी की आय 4 और सी की आय कितनी? गुरुदेव 3। ए की आय 6, बी की आय 4 और सी की आय 3, और तीनों की आय का योग कितना सर? 6 और 4 10 और 3 13 यूनिट, और तीनों का योग दे कितना रखा है सर? 7800 रुपए। अगर 13 यूनिट 7800 रुपए के इक्वल है तो 13 चीका अठहत्तर, एक यूनिट कितने की होगी सर? एक यूनिट होगी 600 की, एक यूनिट होगी सर 600 की। और पूछी बी की, तो बी की आय कितनी सर? 4। एक यूनिट 600 की तो 4 यूनिट कितने की सर? 4 गुना 6, 6 चौका 2400। तो आप लोगों का आंसर क्या आ जाएगा भाई? C is the correct answer. देख लीजिए ये टाइप क्लियर है या नहीं। इस टाइप का क्वेश्चन आपके पेपर में 2023 में नहीं पूछा गया, लेकिन 21 और 19 में पूछा गया था। तो मैंने ये टाइप इसलिए डाली कि आप लोगों की कवरअप हो, अगर 2024 में आ जाए तो आप उड़ा के आ पाओ। क्लियर है कि आप सभी का अच्छे से? फटाफट जवाब दे भाई। और जिन विद्वान बच्चों ने अभी तक सेशन को लाइक नहीं किया, फटाफट सेशन को लाइक कर दीजिए भाई। एक चुनाव का क्वेश्चन डाला था यहाँ पे, लीजिए भाई। अब चुनाव के जो क्वेश्चन पूछे गए ना पेपर में, वो ये क्वेश्चन करने के बाद इतने इतने लगेंगे छोटे छोटे। करो एक बार सभी बच्चे, इस क्वेश्चन का आंसर क्या आएगा क्या नहीं, या क्वेश्चन को पढ़ लो बस अच्छे से एक बार। पक्का पक्का हो गया निमिषा, बहुत अच्छी बात है भाई। गुरुजी आपका जितना भी धन्यवाद करें उतना कम है, क्योंकि आप इतना कीमती समय हम लोगों के लिए निकाले। लव you गुरुदेव। मैं आपसे वादा करता हूं कि सिलेक्शन लेकर आपसे मिलने जरूर आऊंगा। भाई आप सिलेक्शन लीजिए, 40 में से 40 अंक लाइए, कमेंट करके भी बता दोगे तो भी मेरा दिल खुश होगा, ठीक है। आपका दिल करे मिलने का तो आप जरूर आना, वो अभी भी आ सकते हो आप, लेकिन सिलेक्शन के बाद जो खुशी होती है वो एक अलग ही होती है भाई। देखो भाई, जिन विद्यार्थियों ने अभी तक सेशन को लाइक नहीं किया, फटाफट सेशन को लाइक कर दीजिए भाई। देखो, दो उम्मीदवारों के बीच एक चुनाव में 10% मतदाताओं ने अपना वोट नहीं डाला, डाले गए मतों के 5% वोटें अवैध घोषित हो गई। भाई आपके गांव में इलेक्शन हुए, इलेक्शन के अंदर 10% व्यक्ति ऐसे हैं वो बोले कि भाई हम वोट ही नहीं डालेंगे। 10% लोग कैसे हैं? बोले कि हम वोट नहीं डालेंगे। हम बोले मत डालो भाई। तो 10% लोग कैसे हैं जो वोट नहीं डालते। अब जिन्होंने वोट डाली उनमें से 5% ऐसे हैं, 5% ऐसे हैं जिन्होंने वोटें अवैध कर दी, खराब कर दी। कुछ गांव में बड़े बूढ़े होते हैं ना, वो बोलते हैं अरे यार मेरी वोट तो खराब हो गई ना, मेरी कांग्रेस के खाते में गई ना बीजेपी के खाते में गई।
मैंने तो दोनों बटन दबा दिए, तो उनको इनवैलिड वोट बोलते हैं। आगे, सफल उम्मीदवार को वैध मतों का 55% प्राप्त हुआ। जो जीतेगा, जो हारेगा, जिनको वोटें मिलेंगी वो किन में से मिलेंगी? जो डाली गई हैं और जो वैलिड है, अच्छी वोट है, उन्हीं में से मिलेगा ना। आप बोलोगे जी सर। अब देखो, दो उम्मीदवारों के बीच एक चुनाव में 10% लोगों ने वोट नहीं डाले, डाले गए का 5% अवैध हो गए। सफल उम्मीदवार को वैध मतों का 55% प्राप्त हुआ और वह 1710 वोटों से जीत गया। गणना करें कि कुल मतदाताओं की संख्या कितनी थी या कुल कितने मतदाता नामांकित थे। तो कुल मतदाता हमने मान लिए वी, वी नहीं एक्स ही मानो। कुल वोट कितनी मान ली? एक्स। एक्स का 10% ने नहीं डाली। टोटल डालने वाले लोग हैं जिनका नामांकित नाम है वो है एक्स। 10% ने नहीं डाली तो टोटल का कितने परसेंट ने डाली? सर 90% ने। टोटल के 90% ने डाली। अब ये कौन लोग हो गए सर? जो डालने वाले हैं। भाई टोटल का 90% कर दिया तो ये वो आ गए ना जो डालने वाले हैं। अब जिन्होंने डाली इनका 5% अवैध हो गई, तो भाई इनका 5% अवैध हुई तो जो डाली गई उनका वैध कितनी बची, अच्छी कितनी बची सर? 95%। अब एक बात का जवाब दो, जो टोटल वोटर या टोटल व्यक्ति जो नामांकित है उनके 90% ने डाली तो ये डाली गई वोट हो गई, उनके 5% खराब हो गई तो अच्छी कितनी बची? डाली गई का अच्छी बची 95%। अब जो ये डाली गई अच्छी वोटें हैं इसमें से जीतने वाले को मिली 55, तो हारने वाले को कितनी मिली होगी सर? 45। भाई किसका? भाई जो डाली गई अच्छी वोटें हैं उनका 55%, अरे वैध का 55% जीतने वाले को तो हारने वाले को मिला 45, तो जीत हार हुई कितने से सर? 10 से। और जीत हार हुई कितने से सर? 1710 से। बस भाई ये एक लाइन सिखाना चाहता था, अगर ये एक लाइन सीख ली तो इतना बड़ा क्वेश्चन सिर्फ एक लाइन में खत्म कर दिया मैंने यहीं पे। देख लीजिए अच्छे से, सौ से भी मान के बता देंगे भाई। एक बच्चा बोल रहा है सर सौ से मान के बता दोगे? जरूर बता देंगे भाई, आपके मन की इच्छा मन में नहीं रहनी चाहिए, समझ गए भाई। अब देखो प्रतिशत हटेगा तो सर बटे सौ, नब्बे बटे सौ, ये सबसे बेस्ट कंसेप्ट है जो मैं प्रतिशत के अंदर सिखाता हूं। अब देखो दस प्रतिशत हटेगा तो बटे सौ बराबर आ गया, कटता हो तो काटो सर, एक जीरो से एक जीरो, सर एक जीरो से एक जीरो, दूसरा मार्कर यूज कर लो सर काटने के लिए, लीजिए भाई। और भी कटता है सर, उन्नीस से पांच उन्नीस से नौ, और भी कटता है सर, नौ एकम नौ, नौ एकम नौ, पांच से काटोगे सर दो, दो गुना सौ गुना सौ क्या हो जाएगा सर बीस हजार। यहाँ पे भाग में वहां पे जाएगा तो गुना में, तो एक्स की वैल्यू आ जाएगी गुरुदेव बीस हजार। क्लियर है आप सभी का? अब कुछ बच्चे चाहते हैं कि सर सौ से और सिखा दिया जाए, कुछ बच्चे चाहते हैं सर सौ से और सिखा दिया जाए, और कुछ बच्चे ये चाहते हैं कि सर एक बार इसको रिपीट कर दिया जाए, तो रिपीट भी कर देता हूं। देखो टोटल वोट मानी एक्स, एक्स का दस परसेंट ने नहीं डाली तो डाली नब्बे परसेंट ने। अगर मैं सिर्फ इतना डाटा देखूं, एक्स का नब्बे परसेंट कर दिया तो ये कौन सी वोटें होगी, जो डाली गई वोटें हैं वो। अब पांच परसेंट लोग ऐसे हैं जिनकी इनवैलिड हो गई, तो जो डाली गई है, अब ये कौन सी वोटें हैं सर, जो डाली गई है, जो ये डाली गई है इनका पिचानवे प्रतिशत अच्छी बची ना, आप कहोगे हाँ सर, तो डाली गई का पिचानवे प्रतिशत अच्छी बची, तो इन अच्छी का पचपन परसेंट मिला एक को, तो दूसरे को भी कितना मिला सर, पच सॉरी पैंतालीस, तो जीत हार कितने से हुई सर, दस से। तो जो डाली गई अच्छी वोट है उनके दस परसेंट से जीत हार हुई, और जीत हार हुई कितने से, सत्रह सौ दस से। तो ये पूरी लाइन सत्रह सौ दस के बराबर, ये प्रतिशत का वो संख्या का काटा तो सोल्व किया तो क्या आया सर बीस हजार। देख लीजिए भाई, स्क्रीनशॉट लेना वो ले सकते हैं। इससे बेस्ट कंसेप्ट आपको इस धरती पर नहीं मिल सकता। अब देखना, कुछ बच्चे सौ मानकर बोल रहे हैं, टोटल वोटें सौ मान ली, कितनी मान ली सौ, कितने प्रतिशत ने नहीं डाली, आप बोलोगे सर दस प्रतिशत ने। दस प्रतिशत लोग ऐसे हैं जिन्होंने नहीं डाली, तो डाली दस ने नहीं डाली ना, तो डाली कितने ने सर, नब्बे ने डाली। ये नब्बे लोग कौन है जिन्होंने डाली, ठीक है आगे पढ़ो सर, पांच प्रतिशत अवैध हो गई, अगर पांच प्रतिशत हो गई अवैध इनवैलिड, तो भाई नब्बे का पांच प्रतिशत इनवैलिड, नब्बे का पांच प्रतिशत, प्रतिशत हटा तो बटे सौ, जीरो से जीरो, नौ पांचे पैंतालीस, पैंतालीस बटे दस का मतलब चार पॉइंट पांच, तो चार पॉइंट पांच यूनिट खराब हो गई, तो अच्छी कितनी बची सर पिचानवे प्रतिशत, डाली गई का पिचानवे प्रतिशत वैलिड होंगी ना, आप बोलोगे हाँ सर, तो नब्बे का पिचानवे प्रतिशत निकालोगे तो पिचासी पॉइंट पांच आ जाएगा। अरे नब्बे में से साढ़े चार खराब हुई तो पिचासी पॉइंट अच्छी बची ना। ये वो वोट है जो डाली गई और अच्छी है। अब इसमें से एक जीतने वाले को, विनर को तो मिला कितना प्रतिशत सर पचपन, और हारने वाले को कितना मिला सर पैंतालीस, लूजर को। अब पिचासी पॉइंट पांच का पचपन प्रतिशत निकालना ये आ जाएगा, और पैंतालीस प्रतिशत निकालना तो आपका ये आ जाएगा। इन दोनों का अंतर सत्रह सौ दस के इक्वल रखना और फिर एक यूनिट की वैल्यू निकालना, फिर सौ के इक्वल रखना। पेपर में ये ग्राफ बनाने जाना है क्या आपको?
लो भाई ये भी बता दिया, आपको जो अच्छा लगे वो अपना सकते हो। क्लियर हो गया भाई आप सबका? अब आते हैं चुनाव वाले उसी क्वेश्चन पे जो SSC GD ने पूछा आपसे। देखना क्या पूछा आपके इस क्वेश्चन में, फटाफट पढ़े सभी बच्चे। बस भाई आपकी क्लास चलेगी 20 मिनट और 20 मिनट में बची हुई टाइपें खत्म कर देते हैं। ठीक है मेरे प्यारे भाइयों, जिन बच्चों ने अभी तक सेशन को लाइक नहीं किया फटाफट सेशन को लाइक कर दीजिए। चलो भाई करो एक बार इस क्वेश्चन को, 30 सेकंड का समय दिया आप लोगों को। बताओ भाई क्लियर है क्या आप सभी का? क्लास होगा विशाल भाई ऐप पर रात को 9 बजे, समझ गए? अब देखो ध्यान से क्या कहा आपके क्वेश्चन में कि एक चुनाव में दो उम्मीदवार एक दूसरे के खिलाफ थे। भाई चुनाव में तो दो उम्मीदवार होंगे तो एक दूसरे के अपोजिट ही होंगे, दोनों एक दूसरे के दोस्त हो गए तो कौन जीतेगा और कौन हारेगा। सो सिंपल, आसान सी बात है, साधारण सी बात है। देखो दो उम्मीदवार एक दूसरे के खिलाफ थे, एक उम्मीदवार को 44% मत मिले, प्राप्त हुए, और वह 7488 मतों से हार गया। विजेता को कितने वोट मिले? सुनो, अगर हारने वाले को 44% मिले लूजर को, तो विनर को कितने मिले होंगे सर? 100 में से 44 इसे मिले तो उसे मिले होंगे गुरुदेव 56। अरे 56 और 44 सर 100, तो जीत हार कितने से हुई सर? जीत हार हुई 12% से। जीत हार कितने से हुई गुरुदेव? 12% से। और जीत हार हुई कितने से सर? 7488 से। 7488 से। अरे हमारे अकॉर्डिंग हारने वाले को 44, जीतने वाले को 56, जीत हार हुई 12 से, और जीत हार हुई कितने से? 7488 से। पूछा क्या है, विजेता को कितने वोट मिले? तो देखना ध्यान से भाई, ये बताने कि विजेता को कितने मिले, तो पहले एक परसेंट निकाल लो, किससे? चार तिया बारह, बारह से काट दो ना यार, क्यों टाइम लगा रहे हो? कुछ बच्चों को संतुष्ट करने के लिए इतने छोटे छोटे डाटा मत कटवाओ। बारह एकम बारह, बारह छिका बहत्तर, कितना बचा भाई? दो आठ, बारह दूनी चौबीस, बारह चौक अड़तालीस, आ गया भाई छह सौ चौबीस। एक परसेंट अगर छह सौ चौबीस के बराबर है तो जीतने वाले को छप्पन परसेंट मिला, तो छप्पन परसेंट कितने के बराबर होगा गुरुदेव? एक परसेंट अगर छह सौ चौबीस का है, दो परसेंट होगा तो गुणा दो, लेकिन छप्पन परसेंट है तो गुणा छप्पन करना पड़ेगा। लीजिए भाई, अब इनकी गुणा कर देना आप लोगों को। बिल्कुल ठीक है भाई, D for Dharmendra Dagar sir ही आएगा, आपका आंसर आ जाएगा भाई। इन दोनों की गुणा करोगे आप तो चौंतीस हजार नौ सौ चवालीस। दूसरा तरीका देख लीजिए जो मैं आप लोगों को सिखा रहा था। आप बोलोगे सर इस क्वेश्चन में भी तो सिखाओ, तो देखो टोटल वोटें नहीं माननी इस बार। इस बार क्या कहा कि जीत हार की तो ये दे रखी है, विजेता देखो हारने वाले को मिला चवालीस तो जीतने वाले को मिला छप्पन। आप बोलोगे जी सर जीतने वाले को कितना मिला गुरुदेव? छप्पन। ठीक है भाई, सबसे पहले आप एक बात सोचो, ये टोटल वोट है एक्स, एक्स का देखो जीत हार कितने से हुई सर? बारह परसेंट से। अब ये आ गया आप लोगों का एक्स का बारह परसेंट निकालोगे, प्रतिशत हटेगा तो बटे सौ बराबर कितने से हुई भाई? चौहत्तर सौ अट्ठासी से। यहां से आप एक्स की वैल्यू निकाल लेते हो, आप बोलोगे जी सर यहां से टोटल वोटें आ गई। अब उन टोटल का छप्पन परसेंट निकाल देना, आपका ये आंसर आ जाएगा। ये अच्छा लगे तो ये अपनाओ, वो अच्छा लगे तो वो अपनाओ, और मुझे जवाब दो, क्लियर है क्या आप सभी का? फटाफट जवाब दो भाई। वेरी गुड इवनिंग भाई। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। शिवानी बोल रही है परसेंटेज का चैप्टर खत्म। नहीं भाई अभी बचा हुआ है शिवानी, ठीक है। एक भी वो टाइप नहीं छोड़ूंगा कि आप ये बोलो कि सर अभी तो वो टाइप रह गई हमारी। देखो फटाफट क्या कहा नेक्स्ट क्वेश्चन में, थोड़ा सा स्पीडली करो। अब थोड़े से लूज हो गए क्योंकि जो जो समय बढ़ता जा रहा है आप लोगों का जोश कम होता जा रहा है, क्योंकि आपके अंदर नहीं है कैलिबर तीन तीन घंटे पढ़ने का, और मैं वो कैलिबर बनाना चाहता हूं आप सबका कि आप सब कर सकते हो, कर सकते हो तो लगे रहो, समझ गए? जो टिका लास्ट तक वही कामयाब बच्चा है, क्योंकि सबके अंदर नहीं है वो कैलिबर इतना इतना पढ़ने का। आप पढ़ सकते हो। अविनाश पटन जी धन्यवाद, गुरुजी नाइस क्लास, धन्यवाद भाई आपका भी। अब देखो, एक चुनाव में केवल दो उम्मीदवार होते हैं, एक व्यक्ति को चालीस प्रतिशत वोट मिले और वह पचास वोटों से हार गया। यह मानते हुए कि कोई भी वोट अवैध नहीं थे, वोटों की कुल संख्या बताएं। सुनो अब, एक व्यक्ति को 40% मिला तो दूसरे को कितना मिला होगा सर? 60। तो टोटल का कितना परसेंट से जीत हार हुई सर? 20% से। और जीत हार हुई कितने से सर? पचास पर, 50 वोटों से। अगर ये प्रतिशत हटेगा, अगर ये प्रतिशत हटेगा तो हटाने के लिए क्या करेंगे सर? हटाने के लिए करेंगे बटे सौ। अब सर एक जीरो से एक जीरो, दो से काटा पच्चीस, पच्चीस गुणा दस करोगे तो एक्स की वैल्यू आ जाएगी गुरुदेव ढाई सौ। एक्स की वैल्यू क्या आएगी गुरुदेव? ढाई सौ। C is the correct answer. ये तो वो तरीका हो गया। दूसरा तरीका जो आप पूरा एक्सपेंड करके करते हो वो और देख लीजिए, अति आवश्यक है आप लोगों के लिए कि एक उम्मीदवार को मिला 40% तो दूसरे को मिला होगा 60%। गुरुदेव जीत हार हुई 20% से, जीत हार हुई 20% से, लेकिन जीत हार हुई कितने से सर? 50 से। 0 से 0, तो भाई 1% कितने के बराबर सर? 2.5 के। तो 100% कितने के बराबर गुरुदेव? गुणा 100, क्या आ जाएगा भाई यहां से भी 250। जो आपको अच्छा लगे, ये अच्छा लगे तो ये अपनाओ, ये अच्छा लगे तो ये अपनाओ। पेपर में बस क्वेश्चन उड़ा के आओ, कोई भी मेथड अपनाओ लेकिन क्वेश्चन उड़ा के आओ। समझ गए सभी बच्चे? सर फास्ट प्लीज। चलो भाई शिवम वर्मा फिर से एक फॉर्मेट में, फॉर्मेट में नहीं, फिर से एक फॉर्म में आते हैं, उसी स्पीड वाले फॉर्म में। भाई सुबह 8 से लगा हुआ हूँ, शाम के 5 बज चुके हैं। कितने घंटे हो गए? 5 और 4, 9 घंटे हो गए लगातार पढ़ाते हुए, और रात के 11:30 बजे तक पढ़ाना है। तो यार इंसान हूँ, खाना तक खा नहीं रखा आज मैंने। महेश बोल रहा है सर मैं स्टार्ट से ही लाई हूँ। बहुत अच्छी बात है भाई, तो बहुत कुछ सीखा होगा आपने। वेरी नाइस क्लास सर, धन्यवाद भाई। तिवारी जी पूछ रहे हैं सर कब क्लास खत्म होगी? जब सब टाइपें खत्म होंगी। ये कहा था ना कि परसेंटेज पूरी खत्म होगी तो कुछ छोड़ दूंगा नहीं, समझो आप इस बात को। छूट गया तो आप ये सोचोगे कि सर ये तो कराया नहीं। देखो दो उम्मीदवारों के बीच एक चुनाव में एक उम्मीदवार को कुल वैध मतों का 48% मिला, 18% मत अवैध थे। यदि कुल मतों की संख्या 17,500 थी तो दूसरे उम्मीदवार को मिले वैध मतों की संख्या कितनी है? सुनना ध्यान से, टोटल वोटें दे रखी है 17,500, टोटल वोटों की संख्या कितनी है? आप बोलोगे गुरुदेव 17,500 है टोटल वोटें। 17,500 में से 18% अवैध है, 18% क्या है? अवैध। तो वैध कितनी बची सर? 82%। अच्छी कितनी बची गुरुदेव? 82%। टोटल वोटों का 82% निकालोगे तो वैध मत आ जाएंगे आपके, क्या आ जाएंगे? वैध मत। अब आगे पढ़ना क्या कहा क्वेश्चन में कि जीतने वाले को, सुन लीजिए, एक उम्मीदवार को कुल वैध मतों का मिला 48%, तो दूसरे को कितना मिला होगा वैध का? सर 52%। कितना मिला होगा? 52%। अब ये वैध ही तो है, आप बोलोगे हाँ सर, टोटल का 18% छोड़ दिया तो टोटल का 82% ये वैध है, वैध का 48% एक ले गया तो ये दूसरे को कितना मिलेगा सर? 52%। बस भाई काट दीजिए, सोल्व कर दीजिए, आपका आंसर आ जाएगा। फटाफट बताइए क्या आएगा क्या नहीं। आप बोलोगे सर दो जीरो से दो जीरो काट देंगे, और भी कटता है क्या सर? पांच से काटेंगे, पांच तिया पंद्रह, पांच पांच पच्चीस, पांच से काटेंगे सर बीस, और भी कटता है क्या? हाँ सर, पांच से सात, पांच से चार। अब सर दो से काटेंगे, दो दूनी चार, दो छीका बारह, दो से काटेंगे सर तेरह, सर तेरह सात इक्यानवे और दो है क्या लास्ट में? अरे दो दो है, ठीक है। तो देखो गुणा कर दो सर, सात गुना बयासी गुना तेरह, अगर यूनिट डिजिट से करते हो तो क्या आएगा आपका सर? सात दूनी चौदह, चार तिया बारह, आखिरी का अंक दो आएगा। किस किस के है भाई? डी और सी के, ये दो तो होंगे नहीं, क्या आंसर होगा? क्या तो डी क्या सी? तो आप एक बार जज करके देखिए क्या हो सकता है। D for Dharmender Dagar sir ही हो सकता है, ये नहीं होगा, लेकिन आप पूरी गुणा कर लेना भाई, तेरह सात इक्यानवे, इक्यानवे गुणा बयासी करोगे तो आप लोगों का एक्यूरेट डाटा आ जाएगा। क्या आ जाएगा? इक्यानवे गुणा बयासी करने पर आप लोगों का रिजल्ट आ जाएगा चौहत्तर सौ बासठ। क्लियर है क्या आप सभी का भाई? फटाफट बताओ। एक बच्चा बोल रहा है सर जिम भी जाना है, अरे नालायक पहले कामयाब हो जाओ उसके बाद जिम में चले जाना, समझ गए? ठीक है विक्की पवार, पीडीएफ हाथों हाथ मिलेगा आपको, टेंशन फ्री रहे। नेक्स्ट क्वेश्चन करें फटाफट, क्या कहा आपके नेक्स्ट क्वेश्चन के अंदर देखिए। हाँ भाई फनी ट्यूब मान लिया, सही पहचाना और आपने, ठीक है। एक चुनाव में दो उम्मीदवार ए और बी थे, निर्वाचन क्षेत्र में मतदाताओं की कुल संख्या नब्बे हजार थी और कुल मतों का सत्तर प्रतिशत मतदान हुआ था। यदि मतदान में से साठ प्रतिशत ए के पक्ष में डले तो बी के पक्ष में कितने? सुनिए ध्यान से, टोटल मतों की संख्या कितनी है भाई? नब्बे हजार। अब सुनो, कुल मतों का सत्तर प्रतिशत मतदान हुआ, टोटल मत है नब्बे हजार, नब्बे हजार का सत्तर प्रतिशत मतदान हुआ। ये कौन सी वोटें हो गई सर? जिन वोटों को व्यक्तियों ने डाला, तीस परसेंट वो थे जो वोट डालने नहीं गए, तो कितना मतदान हुआ? नब्बे हजार का सत्तर प्रतिशत, नौ सात तिरसठ, तिरसठ हजार आ जाएगा। लेकिन हमें पूरा सोल्व करने की जरूरत नहीं, इतना ही छोड़ दो। नब्बे हजार का सत्तर परसेंट निकालने का मतलब ये टोटल वो वोटें हैं जो डाली गई हैं। अब सुनो, इनमें से साठ परसेंट मिली पहले को, ए को, तो दूसरे को कितने मिली सर? चालीस परसेंट मिली। खत्म हो गया क्वेश्चन, बस यही बताना था। क्या आप लोग नहीं बता सकते सर? बता सकते बिल्कुल, तो बता दो ना भाई।
दो जीरो से दो जीरो, दो जीरो से दो जीरो, नौ सात तिरसठ गुना चालीस, दो जीरो एज इट इज, चार तिया बारह, चार छह चौबीस और एक पच्चीस, पच्चीस हजार दो सौ, पच्चीस हजार दो सौ। B is the correct answer. B four बहुत अच्छा क्वेश्चन और आपके किस शिफ्ट में आया? SSC GD ने 10 जनवरी 2023 को थर्ड शिफ्ट के अंदर पूछा। देख लीजिए भाई, फटाफट बताएं। कुंज बिहारी बोल रहे हैं बी फोर बिंदास धर्मेंद्र सर, धन्यवाद भाई। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन फटाफट देखें सभी बच्चे, क्या आएगा क्या नहीं आएगा। आप बोलोगे सर ए और बी दो उम्मीदवार हैं, उनके बीच में चुनाव हुआ, बी ने 16,200 मत प्राप्त किए, ए को कुल मतों के 8% से हराया। यदि कोई अवैध मत नहीं है तो ए और बी के मतों में कितना अंतर है? एक बात बताओ, 8% से हराया ना भाई, कितने प्रतिशत से हराया? 8% से। सोचना, टोटल 100% वोटें हैं तो विनर को 8% ज्यादा मिला। भाई 100 में से 8% तो गई, तो बची कितनी सर? बानवे। बानवे को दो जगह बांटोगे तो कितना आएगा सर? 46 और 46। क्या आएगा सर? 46 और 46। तो 46 और 8 54, तो जीतने वाले को मिला होगा सर 54 और हारने वाले को मिला होगा गुरुजी 46। देख लीजिए ध्यान से, इससे साधारण और सरल तरीके से और चीजें क्या सिखाऊं मैं आप सबको, बताओ कि देखो 8% ऐसे हैं कि जिनसे वो हार गए तो 8% विनर को ज्यादा मिली, 100 में से 8% जीतने वाले के पक्ष में गई है तो बची हुई 92% तो आधी आधी ना। आप बोलोगे जी सर, तो टोटल वोटे विनर को 54 और हारने वाले को लूजर को 46, तो डिफरेंस देखो कितने का सर, 8 का ही तो है। तो लीजिए भाई खत्म हो गया। अब देखो ध्यान से, ए को और बी को, ए ने बी ने इतने मत प्राप्त किए और ए को कुल मतों के इतने से हराया, तो बी को ज्यादा मिला भाई 8%, तो बी को मिला 54%, तो ए को मिला कितना परसेंट सर? 46%। तो हमारे अकॉर्डिंग जीत हार कितने से हुई गुरुदेव? 8% से। और जीत हार हुई कितने से सर? जीत हार तो हुई है 8% से, लेकिन बी की टोटल वोटें 54% है, लेकिन संख्या में टोटल वोटें दी कितनी सर? 16,200। अगर 54% 16,200 के बराबर है, कटता हो तो काटो ना भाई फटाफट। आप बोलोगे सर 9 से काट देंगे, 9 एक कम 9, 7 9 आठ बहत्तर और 2 0। हाँ सर 9 से काटेंगे, 9 छिका चौवन, छह एक कम छह, छह तिया अठारह, सर 1% 300 के बराबर आएगा। तो अंतर कितना है सर? 8% का। अगर 1% 300 की तो 8% सर 8 गुणा 300, 8 तिया 2400, क्या आंसर आ जाएगा भाई? A is the correct answer. ये कब पूछा गया सर? 13 जनवरी 2023 को पहली शिफ्ट में पूछा गया SSC GD के एग्जाम में ही हमारे में। हाँ यार ना, क्लियर है ना सभी विद्वान बच्चों का? फटाफट जवाब दीजिए मुझे। फिर बढ़ते नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ।
और जिन विद्वान बच्चों ने सेशन को अभी तक लाइक नहीं किया है, फटाफट सेशन को लाइक कर दीजिए भाई। अब चुनाव बेस के क्वेश्चन अब नहीं अटकने आपके कोई भी, जो भी चुनाव के क्वेश्चन है सभी बच्चे ट्राई योरसेल्फ कर सकते हो भाई आप सब। ये क्या आ गया, अगली टाइप आ गई। आराम से स्क्रीनशॉट लेना और पीडीएफ में मिल जाएंगे, जहां पे मैंने एचडब्ल्यू लिख रखा है उन सभी क्वेश्चन को टेलीग्राम से डाउनलोड करोगे पीडीएफ को और एक एक क्वेश्चन को करके देखोगे और उनको कमेंट में जवाब दोगे कि सर मेरा ये ये आया, और जो आपके डाउट आए वो टेलीग्राम पे आप डाउट ग्रुप में पूछ सकते हो भाई। Maths by Dharmender Dagar sir. भाई अगर एक बार और रिपीट करने लग गया तो सेशन और ज्यादा चला जाएगा, ठीक है। अब बस पंद्रह मिनट के अंदर इस क्लास को खत्म करने वाले हैं, जो भी बची हुई टाइप है उनको खत्म करना चाहता हूं। यदि x और y का अनुपात तीन अनुपात चार है तो x और y के बीच संबंध ज्ञात कीजिए। भाई ये संबंध बड़ी खतरनाक चीज है, ये रिलेशन है ना, अब करना पड़ेगा, मजबूरी है x और y के बीच में। अब देखो ऑप्शन देखो क्या कहा आपके ऑप्शन में, आप सब जवाब दोगे। देखो भाई पहला ऑप्शन क्या है आप सबका कि y का पिचहत्तर प्रतिशत और y x का एक सौ तैंतीस प्रतिशत है। X is eighty percent of y and x, ये क्या दे रखा है, कुछ भी, y का अस्सी प्रतिशत है, y का पैंतीस प्रतिशत है, ये होगा x y का पैंतीस प्रतिशत है, x y का, x y x का एक सौ बीस प्रतिशत है। ये चीजें आएंगी, देख लीजिए मैं दोनों निकालने सिखा देता हूं आप लोगों को। जो ये x है, x ये y का कितना प्रतिशत है सर, गुणा कर दो, लीजिए भाई, चार से काटा पच्चीस, पच्चीस दिया सर पिचहत्तर, पिचहत्तर परसेंट है। कौन है सर, ये ऊपर x था, x जो x है ना, x ये y का पिचहत्तर प्रतिशत है गुरुदेव, y का पिचहत्तर प्रतिशत है। तो है क्या ऑप्शन सर, x y का पिचहत्तर प्रतिशत था तो सही यार, एक ऑप्शन यही था क्या, x is eighty percent, ये नहीं हो सकता, x is नहीं हो सकता, y is one twenty percent of x। अब y का और निकाल के देखो भाई एक बार, ये और थोड़ा सा समय ले गई आपकी छोटी सी चीजें एक दो। देखो कि y का पूछा जाए तो चार बटा तीन गुणा सौ, y पूछा है तो y ऊपर x नीचे, क्या हो जाएगा सर चार सौ बटा तीन, तीन से भाग करोगे तीन एकम तीन, सर दस, तीन तिरानवे, क्या बचा सर तीन तिरानवे, एक सौ तैतीस पॉइंट तीन तीन प्रतिशत आएगा। अब देखो x तो y का पिचहत्तर प्रतिशत है और y x का कितना है सर तैतीस पॉइंट एक सौ तैतीस पॉइंट तीन तीन। अब देखो first option both x is five percent, अरे ये टाइपिस्ट को मैं जान से मारूंगा, 75 आएगा यहाँ पे कि both x is 75% of y and y is 133.33% of x। आपका A is the correct answer. A में बस ये टाइपिंग की एरर कर रखी कि हिंदी में तो 75% दे रखा है, इंग्लिश में ओनली 5 लिख रखा था। आप जब भी, भी मेरे से मिलने आओ ना सिलेक्शन लेने के बाद, जो ये टाइपिस्ट है इन दोनों को अपने साथ ले जाना और रास्ते में कहीं पर छोड़ देना, गुमनाम रास्ते में, कि दोबारा से मेरे पास ना आ पाए। समझ गए सभी बच्चे? चलो भाई नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं, फटाफट देखें सभी बच्चे। और जिन विद्वान बच्चों ने अभी तक सेशन को लाइक नहीं किया, फटाफट सेशन को लाइक करें। अरे जंगल में नहीं, किसी भी गुमनाम रास्ते में छोड़ देना, ठीक है। देखो भाई ये आपका है SSC GD का ही टैग नहीं है, तो ये 2021 या 19 का क्वेश्चन मिलेगा, 21 का मिलेगा मेरे अकॉर्डिंग। दो व्यक्तियों ए और बी के वजन क्रमशः पांच अनुपात तीन के अनुपात में ए का वजन 5% बढ़ गया, ए और बी का कुल वजन 15% वृद्धि के साथ 92 किलोग्राम हो जाता है, तो बी के वजन में प्रतिशत वृद्धि ज्ञात कीजिए। देखना भाई ध्यान से, एक है आपका ए, एक है आपका बी, इन दोनों के वजन का अनुपात है पांच अनुपात तीन। इन दोनों के वजन का अनुपात कितना है भाई? आप लोग बोलोगे सर पांच अनुपात तीन। अब सभी बच्चे बताएंगे फटाफट मुझे कि ए के वजन में कितने की वृद्धि हुई? सर 5% की। अगर आसान बनाने के लिए मैं आपको एक छोटा सा तरीका बता देता हूं, अगर यहां पे 100 से गुणा करते तो यहां पे भी 100 से गुणा कर सकते हैं। पांच अनुपात तीन बोलो या पांच सौ तीन सौ बोलो, एक ही बात है। मैं 5 रुपए कमाता हूं, आप 3 रुपए कमाते हो। मैं 50 कमाता तो आप 30 कमाते हो, आप मैं 500 कमाता तो आप 300 कमाते हो, मैं 5000 कमाता तो आप 3000 कमाते हो, मैं 5 लाख कमाता तो आप 3 लाख कमाते हो, मैं 5 करोड़ कमाता तो आप 3 करोड़ कमाते हो। यही मतलब होता है ना अनुपात का। अज्यूम किया है समझाने के लिए, समझ गए? 5 3 था तो 500 और 300, ए के वजन में 5% की वृद्धि हुई, 5% बढ़ा। देखो अब फायदा क्या होगा, 500 का 5% निकालोगे, प्रतिशत हटेगा गुरुदेव बटे 100, दो जीरो से दो जीरो, पांच पांच पच्चीस, पांच प्रतिशत आएगा सर 25, मतलब 25 बढ़ गया, 500 से हो गया गुरुदेव 525। लो भाई ए का वजन 525 हो गया। अब अब आगे बढ़ो, ए और बी का कुल वजन 15% की वृद्धि हुई। ए और बी के वजन में कितने की सर? ए और बी का टोटल वजन है कितना सर? 800। ए और बी का है कितना? 800, लेकिन वृद्धि हुई कितनी? 15% की, तो 800 का 15% निकालो सर, पंद्रह आठे एक सौ बीस, सर 120 आया, तो 800 से कितना हो गया सर? 120 बढ़ा तो 920 हो गया। 15% बढ़ने का मतलब क्या होता है भाई?
800 का 15% निकालोगे तो 120 आएगा, कितना हो जाएगा गुरुदेव? 900। अब आगे देखो क्या कहा क्वेश्चन में कि वृद्धि के साथ 92 किलोग्राम हो जाता है, तो बी के वजन में कितने प्रतिशत की वृद्धि हुई? ध्यान से समझ लेना भाई। अब हमारे अकॉर्डिंग दोनों का कितना unit sir? One two sorry nine two zero, नौ सौ नब्बे, नाइन हंड्रेड एंड ट्वेंटी, नौ सौ बीस यूनिट है हमारे अकॉर्डिंग ए और बी का अब वजन, लेकिन दिया कितना सर? 92 किलोग्राम। तो हमारा 920 अगर 92 किलोग्राम के बराबर है, अब देखो हमारी एक यूनिट कितने की होगी सर? बानवे बटे नौ सौ बीस, बानवे एकम बानवे से दस, एक बटा दस किलोग्राम के। जहां हमारा एक होगा वहां एग्जामिनर का एक बटा दस किलोग्राम होगा। अब समझो सभी बच्चे क्या आएगा क्या नहीं। आप बोलोगे सर अब बताना है कि बी के वजन में कितने प्रतिशत की वृद्धि हुई। तो एक बात बताओ, बी का वजन कितना बढ़ा सर? 25 बढ़ा। कितना बढ़ा सर? 25। सॉरी, बी का 25 कैसे बढ़ा, ये तो निकालने की भी जरूरत नहीं थी, कहां दिमाग गया हुआ था यार। कोई बात नहीं, इससे भी करा दूंगा, देख लीजिए। 500, 300, 800 था, टोटल बढ़ गया 920 हो गया ए और बी का। ए का 525 हुआ तो बी का कितना हुआ सर? देखो 5, 11 में से 2 गया 9, और ये क्या आएगा सर? 8 में से 5 गया 3, तो बी का 395 होगा। ये इतना निकालने की कोई जरूरत नहीं थी, क्वेश्चन पूरा ना पढ़ने का रिजल्ट है ये। क्राइम मेरे साथ हुआ है अभी अभी, समझ गए। अब देखो बी का वजन 300 से 395 हो गया तो कितना बढ़ा सर? 95। कितने से बढ़ा गुरुदेव? 300 से। प्रतिशत हटाने के लिए बटे सौ, लगाने के लिए गुणा सौ, दो जीरो से दो जीरो, तीन एकम तीन तिया तीन एकम और दो जीरो तीन छह छह छह, ये आ जाएगा भाई आपका इकतीस पॉइंट छह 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 छह, तो इकतीस पॉइंट छह सात कर सकते हैं। क्या आंसर आएगा? A is the correct answer. A को लॉक कर दिया जाए भाई। अगर ये क्वेश्चन आप लोगों के पेपर में आए तो क्या मैं उम्मीद लगा सकता हूं कि आप सब उड़ा कर आओगे? फटाफट बताओ। सर मैंने आज क्लास नहीं ली, कल से सभी क्लास लाइव लूंगी। लेट हो गई, कोई बात नहीं भाई। सर प्लीज वीडियो एप्लीकेशन पर डाल देना। अरे ये वीरेंद्र भाई आपकी यूट्यूब पर एज इट इज रहेगी, ठीक है। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं, फटाफट देखो। शराब और पानी के क्वेश्चन आने शुरू हो गए हैं भाई, कुछ भी आएगा, पेपर है, एग्जामिनर का दिमाग है, कुछ भी पूछेगा, है ना। अब देखो देखो भाई फटाफट। शराब और पानी का एक घोल क्रमशः सात अनुपात एक के अनुपात से बना है, इस घोल में शराब का प्रतिशत सांद्रता क्या है? एक बात बताओ मुझे छोटी सी भाई, शराब, शराब को बोलते हैं वाइन, मुझे तो नाम ही आज पता चला कि वाइन क्या होती है, शराब क्या होती है। अरे शराब होती है, ये वाइन होती है, समझ गए। और वाटर, वाटर का तो पता है कि ये तो पीते हैं सब, लेकिन शराब बड़ी बेकार चीज बताई है ना भाई। अब देखो वाइन का और वाटर का रेशियो दे रखा है सात अनुपात एक। अब देखो क्या पूछा क्वेश्चन में कि find the percentage concentration of wine in the wine water solution. एक बात बताओ, पानी और शराब के घोल में शराब की सांद्रता कितनी है? सर सात है। टोटल घोल कितना सर? सात और एक आठ। प्रतिशत हटाने के लिए बटे सौ और लगाने के लिए गुरुदेव गुणा सौ प्रतिशत। अब बताओ सर, चार दूनी चार से काटा पच्चीस, पच्चीस सात एक सौ पिचहत्तर बटा दो, भाग करोगे दो एकम दो आठ सोलह, दो सात चौदह, दो पांच सतासी पॉइंट पांच परसेंट है क्या ऑप्शन? सर बी फोर बहुत अच्छा क्वेश्चन, देख लीजिए फटाफट। आपके SSC GD ने सत्रह, सत्रह नहीं सत्ताईस जनवरी दो हजार तेईस को सेकंड शिफ्ट में पूछा। क्या सभी नालायक बच्चों का क्लियर है क्या? फटाफट बताओ, फिर नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। फटाफट बताएं भाई सबके सब बच्चे, क्या समझ में आ गया आप सभी को? चलो भाई नेक्स्ट क्वेश्चन, यदि पेट्रोल की कीमत पिचानवे रुपए प्रति लीटर से एक सौ दस रुपए प्रति लीटर हो जाती है तो रवि द्वारा पेट्रोल की खपत में कितने प्रतिशत की कमी की जानी चाहिए ताकि उसका खर्चा समान रहे? बताओ भाई, सबसे पहले सिखाता था मैं प्रतिशत में, नए स्टूडेंट है घबराओ मत, इस टाइप का एक आ चुका है। जब पेट्रोल होगा महंगा, ज्यादा रुपए का आएगा तो हम कम यूज करेंगे, पेट्रोल होगा सस्ता तो हम ज्यादा यूज कर लेंगे, हाँ या ना? आप बोलोगे जी सर। अब देखो पेट्रोल का जो प्राइस है वो क्या हो गया, जो मूल्य है, कीमत पहले पिचानवे का आता था, अब आने लग गया एक सौ दस का। छोटा करो ना काट के, पांच एकम पांच, पांच निम पैंतालीस, पांच दूनी दस, पांच दूनी दस। पहले उन्नीस रुपए का आता था तो अब आता है बाईस रुपए का। तो क्वांटिटी क्या हो जाएगी सर? जो प्राइस होता है इसी को उलट कर लिख देते हैं, बात खत्म। कैसे भाई? जब पेट्रोल था सस्ता तो हम ज्यादा लेकर आते थे, आज ज्यादा रुपए का आने लग गया तो हम कम लेकर आने लग गए। तो पेट्रोल की खपत कितनी कम करनी होगी, क्वांटिटी कितनी कम लानी होगी? सर पहले बाईस यूनिट पेट्रोल लेकर आते थे, आज लेकर आएंगे उन्नीस, तो कितना कम लाने लगे भाई? तीन यूनिट। कितने से सर? बाईस से। प्रतिशत हटाने के लिए बटे सौ और लगाने के लिए गुणा सौ प्रतिशत। अब देखो ध्यान से, कटता है क्या सर? दो से काटा ग्यारह, दो से काटा पचास, पांच तिया पंद्रह, डेढ़ सौ बटे ग्यारह परसेंट। भाग करो, ग्यारह एकम ग्यारह, चार जीरो, ग्यारह तिया तैतीस, तेरह पॉइंट समथिंग है क्या sir? D for Dharmender Dagar sir is the correct answer, देख लीजिए फटाफट। वेरी गुड भाई, बहुत अच्छा। क्लास चल रही है दो बजे से भाई, दो बजे से लगातार चली हुई है। और जिन विद्वान बच्चों ने और जिन नालायक बच्चों ने अभी तक क्लास को लाइक नहीं किया है, जो यही पूछ रहे हैं कि क्लास कब से चल रही है, तो वो सभी बच्चे क्लास को फटाफट लाइक कर दे, ठीक है भाई। चलो भाई नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। अब ये टाइपे खत्म होने पे है सबकी सब। देखो क्या कहा आपके इस क्वेश्चन में, करना भाई एक बार सभी बच्चे। बस भाई दस मिनट और है क्लास का टाइम, ज्यादा नहीं, ठीक है। देखो, यदि चावल की कीमत में दस प्रतिशत की कमी एक व्यक्ति को ढाई सौ रुपए में बाईस किलोग्राम अधिक चावल प्राप्त करने में सक्षम बनाती है, तो चावल की वास्तविक कीमत कितनी थी? सुनना ध्यान से, कीमत, कीमत का मतलब होता है प्राइस। क्या होता है भाई? प्राइस। और मात्रा का मतलब होता है क्वांटिटी, सम मात्रा खपत बोल सकते हैं। अब सुनो ध्यान से, दस प्रतिशत का मतलब होगा एक बटा दस। अगर पहले चावल आते थे दस रुपए प्रति किलोग्राम, तो आज एक रुपए सस्ते हो गए, कितने के आने लग गए? आप बोलोगे गुरुदेव नौ रुपए के। पहले आते थे सौ के तो आज आते हैं नौ सौ के, सॉरी पहले आते थे सौ के तो आज आते नब्बे के, पहले हजार के तो आज नौ सौ के, पहले दस के तो आज नौ के। तो दस प्रतिशत का मतलब एक बटा दस। पहले चावल का मूल्य दस था तो आज हो गया नौ। अब ये बताओ मुझे, चावल हो गए सस्ते तो ज्यादा खरीद पाएंगे या कम? सर जो मूल्य का अनुपात होता है उसका अपोजिट कर देते हैं तो आपका आ जाता है क्वांटिटी, खपत। तो एक बार सभी बच्चे जवाब दो, चावल महंगे थे कम लेकर आता था, आज सस्ते हो गए ज्यादा लाने लग गया। हमारे अकॉर्डिंग कितना ज्यादा चावल खरीदने में सक्षम हो गया वो व्यक्ति? सर एक यूनिट ज्यादा। लेकिन एग्जामिनर ने क्या बताया? बाईस किलोग्राम ज्यादा। कितने ज्यादा भाई? बाईस किलोग्राम ज्यादा। तो एक बात बताओ, एक यूनिट बाईस किलोग्राम के हमारे अकॉर्डिंग तो एक यूनिट ज्यादा चावल खरीद कर ला पाता है, लेकिन एग्जामिनर के अकॉर्डिंग बाईस किलोग्राम ज्यादा लेकर आ पाता है। तो हमारी एक यूनिट बाईस की है तो हमारी नौ यूनिट कितने की होगी? सर नौ दूनी अठारह, नौ दूनी अठारह और एक उन्नीस। पहले वो चावल लेकर आता था सर एक सौ अट्ठानवे किलोग्राम। पहले कितने चावल लेकर आता था भाई वो? एक सौ किलोग्राम। क्लियर है? लेकिन बात यह है, अब का पूछे तो सर 10 गुना 22 220 किलोग्राम आ जाएगा। ज्यादा लाने लग गया ना भाई, यही तो था। अब का पूछे तो 10 गुना 22 करोगे तो 220 आएगा। देखो पहले एक सौ अठानवे, आज 220, 22 ज्यादा लाने लग गया नहीं? हाँ सर 22 किलोग्राम ज्यादा। लेकिन क्वेश्चन में पूछा क्या आप लोगों से, चावल की वास्तविक कीमत प्रति किलोग्राम बताएं। तो पहले एक सौ अठानवे किलोग्राम आते थे, रुपए खर्चने के लिए थे कितने सर? ढाई सौ रुपए। एक बात बताओ, मेरे पास पांच सौ रुपए खर्चने के लिए मैं दो, देखो पांच सौ रुपए खर्चने के लिए एक जैकेट ढाई सौ की आती है, तो पांच सौ में कितनी आएगी? आप बोलोगे सर पांच सौ बटे ढाई सौ कर दो, दो आएंगी। तो उसी प्रकार से ढाई सौ रुपए में कितने चावल लेकर आया सर? 198। तो आपको पता चल जाएगा या नहीं कि एक किलोग्राम का क्या मूल्य है। तो भाई इसे भाग करोगे तो वन पॉइंट समथिंग आएगा, सभी ऑप्शन वन पॉइंट समथिंग है, तो एक डिजिट तक और करना पड़ेगा आप सबको। तो बता देता हूं, एक सौ अठानवे कम एक सौ अठानवे कितना बचा भाई? ये बच गया बावन, और पॉइंट लगा, फिर आई जीरो, पांच सौ बीस, तो ये हो जाएगा अठानवे दूनी वन पॉइंट टू है क्या sir? One point two A is the correct answer. क्या आंसर आ जाएगा भाई? एक पॉइंट दो छह। पहले जो चावल की कीमत थी वो थी एक रुपए छब्बीस पैसे के आसपास। क्लियर है क्या भाई आप सबका? फटाफट जवाब दे सभी बच्चे मुझे। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। अब थोड़ा सा फटाफट सेशन को खत्म करते हैं। और ये वाली मैंने यूट्यूब पर पूरा परसेंटेज सिखाया था और जितनी भी टाइपें कराई थी सात या आठ क्लास के अंदर मिलेगा आपको पूरा का पूरा, सबका सब वो का वो टाइप रिपीट हो रखा है पेपर के अंदर, क्योंकि मैं परसेंटेज के अंदर वो एक एक टाइप को उठा के सिखा के जाता हूं कि परसेंटेज में कोई टाइप ही नहीं बचती, तो पेपर में एग्जामिनर क्वेश्चन पूछेगा तो पूछेगा कहां से। सोच के देखिए ये बात। आज की क्लास में सभी सबके सब क्वेश्चन आपने देखे जो लेटेस्ट 2023 के थे कि किस प्रकार के पूछे गए, किस प्रकार के नहीं। चलो भाई आगे करते हैं। फिर एक बार कुछ रीजनिंग के बारे में डिस्कस जरूर करूंगा और रीजनिंग वाले गुरुजी के बारे में डिस्कस करेंगे, लेकिन एक बार ये क्वेश्चन कर देते हैं। देखो ध्यान से, एक परिवार के चावल, पेट्रोल, तेल के खर्च का अनुपात आठ ग्यारह छह। चावल, अरे रे रे, अब टाइपिस्ट को मारे या छोड़े, आप इंग्लिश में देखो और हिंदी में देखो, एक जगह ठीक है एक जगह गलत है। मतलब देखना कि यहां पर आठ एक छह, यहां पे आठ ग्यारह छह, तो यहां पे मेरे अकॉर्डिंग शायद ग्यारह ही होना चाहिए। एक बार ग्यारह से करके देख लेते हैं, अगर ग्यारह से नहीं आता है तो फिर एक से करेंगे, फिर हिंदी वाला गलत है। ठीक है, मेरे अकॉर्डिंग ग्यारह ही आना चाहिए, बाकी देखते हैं। एक परिवार के चावल, राइस, पेट्रोल और क्या दे रखा है, तेल, ऑयल, इन तीनों का खर्च का अनुपात क्या है भाई? आप लोग बोलोगे गुरुदेव इनके खर्च का अनुपात है आठ, ग्यारह और छह। एक बात का जवाब दे दो आप सब मुझे। आप बोलोगे सर क्या कि मैं अगर आठ की गुणा दस से करता हूं तो ग्यारह की भी करनी पड़ेगी और छह की भी करनी पड़ेगी। आप बोलोगे जी सर अनुपात में तो जिस भी डाटा से एक अनुपात की गुणा होती है तो सभी जो भी अनुपात की टर्म दे रखी सबके साथ होती है। अगर छह की गुणा पांच से होगी तो ग्यारह की भी होगी, आठ की भी होगी, मतलब इसके पीछे एक जीरो लगाई तो तीनों के पीछे लगेगी। अब देखो क्या फायदा मिलेगा। यदि इन वस्तुओं की कीमत में क्रमशः दस प्रतिशत, बीस प्रतिशत, तीस प्रतिशत की वृद्धि हो जाती है तो इन वस्तुओं पर परिवार द्वारा किए जाने वाले कुल खर्चे में कितनी वृद्धि होगी? ध्यान से देखना, दो तरीके बताऊंगा। सर दस प्रतिशत की राइस में वृद्धि हुई गुरुदेव दस प्रतिशत की, तो देखो अस्सी का दस प्रतिशत निकालो, प्रतिशत हटेगा तो क्या आएगा सर बटे सौ, एक जीरो से एक जीरो, एक जीरो से एक जीरो, कितने की वृद्धि होगी सर आठ की, अस्सी से हो जाएगा गुरुदेव अट्ठासी, कितना हो जाएगा भाई अट्ठासी। या सिर्फ ये बता दो ना वृद्धि कितने की हुई सर आठ की। अब पेट्रोल में कितने की वृद्धि हुई सर? पेट्रोल में हुई बीस परसेंट की। बताओ भाई प्रतिशत हटेगा बटे सौ, जीरो से जीरो, ग्यारह दूनी बाईस, तो वृद्धि हो जाएगी बाईस की। अब डायरेक्टली सोल्व कर सकते हो तीस परसेंट की, तो बताओ भाई छह तिया अठारह, कितने की वृद्धि हुई सर अठारह की। अब टोटल खर्चे में वृद्धि हुई कितने की सर बाईस और आठ तीस, तीस और अठारह अड़तालीस की वृद्धि हुई गुरुदेव। हुई कितने से सर एक सौ दस और अस्सी एक सौ नब्बे और साठ सर दो सौ पचास से। प्रतिशत हटाने के लिए बटे सौ और लगाने के लिए गुणा सौ प्रतिशत। अब कटता हो तो काट दो भाई। आप बोलोगे सर पच्चीस से काटा दस, पच्चीस से काटा चार। अब सर छोड़ो ना, क्यों काट रहे हो, चार आठे बत्तीस, चार चौका सोलह और तीन उन्नीस बटे दस है तो उन्नीस पॉइंट दो percent. C is the correct answer. और SSC GD ने पूछा सोलह एक दो हजार तेईस को थर्ड शिफ्ट के अंदर। कुछ मेरे बच्चे ऑफलाइन के अगर कोई पढ़ रहा हो, जो मेरा ऑफलाइन बैच का स्टूडेंट हो, जो बच्चा कभी दो साल पहले भी पढ़ा ना, तो ये क्वेश्चन मैंने तब भी, भी कराया हुआ है, दो साल पहले भी पढ़ा हुआ है। तो कोई भी बच्चा कभी रिकॉर्डेड क्लास भी देखे तो कंपेयर कर लेना भाई, ठीक है, क्योंकि वो सब की सब टाइप पे कवर अप करा दिए मैंने। चलो भाई नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं, फटाफट देखो कितने क्वेश्चन और बच गए बता देता हूं मैं आप लोगों को। एक दो तीन चार पांच छह सात, सात क्वेश्चन और बचते हैं भाई, फिर क्लास खत्म। सात क्वेश्चन मतलब सात मिनट, ठीक है बच्चे। देखिए सतीश मैथ गुरु, गुरुजी कहाँ है आपके चरण? भाई यहाँ है, दिल है आप लोगों के लिए, ठीक है। सात क्वेश्चन हो रहे हैं नंदनी कुमारी, ठीक है। भाई ठाकुर साहब थोड़ा सा ये भी समझो कितने घंटे हो गए लगातार इसी प्रकार से लगाऊं, पेट की आंतें भी खिंच जाती हैं, समझ गए? तो मशीन नहीं है यार कि फास्ट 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 लगे रहेंगे, थोड़ा सा तो सांस लेने दीजिए, समझे? चलो भाई आगे करते हैं। क्या कहा आपके क्वेश्चन में? ओम ने पिछले वर्ष की तुलना में अपनी बेकरी के लिए 12% अधिक बाजरा आटा मंगवाने का निर्णय लिया। ठीक है भाई, जनवरी में पूछा, बाजरा आटे का मौसम रहता है कि बाजरे वगैरह की रोटियां गर्म बताई जाती हैं तासीर के अकॉर्डिंग, कि कुछ चीजें खाने से शरीर पे ठंडा फील कराती है, गर्मी फील कराती है, इसलिए सर्दियों में खाई जाती है, मुझे ये ध्यान आ गया। ठीक है, यदि उसने पिछले वर्ष 240 रुपए किलोग्राम आटा ऑर्डर किया था तो उसे इस वर्ष कितनी मात्रा में बाजरे का आटा मंगवाना होगा? भाई एक बात बताओ, पिछले वर्ष की तुलना में बेकरी के लिए 12% अधिक बाजरा मंगवाना है, पहले मंगवाया था 240, ठीक है भाई, अब 12% ज्यादा मंगवाना तो 240 का 12% निकाल लो सर, प्रतिशत हटेगा तो बटे आएगा गुरुदेव 100। आप बोलोगे हाँ सर, एक जीरो से एक जीरो, बस भाई बारह चौका अड़तालीस, चार बारह दूनी चौबीस और चार अट्ठाईस, बटे दस है तो इतना 28.8 किलोग्राम ज्यादा मंगवाना पड़ेगा। सर 240 मंगवाता था, अब मंगवाना पड़ेगा कितना ज्यादा सर? 28.8। तो कितना मंगवा रहा है भाई अब वो सर? 268.8, 268.8, C is the correct answer. देख लीजिए भाई फटाफट, क्लियर है क्या आप सभी का? फटाफट जवाब दो मुझे, बस 5 क्वेश्चन और टॉपिक खत्म। ठीक है भाई, कुछ क्वेश्चन ऐसे भी तो आएंगे जो आप कर सकते हो, मुझे पता है इस बात का। प्याज के मूल्य में 25% की वृद्धि से एक महिला 200 रुपए में 5 किलोग्राम कम खरीद सकती है, तो प्याज का बढ़ा हुआ मूल्य कितना है? समझना भाई ध्यान से, जो प्याज का प्राइस है ना, प्राइस वो बढ़ गया, ये पाप हुआ। 25% बढ़ने का मतलब क्या होता है भाई? 25% का मतलब 1/4 होता है या नहीं होता? नालायकों बता दो अब तो, प्रतिशत हटाने के लिए बटे सौ, पच्चीस बटा सौ का मतलब क्या आएगा गुरुदेव? 1/4। तो प्याज का मूल्य 4 से हो गया 5। तो मुझे इस बात का जवाब दो कि क्वांटिटी क्या होगी? सर क्वांटिटी तो अपोजिट होती है, अगर मूल्य बढ़ा तो क्वांटिटी कम हो जाएगी। क्वांटिटी में कितने की कमी होगी सर? 5 से हुई 4, तो कितनी प्याज कम खरीद पा रहा है पहले के कंपैरिजन में? 1 यूनिट कम। और एग्जामिनर ने कितना कम बोला सर? 5 किलोग्राम। तो हमारी 1 यूनिट कितने की होगी सर? 5 किलोग्राम की। अगर 1 यूनिट 5 किलोग्राम की, तो पहले कितना लेकर आता था सर? 1 यूनिट 5 की, तो 5 यूनिट 5 गुना 5 25 किलोग्राम।
आज प्याज कितनी लेकर आता है सर? चार गुना पांच बीस किलोग्राम। आज प्याज लेकर आता है बीस, पहले लेकर आता था पच्चीस। क्वेश्चन में भी तो पांच किलोग्राम कम ही बताया ना। आप बोलोगे हाँ सर, तो क्वेश्चन में पूछा क्या कि प्याज का बढ़ा हुआ मूल्य कितना है भाई, रुपए खर्चने के लिए कितने हैं सर? दो सौ। दो सौ रुपए में कितनी प्याज लेकर आता है सर? बीस किलोग्राम। तो भाई एक किलोग्राम प्याज कितने की आती है सर? दस रुपए पर किलोग्राम। बी फोर बहुत अच्छा क्वेश्चन, देख लीजिए ध्यान से। Price expenditure quantity base question है, सबसे पहले टाइप कराता हूं ये मैं, ठीक है मेरे भाई। और ये क्वेश्चन आएंगे पेपर में, बार बार आते हैं, हर साल आते हैं, और इनसे सिंपल क्वेश्चन और क्या होंगे सोच के देखो आप, ठीक है सर। मैं आरजे विक्रमजीत SSC GD के बैच का स्टूडेंट हूं सर, से बहुत फायदा हो रहा है, रिवीजन हो गया परसेंटेज का, thank you sir ji, sir thank you Dharmendra sir, है तो सब है, ठीक है भाई, धन्यवाद। आपके इन पॉजिटिव कमेंट से ही ये सब कुछ मिलता है भाई, इतना प्यार प्रेम। देखिए भाई फटाफट, एक भिन्न के अंश में पच्चीस प्रतिशत की कमी की गई और हर में पच्चीस प्रतिशत की वृद्धि की जाती तो नया भिन्न मूल्य मूल भिन्न से कितना प्रतिशत अधिक है? सुनना ध्यान से, घबराना मत भाई। एक भिन्न मान ली मैंने सौ अंश और सौ हर, ठीक है भाई। अब अंश बढ़ा, सॉरी पच्चीस प्रतिशत कम हुआ तो कितना हो गया सर? पिचहत्तर। हर कितना सर? पच्चीस प्रतिशत बढ़ गया। अरे अंश तो पच्चीस परसेंट कम, ये पच्चीस प्रतिशत बढ़ गया तो एक सौ पच्चीस। अब बताओ पच्चीस या पिचहत्तर, पच्चीस सौ का सौ, एक एक। अब बताओ ये चार यहां पे आया सर चार, वहां पे क्या रह गया गुरुदेव? तीन। अब एक बात बताओ, क्वेश्चन में ये पूछा कि नया भिन्न मूल्य भिन्न से कितना प्रतिशत कम है। बताओ भाई, जो नई भिन्न है अगर वो तीन की है तो ओरिजिनल भिन्न चार की थी, तो कितने की कमी आ गई? अगर अंश में पच्चीस प्रतिशत की कमी करे और हर में पच्चीस प्रतिशत की वृद्धि करे तो टोटल कमी आई सर एक की। कितने से आई? चार से। प्रतिशत हटाने के लिए बटे सौ, लगाने के लिए गुणा सौ प्रतिशत, चार से काटोगे तो क्या आंसर आ जाएगा भाई? पच्चीस percent. D is the correct answer. देख लीजिए भाई, SSC GD ने ये तो प्रूव करके रख दिया कि डी का मतलब Dharmender Dagar sir is always right, क्योंकि ज्यादातर सभी क्वेश्चंस का आंसर आपका डी आ रहा है। आप खुद जज कर सकते हो भाई, तीन घंटे हो गए आपको पढ़ते हुए, ठीक है भाई, क्लियर है आप सबका ये कंसेप्ट? फटाफट बताओ, बढ़ते नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। सर जनसंख्या बेस है ये क्वेश्चन करना, बस दो क्वेश्चन और बचे हैं भाई।
दो क्वेश्चन बचे हैं, ज्यादा नहीं। देखो सिर्फ ये क्वेश्चन सीख लीजिए, इसके बाद एक ये, इसके बाद एक ये पास फेल का, ये तो आ चुका है भाई आप लोगों का, तो ये हमने डिलीट ही कर दिया। एक ये, बस भाई दो तीन क्वेश्चन है। कहाँ गया भाई? देखो फटाफट देखना सभी बच्चे क्या आएगा। तीन हजार और दो हजार बिल्कुल ठीक है भाई, बहुत अच्छा। देखो ध्यान से क्या कहा आपके क्वेश्चन में, किसी शहर की जनसंख्या पांच हजार थी, किसी शहर की जनसंख्या टोटल पांच हजार थी। यदि पुरुषों की जनसंख्या में दस प्रतिशत की वृद्धि हुई, जो मेल थे ना वो तो बढ़ गए दस परसेंट, और औरतों की जनसंख्या में वृद्धि हुई पंद्रह प्रतिशत की। अब एक बात बताओ, अब शहर की जनसंख्या छप्पन सौ हो गई, अब शहर की जनसंख्या छप्पन सौ हो गई तो शहर में प्रारंभिक पुरुषों व महिलाओं की जनसंख्या ज्ञात करें। सुनना ध्यान से, आसान सा तरीका बता रहा हूं डायरेक्ट करने का, बेसिक का तो सबको आता है कि पुरुषों की जनसंख्या मानी एक्स, बता दूंगा चलो वो भी सुन लीजिए। टोटल जनसंख्या बढ़ गई पांच हजार से छप्पन सौ हुई तो छह सौ। आप बोलोगे जी सर, आदमी कितने बढ़े सर दस परसेंट, औरतें कितने बढ़ी सर पंद्रह परसेंट, तो भाई दस परसेंट तो पूरे गांव की जनसंख्या बढ़ी या नहीं बढ़ी? आप बोलोगे जी सर, तो पांच हजार का दस परसेंट तो सब बढ़े, तो पांच हजार का दस परसेंट निकालोगे आएगा पांच सौ। लेकिन अब बात यह आ गई कि टोटल बढ़े छह सौ, दस परसेंट आदमी और दस परसेंट औरतें निकालोगे टोटल का कॉमन दस परसेंट, तो पांच सौ बढ़े, तो ये सौ एक्स्ट्रा कौन है सर? प्रतिशत में एक्स्ट्रा पांच प्रतिशत महिलाएं बढ़ी, तो पांच प्रतिशत सौ के बराबर है औरतें, तो एक प्रतिशत औरतें बीस की, तो सौ प्रतिशत औरतें होंगी दो हजार की। अगर हंड्रेड परसेंट औरतें दो हजार थी, पांच हजार में से दो हजार औरतें थी, तो आदमी कितने थे गुरुदेव? तीन हजार। तो आप लोगों का आंसर आ जाएगा फिर से D four Dharmender Dagar sir. Clear है कि आप सभी का? फटाफट बताए भाई, क्लियर है क्या भाई सभी बच्चों का? आज आपके रीजनिंग की क्लास के अंदर अभिमन्यु सर ने बार बार अनाउंस भी किया होगा कि आज शाम को आने वाली है आपकी मैथ की क्लास। कहा था या नहीं कहा था? सच बताना, क्योंकि मेरे को वो बोल रहे हैं कि मैंने डेढ़ सौ बार कहा भाई, भाइयों, सभी भाइयों और बहनों को। अब ये मेरे से पार्टी मांग रहे हैं इस खुशी में, दे देनी चाहिए क्या?
तो भाई ये भी बहुत जल्द SSC GD के लिए एक मैराथन क्लास लेकर आ रहे हैं, ठीक है? ठीक है, जितने भी टॉपिक होंगे उसी हिसाब से कि 20 क्वेश्चन आते हैं। अब रीजनिंग के 20 टॉपिक होंगे तो ये भी 20 दिन 20 मैराथन, या 14 टॉपिक होंगे तो 14 दिन 14 मैराथन वगैरह की जो भी सीरीज होगी वो बहुत ही जल्द बताई जाएगी। तो हम पार्टी नहीं, नहीं देंगे, जब सर की क्लास आएगी तब हम आप लोगों को उस क्लास के बारे में इंफॉर्मेशन दे देंगे कि हाँ सर की क्लास आ रही है। क्लियर है भाई सभी बच्चों का? कुछ बच्चे बेसिक से करते हैं, वो इस प्रकार से करना इस क्वेश्चन को कि टोटल जनसंख्या थी 5000, अब बढ़कर हो गई 5600। पहले मेल और फीमेल, मेल बढ़े 10%, फीमेल बढ़ी 15%। बेसिक तरीका बता रहा हूं भाई, ध्यान से देख लीजिए भाई। देखो आदमी माने एक्स, 5000 में से एक्स आदमी है तो औरतें कितने बचेंगी सर? 5000 माइनस एक्स। आप बोलोगे जी सर। अब एक बात बताओ, आदमी एक्स है, आदमी बढ़े कितने सर? एक्स का 10%, ये तो बढ़े आदमी, औरतें हैं कितनी गुरुदेव? 5000 माइनस एक्स, औरतें बढ़ी कितनी? 15%, तो 5000 माइनस एक्स का 15% बढ़ी। आदमी और औरतों को अगर जोड़ोगे तो टोटल बढ़े कितने सर? 5000 से 5600 हो गए तो 600। सिर्फ एक लाइन सोल्व करनी और एक्स की वैल्यू निकाल लेना, ये फुल बेसिक हो गया। चलो भाई नेक्स्ट क्वेश्चन फटाफट देखो। ये क्वेश्चन मेरे अकॉर्डिंग आप लोग कर सकते हो, लेकिन फिर भी देख लीजिए। आपके स्कूल में बॉयज और गर्ल्स का रेशियो दे रखा है। मेन बात यह है कि कोई भी टाइप छूटे ना, मेन बात यह है, ठीक है भाई। तो किसी कक्षा में लड़के तथा लड़कियों की संख्या का अनुपात दे रखा है तेरह अनुपात सात। अगर आपकी कक्षा में लड़के हैं तेरह तो लड़कियां हैं सात। यदि उस कक्षा में अठहत्तर प्रतिशत लड़के तथा बयासी प्रतिशत लड़कियां पास हो तो उस कक्षा में कितने प्रतिशत विद्यार्थी पास होंगे? तो आप एक बात का जवाब दो मुझे कि भाई अगर मैं सौ से गुणा यहां पे करूंगा तो सौ से गुणा वहां पे भी करना पड़ेगा। आप बोलोगे जी सर। अब लड़के कितने हैं सर? तेरह सौ, तो तेरह सौ का कितना परसेंट पास हुए सर? अठहत्तर परसेंट पास हुए, प्रतिशत हटेगा तो बटे सौ। अब लड़कियां कितनी है सर? सात सौ, तो सात सौ का कितना परसेंट पास हुई सर? बयासी परसेंट। अब देखो दो जीरो से दो जीरो, दो जीरो से दो जीरो कटाया नहीं। आप बोलोगे जी सर तेरह गुना अठहत्तर करना, सात गुना बयासी करना, ये टोटल लड़कियां आएंगी जो पास हुई, ये टोटल लड़के आएंगे जो पास हुए। अब इनको जोड़ना तो ये वो बच्चे आ जाएंगे जो टोटल स्कूल में पास हुए। कितने में से सर? दो हजार में से। प्रतिशत लगाने के लिए गुणा सौ प्रतिशत, तो आप इस प्रकार से करना। लेकिन पेपर में इतना टाइम तो होगा नहीं करने के लिए, तो मैं साधारण सा तरीका बता देता हूं आप लोगों को। बेसिक बता दिया, जो बच्चा बेसिक पसंद करता है वो बेसिक से कर सकता है, सिखा चुका हूं मैं उनको। अठहत्तर बयासी ये क्वेश्चन दे रखा है ना। अब एक बात बताओ मेरे को, लड़के अठहत्तर परसेंट पास, लड़की बयासी परसेंट पास, तो अठहत्तर प्रतिशत तो लड़के और लड़कियां सबके सब पास हुए या नहीं हुए? मुझे इस बात का जवाब दे दीजिए बस। तो आप बोलोगे सर अठहत्तर परसेंट तो पूरी कक्षा पास है, लेकिन ये लड़कियां चार परसेंट एक्स्ट्रा हो गई, तो जो एक्स्ट्रा होना उसकी उसी के अनुपात से गुणा, सात चौका अट्ठाईस परसेंट बटे टोटल बच्चे कितने हैं पूरी क्लास का निकालोगे तेरह और सात बीस, दो से काटोगे दस, दो से काटोगे चौदह बटे दस का मतलब एक पॉइंट चार, अठहत्तर और एक सर उनासी पॉइंट चार is the correct answer. Clear है क्या भाई आप सभी बच्चों का? फटाफट जवाब दीजिए मुझे, फटाफट जवाब दो भाई सबके सब बच्चे। खत्म हो गया भाई ये भी टाइप, ये भी करवा चुका हूं, ये भी करवा चुका हूं। हाँ भाई ये एक आसान सा क्वेश्चन और देख लीजिए, और क्या बचा हुआ है। लो भाई देखो, एक प्रत्याशी किसी परीक्षा में बीस प्रतिशत अंक प्राप्त करके तीस अंकों से फेल हो जाता है। ठीक है भाई, बीस प्रतिशत अंक लेकर आया और वो तीस अंकों से फेल हो गया तो माइनस लगा लिया। परंतु एक अन्य प्रत्याशी है, एक प्रत्याशी और भी है जो कितने अंक लेकर आया सर? बत्तीस प्रतिशत अंक लेकर आया, जो कि पास होने से बयालीस अंक अधिक है। तब पास होने के लिए कितने अंक प्रतिशत की जरूरत है? सुनिए ध्यान से, अब क्वेश्चन को भूल जाइए एक मिनट के लिए। तैंतीस अंकों से पास हो सकते हो आप। मैं दो बच्चों को पेपर देने के लिए कहूं, एक बच्चा पांच अंकों से फेल हो जाए तो उस बच्चे के कितने आएंगे सर? तैंतीस से पांच कम अट्ठाईस आएंगे। दूसरा बच्चा पास होने से दस अंक अधिक ले आए तो उस बच्चे के पेपर में कितने आएंगे सर? तैंतालीस। कितने आएंगे भाई? तैंतालीस। तो मुझे एक बात का जवाब दो, इन दोनों में गैप कितने का सर? पंद्रह का। वैसे देखो ये पांच फेल हुआ, ये दस ज्यादा लेकर आया, तो ये घटेंगे नहीं कभी। आप दस में से पांच घटा के पांच बताओ, ये जुड़ेंगे। गैप कितने का है दोनों के अंकों में सर? पंद्रह का। देख लीजिए, एक बच्चा जो पास होने से दस ज्यादा लेकर आया उसके आए तैंतालीस, जो पांच अंकों से फेल हुआ उसके आए अट्ठाईस। एक्चुअली गैप है भी कितने का सर? पंद्रह का। और गैप आया भी कितने का सर? पंद्रह का। तो देखिए भाई ध्यान से, अब प्रतिशत के अंदर दोनों में डिफरेंस कितने का सर? बारह प्रतिशत का। और डिफरेंस दिया कितने का सर? बयालीस और तीस सर बहत्तर का। बारह एकम बारह, बारह छिका बहत्तर। एक प्रतिशत अंक अंकों में छह के बराबर होंगे। एक प्रतिशत अंक अंकों में छह के बराबर होंगे। अब बताना क्या है कि सर पास होने के लिए कितने प्रतिशत अंक की आवश्यकता है। प्रीवियस ईयर का क्वेश्चन है, ध्यान से देख लीजिए ये भी। भाई एक प्रतिशत अगर छह अंकों के बराबर है तो यहां पे तीस अंकों की आवश्यकता थी, तीस अंकों की, मतलब छह के पांच गुणा अंक। तो छह के पांच गुणा अंक कितने प्रतिशत के बराबर होंगे सर? पांच प्रतिशत के, मतलब पांच प्रतिशत अंकों की और आवश्यकता थी।
भाई 30 अंक और आने का मतलब 5% अंक और चाहिए। 20% आए हुए हैं, 30 अंकों से फेल होना मतलब 5% से फेल हुआ तो 20 और 5 25% से पास होगा। क्लियर है क्या भाई आप सभी का? आज की क्लास का अंतिम क्वेश्चन देखते हैं, फिर कल के बारे में पूरी इंफॉर्मेशन देकर जाऊंगा। आज की क्लास का अंतिम क्वेश्चन देख लीजिए भाई फटाफट। आज की क्लास में हमने 80 के आसपास क्वेश्चन किया, 80 प्लस थोड़े नहीं होते भाई 80 क्वेश्चन। साढ़े तीन घंटे की क्लास हुई आपकी पूरी। मैंने 3 घंटे के अंदर परसेंटेज कराने का वादा किया था, लेकिन बीच में टीम दोबारा कुछ चीजें अनाउंस करना, आपका धन्यवाद करने के लिए आगे एक बार माइक की आवाज चली गई, दो चाय पी गई, इस वजह से, नहीं तो क्लास वही 3 घंटे की है। अब देखो, एक शहर की जनसंख्या 2,25,000 है, यदि वार्षिक जन्म दर और मृत्यु दर 4.5% और 2.5% है तो 2 वर्ष के बाद शहर की जनसंख्या में वृद्धि की गणना कीजिए। टोटल जनसंख्या कितनी दे रखी है आज के दिन सर? 2,25,000। अगर उस गांव में 4.5% का तो जन्म होता है और 2.5% की मृत्यु होती है तो टोटल वृद्धि कितने की होती है सर? 2% की। 2% का मतलब क्या होगा? 2/100, 1/50, मतलब 50 से 51 होता है एक वर्ष में। एक वर्ष में 50 से 51, तो दूसरे वर्ष में भी कितना होगा सर? 50 से 51। तो एक बात का जवाब दीजिए मुझे फटाफट सबके सब बच्चे कि टोटल शहर में वृद्धि कितने की हुई सर? अब तो हम इसे सोल्व कर देंगे, तो कर दोगे तो कर दो भाई। एक जीरो से एक जीरो, एक जीरो से एक जीरो, पांच से काटा पांचों का बीस, पांच पांच पच्चीस, जीरो पांच से काटा नब्बे। इक्यावन का स्क्वायर करने का तरीका सिखा देता हूं, सीख लीजिए। एक का स्क्वायर एक, पांच का स्क्वायर पच्चीस लिखना है बस डबल डिजिट में। अब इनकी गुणा कर दो, पांच एकम पांच, पांच दूनी दस, पीछे से एक छोड़ के दस जोड़ दो, एक जीरो छह दो, क्या आएगा? नब्बे गुणा सर छब्बीस सौ एक। अब जीरो एज it is क्या आएगा सर? नौ एक कम नौ, जीरो, नौ छिका चौवन। अरे रे रे रे, खाली वर्दी बतानी थी, कोई नहीं, अब तो ये पूरा हो गया। नौ छिका चौवन, पांच, नौ दूनी अठारह और पांच सर तेईस, दो लाख चौंतीस हजार नब्बे हो गई अब जनसंख्या। तो कितनी बढ़ी भाई? दो लाख पच्चीस हजार से चौंतीस हजार हुई, पच्चीस से चौंतीस तो नौ हजार नब्बे की वृद्धि हुई। कितने की वृद्धि हुई? नौ हजार नब्बे की। B is the correct answer. देख लीजिए भाई एक बार सबके सब बच्चे, और जिन बच्चों ने अभी तक सेशन को लाइक नहीं किया फटाफट सेशन को लाइक कर दीजिए। और सुनिए आप ध्यान से, आप बोलोगे क्या गुरुदेव, कल होगा प्रॉफिट एंड लॉस। अब परसेंटेज के बारे में सुन लीजिए।
जितना मैंने ये साढ़े तीन घंटे की क्लास के अंदर आप लोगों को प्रतिशत सिखा दिया ना, इस प्रतिशत से बाहर एक क्वेश्चन नहीं आएगा आपके एग्जाम में। अगर किसी बच्चे ने इस क्लास को दो तीन बार सीख लिया ना, जैसे एक बार पढ़ लिया, एक बार और रिवाइज कर लेना, अगर आपका पेपर आया 10 मार्च को, तो इतना समय होगा ये 20 दिन 20 Marathon का कि आप पेपर से 5 दिन पहले भी इन 20 की 20 क्लास को रिवाइज कर पाओ, 10 दिन पहले 20 की 20 क्लास को रिवाइज कर पाओ। 2x की स्पीड करना, कानों में ईयरफोन लगाना और फटाफट देख देना, सबकी सब टाइपें रिवाइज होंगी, सबके सब कंसेप्ट रिवाइज होंगे आपके, और पेपर में इनके अलावा कुछ नहीं आएगा। क्यों नहीं आएगा? क्योंकि प्रतिशत की मैंने आपकी ए टू जेड टाइप कवर अप करा दी। एक होते हैं वेन डायग्राम के क्वेश्चंस, वो आपके पेपर में आते नहीं, और विदाउट वेन डायग्राम भी कर पाओगे अगर ये सभी कंसेप्ट आप लोगों ने कर लिए। अरे वो सर्कल बनाने वाले इस प्रकार के, ठीक है। और जिस बच्चे को पूरा प्रतिशत सीखना हो तो मैं आप लोगों को बता देता हूं एक बार, आप जाओगे क्रोम पे, आप जाओगे यूट्यूब पे, तो देख लीजिए एक बार सभी बच्चे, बस एक मिनट का समय और ज्यादा नहीं, ये तो प्रतिशत की चली हुई है आप लोगों की, बस एक सेकंड का समय और लीजिए भाई, ज्यादा नहीं। और जिन विद्यार्थियों ने अभी तक सेशन को लाइक नहीं किया है, फटाफट सेशन को लाइक कर दीजिए। देखो आप जाओगे आरजी स्टेट पर और देखो ध्यान से, यहां पर जाना प्लेलिस्ट पर। जिस बच्चे को ये चाहिए ना कि सर मुझे तो एक परसेंटेज करना है, मुझे साधारण ब्याज करना है अलग से इनके अलावा, वैसे जरूरत नहीं है। 20 दिन 20 Marathon सबसे बेस्ट सीरीज है आपके लिए, फिर भी चाहिए तो भाई प्लेलिस्ट में जाओ। देखो जैसे नंबर सिस्टम की ये रही 12 वीडियो है टोटल। अब आगे Practice Set SSC GD के ये रहे, आप ओपन करके देखो, पढ़ के देखो, अपने आप पता चल जाएगा लेटेस्ट 2023 के ही क्वेश्चन के साथ। अब ये 23 वीडियो ये रही, इसमें परसेंटेज प्रॉफिट लॉस सब कुछ है। और नीचे चलना एलसीएम एचसीएफ एवरेज साधारण ब्याज की ये रही। लगभग पूरा मैथ मैंने आपके यूट्यूब पर डाल रखा, पूरा मैथ क्या होता है देख लीजिए आप। अब सुनिए, लाइव क्लास कल आपकी प्रॉफिट एंड लॉस की होने वाली है, तो सभी बच्चे यहां पे नोटिफिकेशन अपनी ऑन कर लेना और सभी बच्चे सेशन को लाइक कर देना इसको। और कल दोपहर में 2 बजे मिलेंगे, लाभ और हानि एक क्लास, पूरा टॉपिक खलास, जैसे आज आपका परसेंटेज करा दिया। और एक बात और सुनिए सबके सब बच्चे, आपकी 2 से 3 दिन के अंदर मैथ्स की और रीजनिंग की SSC GD warrior book launch हो रही है, जो आपको मार्केट में मिल जाएगी, ठीक है भाई। अब सुनो सभी बच्चे, आप लोग इस परसेंटेज को करना, 4-5 क्वेश्चन मैंने आपको होमवर्क के लिए दिए, वो सभी क्वेश्चंस के कमेंट मुझे कमेंट बॉक्स में चाहिए, एक एक बच्चे का, समझ गए भाई? सभी बच्चे वेरी गुड इवनिंग भाई। तो सभी बच्चे कमेंट बॉक्स में जवाब देना। और ये सेशन आप लोगों को कितना बेहतरीन लगा, आपके लिए कितना फायदेमंद होगा, पीडीएफ अभी मिल जाएगा भाई सतीश, अभी देंगे पीडीएफ, टेंशन फ्री रहे। तो ये कितना आप लोगों के लिए फायदेमंद है और ये वादा भी करना कमेंट बॉक्स में कि सर हम लेकर आएंगे 40 में से 40। आज आपने मेरे से एक 20 दिन 20 मैराथन का एक टॉपिक कर लिया है, ठीक है। तो सभी बच्चे कमेंट बॉक्स में जरूर जवाब देना। यहाँ पे तो सभी का thank you भाई, ये तो है लाइव चैट, लेकिन अब क्लास खत्म होने के बाद कमेंट बॉक्स में, ठीक है मेरे प्यारे विद्यार्थियों। और सभी बच्चों का दिल से धन्यवाद इतना प्यार प्रेम दिखाने के लिए। इसी प्रकार से कल की क्लास में 3 घंटे के अंदर आपका प्रॉफिट एंड लॉस रहेगा, उससे बाद में नेक्स्ट टॉपिक डिस्काउंट रहेगा 2 घंटे का, क्योंकि जितना प्रतिशत इंपॉर्टेंट था ना इतना ही आप लोगों का प्रॉफिट एंड लॉस इंपॉर्टेंट रहने वाला है, ठीक है। क्योंकि 176 क्वेश्चन प्रतिशत से आए तो 176 ही क्वेश्चन प्रॉफिट लॉस से और 159 क्वेश्चन डिस्काउंट से आए। तो सभी बच्चे पीडीएफ के लिए RG state exam official join कर लीजिए और डाउट ग्रुप के लिए Maths by Dharmender Dagar Sir, ठीक है भाई। और दूसरा, अगर टेली सॉरी उस पे आप उस ग्रुप में जुड़ गए हो Maths by Dharmender Dagar Sir के, जिसमें आप मैसेज नहीं कर सकते, तो उसी में आपको लिंक मिल जाएगा, आप दोनों ज्वाइन कर सकते हैं। तो सभी बच्चों का दिल से धन्यवाद, सभी बच्चों को दिल से प्यार और सबके लिए ऑल द बेस्ट भाई। आप 20 दिन जमकर मेहनत कीजिए, इस बार जीडी आपका होगा, SSC GD आपका होगा, याद रखना। बस सभी बच्चे कमेंट बॉक्स में वादा जरूर करना कितने बच्चे मेरे साथ इसी प्रकार से मेहनत करने के लिए तैयार हैं, ठीक है। तो कल मिलते हैं आप सबसे, सभी बच्चों से, सभी मेरे प्यारे विद्यार्थियों को जय हिंद।